आपजेक्टिव सेंटर पर जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि यह हमारा आटो मोबाइल इंजीनिरिंग आज से हम लोग सुरू करेंगे इसमें से हम लोग बहुत सारे चैप्टर को कबर करेंगे जैसे कि हो गये हमारा सबसे पहले इंट्रोड़क्षन के बारे में अटो एक्सल और स्टियरिंग सिस्टम हो गया प्रोपिलर साफ्ट और डिफ्रेंशिल के बारे में पढ़ेंगे और इंजन कूलिंग और लुब्रिकेशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे और इसके बाद कुछ इंपॉर्टन कोश्चन भी पढ़ेंगे मिसकले नहीं है तो सबसे पहले हम लोग शुरू करेंगे इंट्रोडक्षन के बारे में तो पहला कोशन है निमन में से कौम सा एक उसमी इंजन नहीं है आप सब डीजल इंजन भाप इंजन पेट्रोल इंजन पहुंचक्की तो देखें जो उसमी इंजन नहीं है यह आपको बताना है तो देखें डीज ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें उसमा की जरूरत नहीं पड़तई इसमें A.Y.A.R की जरूरत यानि यान दूसरे कोशन हे मोटरगाड के दुवरात सकते की चला जाता है दूसरा कोशन है कि मोटर गाड़ियों में प्रियुक्त होने वाला इंजन क्या कहलाता है आप सोने आंत्रिक दहान इंजन, बाहर दहान इंजन, पूरो दहान इंजन, उप्रोक्त सभी तो देखिए मोटर गाड़ियों में जो प्रियुक्त होने वाला इंजन रहता है वह हमारा क्या कहलाता है IC engine यानि कि internal combustion engine कहलाता है तो यहाँ पर हमारा answer correct हो जाएगा और आपको पता होगा कि जो IC engine होता है फ्यूल के अधर पर दो प्रकार के होता है एक होता आपका petrol engine एक होता आपका diesel engine फिर इसमें भी आपका दो कटेगरी आता है फिर होता है और एक तीसरा कोशन है अधर दा चार्ज़ बाइं सम हाट शर्फेस भीजिन दा इंजन विफोर तब पैसेज आफ इस पार्क के पैसेज़् से पूर्व इंजिन के अंदर कतिपया गर्म सत्यद्वारा चार्ज के प्रज्वलन को क्या कहते हैं आपसने प्री-इगनिशन, डेटोनेशन, इगनिशन डेव, पोश्ट इगनिशन तो देखिए इसे हम लोग बोलते हैं प्री-इगनिशन कि जब सिलेंडर के मध्य चार्ज को कंप्रेश्ड किया जाता है तो उसका ताफमान और दाब बढ़ता है याद चार्ज का तापन सेल्फ इगनिशन टंप्रेचर तक पहुंच जाए तो यह सवता है जलने लगता है जिसे हम लोग प्री इगनिशन कहते हैं यानि कि पूरु प्रज्जवलान समय से पहले जिसका जल जाए वो तो यह होता हमारा प्री इगनिशन चौथा कोशन है कि हीट इंजन का मुल रूप से परियोग होता है तो हीट इंजन का मुल रूप से परियोग कहां पर किया जाता है आपसन है आपके सामने कोईले से बिजली बनाने में किसी भी अन उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलना उसमा उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलना इनमें से कोई नहीं तो देखें क्या है कि जो हीट इंजन मुलूरूप से जो परियोग किया जाता है वह उसमी उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलना के लिए किया जाता है तो यहां पर हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा हीट इंजिन है क्या तो देखिए उसमें उर्जा को यांतर्य कुर्जा में परिवर्थित करता है हीट इंजिन और IC इंजिन के दोरा फियॉल की गेमिकल इवर ते हैं निरे कुल हैं musik है आईजी हम इसी मतलब होता है इंटरनल कंबस्चन इंजन ड्रिस यहां याँ पे करेक्ट सब्थ आफो हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा जो पेट्रोल इंजेन होता है यह हमारा आइवास कोनोर fils नहींद प्रियोग किया जाता है तो इंजिन क्या होगा चलेगा नहीं चलेगा फट जायएगा या ती containers परियोग करेंगे तो इंजन जो होगा वह नहीं चलेगा तो डीजल इंजन में पेट्रोल परियोग करते हैं तो इंजन नहीं चलेगा तो देखिए, यह दिजल इंजन में पेट्रोल परियोग किया जाए, तो इंजन नहीं चलेगा, क्योंकि डिजल तथा पेट्रोल का इंगिसंग। वह अलग-अलग होता है, अतर सम्पीड़ अनपात अलग-अलग होने की कारण नहीं चलेगा। चलते हैं निस्ट कोशन पर आठों कोशन है कि पहले दर्शन में पेट्रोल इंजन को जाना जा सकता है आपसे ने सिलिंडर के आकार द्वारा सकती आविशन द्वारा प्रचालन द्वारा इसपार्क पलग द्वारा तो पहले दर्शन में पेट्रोल इंजन को जो जाना जा सक तो यहां पर हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि पहला दर्सन इंजन में पेट्रोल इंजन को इस पार्क प्रिख का परियोग इधन को जलाने के लिए परियोग किया जाता है अब है नामा कोशन कि मोटर काड़ी में प्रियोग ठोने वाला इंजन क्या जाता आछ वंपिन आइसंग इंजन ऐसे अमभू आन्तरिक धहन इंजन कहते हैं इधन का दहन सिलेंडर के अंदर होता है इसलिए इसे कहा जाता है अंत्रिक दहन इंजन ग्यारे नमबर कोशन है कि ट्रैक्टर के इंजन में कभी भी पेट्रोल इंजन क्यों परियोग नहीं है तो ट्रैक्टर के इंजन में कभी पेट्रोल इंजन क्यों नहीं परियोग करते ह आप तोने पेट्रोल इंजिन अपने कम वजन कम कम पन तथम महांगे इधन के करण ट्रक्टर की अनावस्य किया महमगे होकते हैं थी पेट्रोल गाउव में कम अप्लप्द होता है सिए पेट्रोल का उपयोग असेच्चित वालों के लिए अधिक अस्वरचित होता है डिया पेट्रोल इंजन की मेंटिनेंस में मुश्किल होती है तो देखे ट्रेक्टर के इंजन में कभी पेट्रोल इंजन परयोग नहीं कर सकते हैं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पेट्रोल इंजन अपने कम वजन कम कम पन तथम महांगे इधन के करण ट्रेक्टर के लिए अनावस्य को यंद्र कुल तो तक से चिट पाईड़न को करना तो हिस्चमार विफाले कौशन önce यंद्र को एक में पाँर होता है ह approached कि तो नमबर का wondering में से कौश्च इंजन नहीं आफ दिजल इंजन भार्फkeit गयस चल सिरां परण पर के तो उसमें इंजन जो नहीं है वह हमारा क्या है से चलता है आज है को इसे बारे के यहां पे हमारे अंसर करेक्ट हो जाएगा थे पर नमबर कोश्चन है कि व्यूत्रपती का Hess क्या है याने कि डेजल सब्ट की उत्पत्ति कैसे हुई है आपने किसी महान व्यक्त का नाम है उस अस्थान का नाम जहाँ पहली बार मिला था यह उस व्यक्त का नाम जिसने डेजल इंजन का विकास किया डी है यूनानी देवता का नाम है तो देखे जो डेजल सब्ट की उत्पत्ति है यह हुआ था कि उस ब्यक्थ का नाम है जिसने डीजल इंजन का इंजन का विकास किया था उसकार पर यह कघ्व प्रक्राइब गॉष्चन है निम्रिकित में इसे कौन सब बाएदान इंजेन याने कि Eternal combustion इंजेन नहीं है आप ने डीजल इंजेन पहँंच चक कि स्थीम इंजिन टरबाइं तो देखिए जो बाहだ दान इंजन यानि कि external combustion engine नहीं है आपको बताना है अंतरधान मिंजन नहीं है तो नंबर को कोश्चन है कि कार्णोट इंजन की जो इस्टिम बिंदू और हिम बिंदू के बीच कर रहा है उसकी दच्छता क्या होगी तो देखिए कार्णोट इंजन की जो इस्टिम बिंदू और हिम बिंदू के बीच कर करता है तो उसकी जुद्ध अच्छता होगी वह 26.88 परतिशत होगी सोले नमबर कोश्चन है एक भाप सक्ति संयंद्र में दहन के किस चक्र का परियोग होता है आपसने रैंकाइन साइकल ब्रिटान साइकल आटो साइकल करनोट साइकल तो भाप एक भाप सक्ति संयंद्र में दहन के जिस साइकल का परियोग किया जाता है वह ऐसा किल रहता है रै साइकल का परियोग किया जाता है भाप सकती पलाटों के लिए यह एक आधर से साइकल होता है है यानि कि जो आपके पावर प्लांट होते हैं उसमें आपका रैंकाइन साइकल कारिक करता है कि देखें जो गैस टर्बाइन है जो गैस टर्बाइन रहता है यह हमारा ब्रीटान साइकल पर कार करता है इसमें दो दो अनुबर का कोशन हैं डीजल इंजन में पेट्रोल इंजन की बज़ाए कंपन स्टिय कि क्योंकि दाब की अधिकता की कारण तो यहां पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि डीजल इंजन का संपीड़ा अनुपात अधिक होता है तथा पेट्रोल इंजन का संपीड़ा अनुपात कम होता है तथा डीजल इंजन में संपीड़ान के दावरान गैस का दाब भी अधिक हो का लाफ नहीं है तो आंत्रिक दान इंजन का लाफ नहीं है यह आपको बताना है कि आप आप आवाज सकता है इसे किसी भीयाकार में बनाया जा सकता है बिल्कुल सही है कहा रहा है यह छोटे आकार का है यह बिल्कुल गलत है सी कहा रहा है इसे में आटो श्टार्टर लगा है यह बिल्कुल सही है डी कहा रहा है गाड़ियों में इसका परियोग हो सकता है तो यह भी बिल्कुल सही है तो यहाँ पर जो कोश्चन पूछा था कहा आता है कि आंत्रिक द्धान इंजन का लाफ नहीं है तो लाफ कौन से नहीं कि यह चोटे आकार का है यहीं यहां पर तब करेक्ट आंसर हो जाएगा 20 नुमर का कोश्चन है किसी साइकल की चामता है कौन सी है आपको समने q2 माइनस q1 अपन q1 q1 मानेक क्यू अपन q1 q1 प्लस q2 अपन q1 q1 अपन q2 तो देखिए यहां पर साइकल की जो दच्छता होती है वह q1 माइनस q2 अपन q1 होता है तो यहाँ हमारा B answer correct हो जाएगा यह यहीं पर आपको मिल सकता है T1 minus T2 upon T1 भी मिल सकता है option में तो आपको वो भी सही हो जाता क्योंकि जिए पर T रहता तो भी आपको correct हो जाता कि कोशन कि क्रनाड स्धान्त के अनुसार क्या होता है कोई भी इंजन करनाड इंजन से अधिक दच नहीं हो सकता है यह आपको तो यहाँ हमारा A answer ही correct होगा बास नंबर question है निमनलिक्त में से किस की efficiency आ पेच्छा करिद अधिक होए आप पने आटो cycle डीजल cycle दोनों बराबर नहीं इने में से कोई नहीं तो जिसकी efficiency आ पेच्छा करिद अधिक है वह होता है हमारा diesel cycle तो यह जो हमारे जाती है आप सेन cela अर्व साइK comparisons और है कि इनमें से नहीं तो जिस साइकिल में इस तिर दबाव पर उसमा दी जाती है 910rets पावर और इकवाल्टू कितना होता है तो आपको पता होगा एक हर्थ सपाउर इकवाल्टू होता है 146 वाट के बराबर होता है 25 नमबर का कोशन है डेजल इंजिन में डेजल किस प्रकार जलता है आपकर है एक पलक से उत्पने चंगारी से सिलेंडर में दाबित वोय क्यों उच्छ तबमान के कारण C है इंजिन के जटके की किरिया के कारण यानि की जर्किंग की किरिया के कारण इसलेंडर में इस भी से अरटान टो डिंज रहता है जो जलता है यह जलता है कि सिलेंडर में दावित वागिंग के उझ्चताब के कारण जलता है तो यहाँ पिंवाना भी आंसर क्रेक्ट हो जाएगा 26 कोशन पहले दर्शन में एक UFO ब हिंघन को प्रंचाना जाता उसे स्पार्क प्लक के द्वारा पैचानते हैं कि पेट्रोल इंजन में स्पार्क प्लक लगा रहता है तो पहरे दर्शन में पेट्रोल इंजन की पैचान उसमें लगे स्पार्क प्लक के द्वारा की जाती है तथा इस इंजन में कार्बूरेटर भी लगा होता है जब कोई ड पार करता है यह आपका किस पर कार करता है हर्तो साइकल पर करता है तोasma 16 चा Button ना यहां पर एंसर करेक्ट हो यह यह जाएका है कि यह पर यह क्रीक्ट लगा Heart यह कोशन भी पहले आ चुका है यहां पर करेक्ट आंस्टर क्या हो जाएगा जुलाब नहीं है यह चोटे आकार का है इसले कि सब्सक्तविशा चाहिए तो किसी पेट्री को सब्सक्राइर इंजन को यशा इंजन के नाम से भी जना जते हैं है कि smartamous आनलाइक क्यों घरकार किसलों कि oneки मर्ममी से कोई नहीं तो जो और मुबाइल घ्रकाम्श खरोते हैं यह यह बनाया जाते काश्ट ऐरन के तो आटो मीवाइल जो गीए रहते हैं समानते क्वाश्ट न कबने होते हैं क्योंकि इसमें प्रतिरोज सहन करने की छमता अधिक होती है काश्ट और रहन कारबन सिल्कान मैगनीसियम फासफोर शलफर आधि पाए जाते हैं एक तिस नमबर कोश्चन है किसी मसीन की ओभर हाउलिंग से क्या तातपर है अपसे नहीं मसीन की पेंटिंग करना मसीन की आइलिंग करना मसीन की मरमत मसीन के पूर्जों को अलग अलग कर उनकी सफाई करना खराब पूर्जों की जगा पन्या पूर्जे लगाना आइलिंग कर करना पूर्जों को जोड़कर पुने मसीन तयार कर लेना तो देखिए मसीन की उभार हाउसिंग से जो तातपर है उसका तातपर यही होता है कि मसीन के पूर्जों को अलग लग कर उनकी सफाई करना खराब पूर्जों की जगह पर ने पूर्जे लगाना आयलिंग करना और प इंजन का जो भाग नहीं है आपका क्या है तो देखें जो कलाच है यह इंजन का भाग नहीं है यह इंजन ऑग बाहर लगा होता है जो इंजन को आपरेट करने में महत्पूर्ण भूईं कनीभाता है इसको गाली में transmission system तथा engine के बीच लगाए जाता है कलाच का परियोग engine के power को engage अथा disengage करने में होता है कि 33 question what is the usual angle between the cylinder in V type engines V प्रकार के engine में बेलनों के बीच समान एंगल कौन सा होता है आपने 60-0-180 तो देखे जो वी प्रकार का इंजन V type engine होता है उसमें दो सिलेंडरों के बीच का जो होता है अंतर वह रहता है 60 degree तो यहां पर हमारा correct answer हो जाएगा 60 degree वी प्रकार के इंजन में बेलनों के बीच के जो एंगल होता है 60 degree इसलिए रखा जाता है ताकि दोनों तरफ से बेलन उर्द्वाधर संतुलन अवस्थम में रह सके इस अवस्थम में सुने के भार के करण उत्पन प्रेडामी बलकमान सुननी होता है चौथिस नमबर कोश्चन है एएर फ्यूल मिक्चर विच कंटेंस लो पोर्षन आफ एएर इस कार्ड विच मिक्चर वाई इधन मिच्रण जिसमें वाई के निम्न हंस समलित हैं को कौन सा मिच्ण कहते हैं तो आप्षन है आपके सामने लीन मिक्चर चमिकली करेक्ट करण सकत視orden मिक्चर यहां पर हमारा सी इंसर हो जाएगा रिच मिक्चर जब वाई इधन के मिस्ण Kommra कम कर दी आती है तो मिक्चर गाळा हो जाता है जिसे हम लोग rich mixture कहते हैं तथा जब वा इधन के मिस्तरण में वा की मत्र बढ़ा दियाती है तो मिस्तरण पतला हो जाता है जिसे हम लोग lean mixture कहते हैं कि आई सी इंजन का क्या तातपर है जो की असान सा question है तो आई सी इंजन का जो तातपर होता है internal combustion engine यानि कि अंतरदहन engine यानि कि आपसर नंबर भी यहाँ पर correct हो जाएगा 36 नंबर का question है heat engine वह engine है जिसमें ताप द्वारा गैसों को फैला कर प्राप्त की जाती है आपसर है चाल सक्ति दाब इनमें से कोई नहीं तो आपको पता होगा कि heat engine वह engine होता है जिसमें ताप के द्वारा गैसों को फैला कर पावर यानि कि सक्ति प्राप्त किया जाता है तो यहाँ पर हमारा भी answer correct हो जाएगा सक्ति 37 number question है इनमें से कौन सा external combustion engine का प्रकार है external combustion engine मतलब बाह द्धान engine का प्रकार नहीं है तो आपको पताना है external combustion engine का प्रकार नहीं है आप सो नहीं steam engine, turbine engine, diesel engine इनमें से कोई नहीं तो external combustion engine नहीं है यानि कि internal combustion engine है तो internal combustion मतलब आंत्रिक द्धान engine तो आपको भी पता होगा जो diesel engine होत की तो कि देजल इंजन का एक प्रकारन है इसमें इधन का धान का करेंडर स्रीलें शेलनडर के भीतर वहता है संपीडित वाय को टापमान जो होता है या लग बग एक हजार डिगरी सलसेस तक होता है और डीजल इंजन का जो कंप्रेशन रेशियो जिसे हम लोग बोलते हैं संपीडा नुपात यह होते हमारा 16 से 22 तक होता है यह अक्सर पूछा जाता है एकजाम में कि डीजल इंजन का कं प्रकार आपको पताना है, क्या nossos टेम एंजन टरबायन एंजन डीजल इंजन इंसे कोई नहीं तो इकष्टरणल कंबस्चीं इंजन हमारे डीजल इंजन vemए तो इंटरनल combustion engine का प्रकार है diesel engine 39 number question है external combustion engine में इधन जलाने का अस्थान कहां पर होता है आप सोने बहुत कम बड़ा गोल इनमें से कोई नहीं तो external combustion engine में इधन जलाने का जो अस्थान होता है यह बहुत ही बड़ा होता है external combustion engine में इधन जलाने का अस्थान बहुत बड़ा होता है क्योंकि इधन जलाने तथा रखने के लिए अधिक अस्थान की जरूरत पड़ती है और external के अंतरगत भाफ टरबाइन तथा भाफ इंजन आते हैं चालिस नंबर का कोशन है internal combustion engine starter होता है आपसाने बहुत कम समय में काफी देर में तुरंत इनमें से कोई नहीं तो जो internal combustion engine start होता है यह क्या होता है आपका कि बहुत कम समय में start होता है internal combustion engine बहुत कम समय में start किया जाता है petrol engine में इधन का दान slender के भीतर spark के दवारा किया जाता है तशट अढ़्र, इंजन, को स्टार्ड करने में अधिक समय लगता है, जबकि इंटरणल कंबस्जन इंजन, को स्टार्ट करने में भूत कम समय लगता है, 41 नमबर का question है कि spark ignition engine में इधन के रूप में क्या परियोग किया जाता है आप सोने petrol, gas, diesel, petrol तथा हवा का मिस्रण तो देखिए जो spark ignition engine रहता है इसमें इधन के रूप में जो हम लोग परियोग करते हैं वह हमारा petrol और हवा का mixture रहता है तो यहां पर हमारे D answer correct हो जाएगा spark ignition engine में इधन के रूप में petrol और वायू का मिस्रण परियोग किया जाता है और इसके दहान के लिए spark का परियोग किया जाता है और जो spark ignition engine रहता है इसमें हवा और जो fuel रहता है इसका जो मिस्रण होता है या पंद्रे अनुपाते एक का अनु 42 number का question है कि cylinder के उपरी सीमा तथा निचली सीमा क्या कहलाती है तो देखिए जो cylinder को उपरी सीमा होता है या हमारा TDC यानि की टाप डेट सेंटर कहलाता है और जो निचली सीमा होता है वे हमारे BDC यानि की bottom dead center कहलाता है तो TDC और BDC आप लोग समझ गया होंगे जो cylinder को उपरी स एंटर होता है यहां पर हमारा C answer correct answer हो जाएगा 43 number का question है किसी क्रिया के हिस्सों का एक निच्चित क्रम में बार बार होना क्या कहलाता है आप सोने frequency cycle amplitude इनमें से कोई नहीं तो किसी क्रिया के हिस्सों का एक निच्चित क्रम में बार बार होना जो होता है यह हमारा क्या कहलात आता है साइक्ल कहलाता है तो यहां पहारे अन्सर करेक्ट हो जाएगा साइकल कहलाता है किसी करिया के इस का यह निशुचित क्रम होना रहता है हमारा साइक्ल प्रकशन है Cabal reservations regime को जिलाना किस त्रगत श्ट्रोक्त आता है उनिकास वालव दोनों बंद रहते हैं और समपीड़न श्रोक के दवरान किया जाता है और श्ट्रोक के अंत में प्रिश्टन पुने बाटन डेट सेंटर इस्तिती में चला जाता है 45 नमबर कोशन है कि कमप्रेशन स्ट्रोक में पिश्टन कैसे चलता आप समय उपर की तरफ BDC से TDC की तरफ नीचे की और DIA और भी दोनों की तरफ देखे जो कमप्रेशन स्ट्रोक रहता है इसमें जो पिश्टन चलता है यह हमारा चलता है BDC से TDC की तरफ है क्योंकि देखे यहां पर रहता है आपका टापड़ सेंटर ऊपर जो रहता है यह टापस सेंटर नीचे रहता आपका बाटम डेट सेंटर सक्षन स्ट्रोक में आपका पिश्टन नीचे की ओर जाता इन सब को जब compress करेगा तो यानि कि अब नीचे है आपका BDC उपर है TDC, तो BDC से TDC की और चलता है, तो compression stroke के बारे में पूछा था, तो compression stroke में जो piston चलेगा, वह BDC से TDC की तरफ चलेगा, और यही अगर suction stroke की बात करता, तो आपका TDC से BDC की तरफ हो जाता, तो यहाँ पर आपक क्या होगा, और ज्यादा दबाया जाता है, जलाया जाता है, बाहर निकला जाता है, इनमें से कोई नहीं, तो देखिए, पावर श्ट्रोक में दबे मिसरन को क्या किया जाता है, आपको जलाया जाता है, तो पावर श्ट्रोक में दबे मिसरन को जलाया जाता है, जिससे हमे करणें t97 by c Mongolia कितरा की तरफ देखें गैस के फैलने पर जो पिश्टन चलता है या आपका टीनी सी से की तरफ कि मैं जब स्ट्रेंडर में दाहन होता है तो गैस के फैलने पर न ति की तरफ से बीडी सी तरता है इसी को श्रो पांवर स्ट्रो कहते हैं 48 number का question है 2 stroke engine में port का परियोग किया जाता है किसलिए आप सोने charge करने के लिए पामरी stroke के लिए ताजी इधन आने बाद जली गैसों को निकालने के लिए इनमें से कोई नहीं तो 2 stroke engine में जो port का हम लोग परियोग करते हैं वो करते हैं कि ताजी इधन आने के लिए तथा जली गैसों को निकालने के लिए हम लोग परियोग करते हैं 48 number question है कि सिलेंडर के piston की गति करने की अधिकतम उच्च बिंदू को क्या कहते हैं आप सेने TDC, BDC, stroke इनमें से कोई नहीं देखें जो सिलेंडर के piston की गति को अधिकतम उच्च बिंदू को हम लोग कहते हैं TDC, TDC मतलब होता है top dead center और piston की सबसे निचली स्थिती जो होती है हमारा BDC यानि की bottom dead center कहलाता है पच्चास नमबर question है डीजल इंजन में सकती प्राप्त करने के लिए डीजल को किस प्रकार जलाया जाता है आप तो नहीं डीजल को दबा कर दबी हुई गर्म हवा में डीजल स्प्रे करके इस पर पलक दौर इनमें से कोई नहीं तो डीजल इंजन में सकती प्राप्त करने के लिए डीजल को जिस प्रकार समलुक जलाते हैं वह हमारा रहता है कि दबी हुई गर्म हवा से डीजल स्प्रे करके यहां भी हमारे भी अंसर करेक्ट हो जाएगा और संपीडी दुबाइब का जो तापमार हो जाता है यह लगवाग एक हजार डिगरी सलसेस तक हो जाता है और कंप्रेशन इगनिशन इंजन में संपीडन अंतपाज जो होता है यानि कि C.I.E. इंजन में आपका 16-22 होता है और डिगरी इंजनों में संपीडन के पास जात अधिकतम दाप जो रहता है यह हमारा 30-50 बार हो जाता है 51 नमबर कोशन है कि समय से पूर किसी वाल्व का खुलना क्या कहलाता है आपने वाल्व लीड, वाल्व लैग, वाल्व उभरलैप इनमें से कोई नहीं तो समय से पूर किसी वाल्व का खुलना होता है यह क्या कहलाता है वाल्व लीड कहलाता है तो समय से पूर किसी वाल्व का खुलना वाल्व लीड कहलाता है वाल्व को कैंप साप्ट के द्वारा चलाया जाता है 52 नमबर का कोश्चन है आप पेट्रोल उंजिन में कम्भास्ट्राच रेश्यो कितना होता है तो जो पेट्रोल में प्लम पन चार से यह अॉन में जो compression pressure होता है यह हमारा होता है 350-550 pound प्रतिवर्ग इंच होता है तो यहां पर हमारा यह answer correct हो जाएगा 54 number question है कि diesel engine में compression के बाद combustion chamber का ताप कितना हो जाता है तो diesel engine में जो compression stroke रहता है उसके बाद क्या होता है combustion chamber के जो temperature हो जाता है वह रहता है लगभग 600 degree Celsius से 800 degree Celsius तक हो जाता है यहां पर हमारा यह answer correct answer होगा 55 number का question है कि two stroke engine के पर्थम stroke में क्या होता है आप सुने power तथा suction stroke, exhaust suction stroke, suction और compression stroke इन में से कोई नहीं तो तो जो तो जो होता है वह आपका suction और compression एक ही श्टोक में हो जाता है तो यहां पर हमारा इससी answer correct हो जाएगा तो इस्टोक इंजन के पर्थम stroke में सक्षां तथा compression stroke होते हैं तथा दूसरे stroke में पामार और इसस्टोक होते हैं तो इस्टोक इंजन में वाल्व की जगाए पर पोर्ट लगे होते हैं तो यहां पर हमारा होता है कि एयर कूल होता है तो इस्टोक इंजन होता है हमारा इयर कूल होता है यह इंजन छोटे और compact होते हैं इंजन अधिक गरम रहता है क्योंकि दो इस्टोक में एक ही बार हेट उत्पन करता है लुब्रिकेटिंग सिस्टम असान होता है इसमें क्रैंकτο की संख्या इधन की आक्रिती में तो डीजल पेट्रोल इंजन में जो में डिफ्रेंस होता है वह रहता है इधन जलाने में तो इधन जलाने में होता है क्यों डीजल पेट्रोल इंजन में मुखें अंतर इधन जलाने की प्रक्रिया पर निर्वर करता है डीजल इंजन में इधनों में जो संपी का परियोग करते हैं जबकि डिजल इंजने में हम लोग कंप्रेशर वाइव का या फ्यूल का यूज करते हैं कि 58 नंबर कोश्चन है कि सिध्धान्तिक रूप से इनलेट वाल्व किस पर खुलता है आप समय बीडीसी पर एमडीसी पर टीडीसी पर डीडीसी पर तो सिध्धान्तिक रूप से जो इनलेट वाल्व जो खुलता है यह हमारा खुलता है टीडीसी पर यानि कि टार्प डेट स कि यहां पर खुलता है है मैं यहां पर हमारा इस यह टोparty चे क्ग्छी कि दौरान यह हमारा बसक्राइगा फ्यूल को लिए मारा नीचा ङाता है All हमारा टाप डेट सेंटर पर इनलेट वाल खुलता है अए कि फिप्टीनाइफ नमबर कोशन है क्रूड़ में क्या क्या मिस्तरित रहता है आप सोने हड्रोजन और करबन ताबा वा ज़यसता अक्सीजन और हड्रोजन इनमें सभी तो कुरूड आयल जो हो रहता है उससे हम लोग पेट्रोल भी बनाते हैं डीजल गीयर आयल यह सभी बनाते हैं यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोग सभी स्वेज्टियों नमचन फेल्च कि बने औम मोर्どう हो रहता है वह रहता है तो करेक्ट हो जा वे शत्र नंबर कोशन है कि नाकिंग का उस्टे क्या होता है आप समय पूरु प्रजवलन बाद में जलना प्रजवलन ना होना इन में से कोई नहीं तो नाकिंग का जो कारण होता है ये रहता है आपका पूरु प्रजवलन के कारण होता है नाकिंग नाकिंग का कारण पूर प्रजलन होता है इसके अंतरगत इधन का निश्ची समय से पहले ही धान हो जाता है जिसे हम लोग नाकिंग होना कहते हैं नाकिंग के समय पिष्टन पर आज समान एवं भारी लोट पड़ता है और हथाओडल चलाने जैसे यावाज आती है यानि कि खटखट की आवाज आना शुरू हो जाता है तिरसरफ नमबर का कोशन है कि डिजल फ्यूल के जलने की सरलता किसके दवारा दरसाए जाती है आप से आक्टर नमबर सीटर नमबर यह और भी दोनों से इनमें से कोई नहीं तो डिजल फ्यूल के जलने की सरलता होती है यह दरसाए जाता है आपका सीटर नमबर से तो डिजल फ्यूल के जलने की सरलता सीटर नमबर दरसाए जाता है और जो डीजल का जो सीटन नंबर होता है, डीजल के लिए जो सीटन नंबर होता है, यह हमारा 30 से 50 होता है, तो अगर यह पेट्रोल की बात करें, तो पेट्रोल के लिए सीटन नंबर 80 से, स्वारी सीटन नंबर न यह आक्टन नंबर है, पेट्रोल के लिए जो आक्टन नंब रखें अ कि ग्टेजल क्या है तो देखियो डिजलनाग क्या होता है तो आपको भी पता होगर जो byलों होते हैं या डिजल जलने के समयृ तेज अवाज का होना यह हमारा होता है diesel 딱 तो नहां पर ऐसा आप सो नंबर सीधिक रेक्ट डीजल जलने के समय तेज़ आवाज का होना ही हमारा नाकिंग कहलाता है डीजल नाक सिलेंडर के अंदर डीजल फ्यूल के जलने से उच्छ दबाव पैदा होती है तो वे एक विश्यस्प्रकार की तेज़ावाज करते हैं जिसे हम लोग डीजल नाक कहते हैं 65 नावर का कोशन है कि डीजल प्रच्छेपन और प्रजूलन समय के डीज की बीच कि विलन काल के थे हैं इस काल को डीज प्रियएट या एंगिशन लेक भी कहते हैं Umillet का मौने पर इंजन explained कि चाल समान होती है तथा अधिक होने पर इंजन की चाल आसमान हो जाती है आज शाट नमबर कोशन है कि delay period को कौन सा कारक प्रभावित करता है आप सोने दबाव ताप करम compression ratio C और भी दोनों तो delay period को जो प्रभावित करता है वह रहता है हमारा temperature भी और compression ratio भी दोनों रहता है तो delay period में ताप करम तथा compression उनपत प्रभावित कारक होते हैं delay period को प्रभावित करने वाले और भी कारण होते हैं जैसे कि आप टमप्रेचर हो गया compression ratio हो गया इधन प्रमाणवी करण हो गया engine की size हो गई, engine का भार हो गया, engine की गती हो गई और हावा का turbulence हो गया 67 number question है डिजल के कणों का हावा के सापेच गती किसके दवारा प्राप्त होती है आसमें दबाव दवारा, engine का speed दवारा, turbulence दवारा, injection timing दवारा तो डीजल के कणों को हवा के सापए से जो गती प्राप्त होती है या प्राप्त होता है टर्बूलेंस द्वारा तो यहां पर हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा टर्बूलेंस द्वारा कि अनष्ठ नम्बर कोषण है कि आटो मोबायल में कौसी प्रेश। सी पेत्रोलियम गवाराप्त परीयोग करते हैं यह दोंुस दों रहता है तो यहां पर दों आटो मोबाइल में प्रोपेन तथा ब्यूटेन पेट्रोलियम गैसों का प्रियोग इधन के रूप में किया जाता है जिससे वाई प्रदूस्तन कम होता है 69 नमबर कोशन है कि fuel pump अधिक पेट्रोल सप्लाई करता है क्या कारण हो सकता है आप सेने needle valve गलत फट है pump foundation packing पतली है diaphragm बहुत मुलयम है उपरोग सभी सही है तो fuel pump अधिक petrol supply करता है, इसका कारण यह है कि यह आपको needle wall गलत fit है, pump foundation packing पतली है और diaphragm बहुत मुलाइम है, यह सभी कारण हो सकते हैं, यहाँ पर हमारा D answer correct हो जाएगा उपरोग सभी सही है अब है हमारा 70 number का question, yes, you electrical fuel pump का कौन सा मुख्य भाग है, आपसे ने pump body non-returnable diaphragm उपरोग सभी तो yes, you electric fuel pump का जो मुख्य भाग है, वह हमारा रहता है, pump body भी non-returnable भी diaphragm भी रहता है, यहाँ पर D answer correct हो जाएगा उपरोग सभी चलते हैं 71 number के question पर, 71 number question है कि fuel injection pump का मुख्य भाग कौन सा, आपसे ने diesel pipeline में spring nozzle delivery valve तो fuel injection pump में जो मुख्य भाग होता है, वह हमारा रहता है delivery valve, तो delivery valve यहाँ पर correct answer हो जाएगा fuel injection pump में मुख्य भाग delivery valve है, fuel injection pump डीजल इंजिनों पर इंजिनों इधनों की आवस्यक मात्रा उच दाब तथा उची समय पर इंजिक्टर द्वारा पहुंचाने का कार काता है यह इंजिक्टर इंजिन के परतेख सिलेंडर पर फिट होता है और आटो मूटी इंजिनों के लिए fuel का जो injection दाब होता है यह 7 से 30 मेगा पासकल तक होना चाहिए डीजल फिल्टर परियोग किस लिए करते हैं किस के साथ करते हैं अशने डीजल पाइपलाइन में इंजिक्टर के साथ डीजल टैंक से पूर्व फ्यूल इंजिक्शन पंप से पूर्व तो जो डीजल फिल्टर परियोग करते हैं हम लोग यह फ्यूल इंजिक्शन पंप से पूर्व करते हैं तो बादतर के यहाँ पर D answer correct हो जाएगा diesel filter का परियोग fuel injection pump से पूर्व किया जाता है diesel filter के द्वारे diesel को साफ किया जाता है 73 number question है SU electric fuel pump गाड़ी में लगा होता है किसके साथ आप से इंजिन के अंदर लगा होता है तो SU electrical fuel pump गाड़ी में इंजिन से दूर कहें भी लग सकता है इस प्रकार इंजिन की गर्मी का इन पर प्रभाव नहीं पड़ता है mechanical fuel pump का भाग कौन सा है आप से नहीं कार्कवासर, diaphragm return spring, ball retainer उपरोगत सभी तो mechanical fuel pump का जो भाग रहा है वह है हमारा कारकवासर भी diaphragm return spring भी ball retainer भी त्याहाँ पर डियांसर करेक्ट हो जाएगा उपरोग सभी पचाता नम्बर कोशन है कि air cleaner परियोग होने का कारण है आप सोने कम पेट्रोल पहुंचना महें धूल के काण engine तथा कार्बूरेटर में ना जाने देना कि लिए हम लोग फिर क्लीनर क करते हैं यह कर दोने के सिद्धान्त और छानने वाले मैटेरियल के आदार पर क्या प्रकार के होते हैं कि मेरी प्रकार के होता है कि इस पर निर्फर कर थे कि इंजिन किस प्रकार के बाएम पृंडल में कारिक करता है और आर क्लीनर होते हैं जैसे की आपका आयलिबॉस्द टाइप U Cleaner ड्राइट टाइप एयर क्लीनर पेपर पलिटड टाइप एयर किलीनर और संटिूल टाइप एयर क्लीनर मुथ्योच है आ vapor अतार्फी कश्च हो Veane आ उच्छ कौड़ होता है यह कागाज और तार्फी जारी और नमदा इनंस भी के दोरा भनाए जाता है क्या परेलण सरक हो जाएगा यह हमारा सल दुर्गापुर इस्टिल प्लांट में है वो कोशन है तो 76 नहीं पेड़ी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि आयल सोग्ड एयर क्लीनर कागस तारकी जाली तथा नमदे आद के बना होता है एयर क्लीनर का कारव वाईव में मिले धूल मिट्टी के करण सिलेंडर के अंदर जाने से रोखना होता है सता अध्य नमबर कोशन है यह स्यू इलेक्ट्रिकल पंप किस के दोरा चला जाता है आथने करेंके साफ़ध दौरा इंजन दौरा बेटरी द्टराइए उन में से कोई नहीं तो यह सिव लेक्ट्रिकल पंप जिसके दौरा चला जाता है वे रहता है बैटरी द्टीर चलाएज जाता है मैकानिकल पंप के समान इले både पर्क्राम होता है डार्फ्राम की गति स्टेल पिश्टन के एलाय में जो मिस्र रधातु रहता है वह हमारा कापर रहता है यह हमारा आडिनेंस फेक्टरी फिटर 8RC मा आए वो कोशन था 79 नमबर का question है निमन में से crank pin और crank shaft से कौन जोडता है आप समय crank throw, crank भुजा, overhead crack, disc brake तो crank pin और crank shaft से जोडता है वह हमारा रहता है crank भुजा तो crank pin crank shaft को crank भुजा से जोडती है engine की crank shaft को केंदर और crank pin के केंदर के बीच की दूरी को crank throw या crank तुरिज्या कहते है अब 80 नमबर का question है बेंकल rotor engine का rotor घुमता है आप समय उतकेंदरता उपर से नीचे stroke इन में से कोई नहीं तो बेंकल rotor engine का जो rotor घुमता है या उतकेंदरता के साथ घुमता है तो यहां पर हमारा यह answer correct हो जाएगा बेंकल rotor engine का जो rotor होता है या उतकेंदर कता पर घुमता है या आटो cycle परकार करता है परन्त reciprocating engine से यह भिन होता है इसकी आयतनिक दच्चता जो होती है अधिक होती है और यह सस्ता भी होता है यह कोई connecting rod camp shaft आधि नहीं होता है इसमें अधिया 13 नंबर question है पेट्रोल इंजन का compression ratio कितना होता है तो बहुत आसान सा question है आपको भी पतावगे जो पेट्रोल इंजन जो का compression ratio होता है यह 9.1 होता है पेट्रोल इंजन का compression उपात लगभग 9.1 ओन पात एक से 11.1 होता है कि 83 是 सिलेंडर हेड किसके बने होते हैं यह हमारा यूपीड्र ट्रेसर टेकनिकल 2015 में कोश्वन है आप तो सिलेंडर हेड जो बने होता है यह किसका बना जाता है कास्ट आर और अलमुनियम को बनाय जाता है तो यहां पर हमारे C answer correct हो जाएगा cylinder head काश टारन और अलमुनियम एलाय का बना होता है cylinder head प्राय अलमुनियम एलाय के बनाय जाता है क्योंकि यह उस्मा का अधिक सुचालख होता है तथा गरम करने पर प्रसार भी नहीं होता है तो यहाँ पर C आंसर करेक्ट हो जाएगा टिप फोन नमबर का कोश्चन है अच्छा आयल स्क्राइब के लिए निमने में से कौन सा पिष्टन रिंग उप्यूगत होता आप से इंसाड बेवल रिंग, आयल साड रिंग, टेपर साड रिंग, टेपर फेस रिंग तो अच्छा आयल स्क्राइब के लिए जो पिष्टन रिंग उप्यूगत होता है वह रहता है इंसाड बेवल रिंग, तो यहाँ पर हमारे यह आंसर करेक्ट हो जाएगा पचासी नमबर कोश्चन है, कनेक्टिंग राट का कार क्या होता है आप सेने इंजिन वालवों को समय नुसार चलाना, इंजिन को जनरेटर से जोड़ना, पिष्टन के आगे पीछे की गती को क्रेंक साफ्ट की घुड़न गती में बदलना होता है 86 नमबर कोश्चन है, इंजिन के वालवों खुलते तथा बंद होते हैं, किसके दवारा आप सेने कैम साफ्ट दवारा, क्रेंक साफ्ट दवारा, क्रेंक साफ्ट की तीन परिक्रमा में उप्रोक्त में से कोई नहीं तो इंजन के वृव जो खुलते और बंद होते हैं यह होते हैं कैमषाख्ट के दवारा तो यहाँ फे हमारे loop bits past के दौन रहा है की एंजन के वाल्व खुलते तरह बंद होते हैं कैमषाख्ट में परत्यक वाल के लिए एक सिलेंडर में दोक्यम लगे होते हैं तो दो कैमों द्वारा दो वाल्व को आपरेट किया जाता है 87 नमबर कोशन है फोर इस्टोक इंजन में एक चक्र किस्में पूर्ण होता है अपने क्रेंक सार्ट की एक प्रिक्रमा द्वारा क्रेंक सार्ट की दो प्रिक्रमा द्वारा उपरोक्त में से कोई नहीं तो फोर इस्टोक इंजन में एक चक्र जो पूर्ण होता है यह होता है क्रेंक साफ्ट की दो परिक्रमा द्वारा पूर्ण होता है तो यहाँ पर हमारा भी अंसर करेक्ट हो जाएगा कि फोर इस्टोक इंजन में एक क्रिया चक्र पिस्टन के चार स्टोक आधवा क्रेंक साफ्ट के दो परिक्रमा दवारा पूरून होता है तो- में क्या होता है तो आपका मात्र वैलं के अंदर चूसित किया जाता है defend मतलब हूत आपकड उक सिर्फ कर आक को क्या किया जाता है जो इधन सिलंडर कर वह द Lynn कि इंदर शक किया जाता है तो ऐसे MP2 कि एकाई आमब रजिए प्सक्व में तो देखे दो दुझाच तो नहीं खोईंगर आपको बताना है कितना होता है देखे भूल स्वाइर, होता है यह आपका होता है एक आप ते चाहर तो तो यहां पर आपका भी answer correct हो जाएगा इसके आपको रटने के लिए देखेंगे आपको पूच लेत तिन सिलेंडर का क्या होगा तो देखें तिन सिलेंडर का 1, 2, 3 यह हमारा हो गया तीन सिलेंडर का अगर यहीं बात करें चार सिलेंडर का तो देखिए 1,2,3,4 आपको ऐसे लिखना है यह हमारा 4 सिलेंडर का हो गया और यहीं पर अगर लिखता कि 6 सिलेंडर का कितना होगा तो यहां पर बहुत आसांस है 1,2,3,4,5,6 ऐसे आपको लिखना है तो यह हो जाएगा 13,56, ऐसे आप कर सकते हैं, मतलब आपको अगर लिखना है 3 सिलेंडर का, तो 1,2,3 बीच में, फिर आपको लिखना है 4 सिलेंडर का, तो 1,2,3,4, अब यही आगर आपका 6 सिलेंडर हो, तो आपको लोग कैसे करेंगे, तो 1,2,3,4,5,6, यानि कि एक बार यह सकुदा यह फिर यहां से, यहां से, यहां से, यहां से, ऐसे आपको हमेशा करना है, तो यह हो जाएगा आपका रटने का करम, आप इसे असानी से समझ सकते हैं, यह आपको क्या करना है, पहले आपको यहां से स्टार्ट करना है, एक यहां करेंगे, फिर आप यहां पे दो कि यहां कर दिया फिर इसका वर्ण सवाइन पéisन और फिर तीन सब्सक्राइए ने लाइता एक। हमारा मैं नहीं कोषिएक को रहा है तो यहांप आप करेक्ट जाएगा नबिब किस प्रकार का आयल पंप गीयर canpsop के दवारा काम करता है आसमने rotor किस में वेन किस में plunger किस में गीयर किस तो जिस प्रकार का ryol pump गीयर keham buck के दवारा काम करता है वह हमारा क्या राता है गीयर किस्म का तो यहाँ पर हमारे D answer correct हो जाएगा गीयर किस्म का अब है 91 number का question किसी diesel engine का सिलेंडर ब्लाइक होता है यह जो बनाया जाता है kijken में इधन को सथाप को सहन करना 28 number का question है कि यह किसी cylinder में धारियां पढ़ गाई है तो उन्हें कैसे दूर किया जाता हैं आपने starting così Gralding से ग्रैंडिंग से रीमिंग दोर तो यह किसी cylinder में धारियां पढ़ गया है अगर उसे आपको दूर करना है जिसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि लैपिंग द्वारा इससे हम लोग दूर कर सकते हैं लैपिंग एक प्रकार का आप पास सूच में घ्राइंडिंग करिया है जो धीले और धूलित अफगरसन पदार्थ द्वारा गोल तथा चप्टे अंगों पर की जाती है लैपिंग करिया सिलेंडर की मजबूती देखने के लिए सिलेंडर की सभी माप लेने के लिए तो जो सिलेंडर लाइनर प्रियोग किया जाता है यह प्रियोग करते हैं कि घिसे सिलेंडर की रिपेरिंग करने के लिए किया जाता है तो 93 का यहां पर यह आंसर करेक्ट हो जाएगा 54 नमबर कोष्चन है कि आयल पंप कैसा होता है तो आयल पंप कैसा होता है म 7 साइल संप की नीचली सबूर में लूब्रिकेटिंग हल पंप लगा कोम इंदर एक और सप्प्लाई करना होता है पिश्टन रिंगों में सबसे उपर वाले रिंग को क्या कहा जाता है आप से ने कोई विसिष्ट नाम नहीं है क्रेंग के compression रिंग Scrapper tryingا-IRS तो piston रिंगों में सबसे उपर वाले रिंग को हम लोग क्या वोलते हैं उसे बोलते हैं compression रिंग बोलते हैं तो उपर ईउपर लगी piston रिंग कोенд को सूंपीड़ाय रिंग का एक सम्पीड़ाय का कर उच norm काी है और इस की संख्य कम से कम दो होती है, 96 नमर कोशन है कि पिश्टन के सबसे नीचे वाले भाग का नाम क्या है, आप तो ने डाउन पार्ट, पिश्टन बाटम, पिश्टन इसकार्ट, पिश्टन फ्रिल, तो पिश्टन के सबसे नीचे वाले भाग का जो नाम रहता है, वह रहता है, कि सबसे नीचे वाले भाग काना पिश्टन के सबसे उपरी सिर्य को पिश्टन टाप कहते हैं इन दोनों के बीज के दूरी को पिश्टन श्ट्रोक कहते हैं 97 नमबर कोशन है कि गजन पिन का उपयोग किस लिए होता है तो देखे जो गजन पिन होता है इसका परियोग हम लोग किस लिए करते हैं पिश्टन और कनेक्टिंग राट को जोडने में हम लोग गजन पिन का परियोग करते हैं और क्रैंक पिन का परियोग क्रैंक के साफ्ट क क्रेंग के तथा Connecting Route को जोडने के लिए हम लोग परियोग करते हैं है 58 नंबर कोशन है कि क्रेंग के साफ्ट किस बोध का बनाया जाता है देखे जो क्रेंग क्रेंग का होता है यह हमारा ट्रेंड क्नेक्टर में क्रैंक किर्विद को जोड़ने के जिन पोजों को उप्योग किया जाता है है वह रहता है एक वेब आप हमारा सिद्वर जाज़र क्रेक्ट होजागा से ग्रम्डर्70 अब हैं हमारा gry नम्हें हमारा रहता है वह हमारा रहता है कि इंजन की गती में उतार चुड़ाओ को कम करने के लिए क्रेंग साथ फ्लाइवील से जुड़ा रहता है 101 OC है कि मल्टि सिलेंडर इंजन में किस कारण से निशचित फायरिंग आडर होता है आप स्थन Quiz रख रखाव को सरलता बनाने के लिए इंजन के कमपन को अप्यूर्ट को कम करने के लिए जिन के कारणों से निश्चित फायरिंग आडर लगाए जाता है वह लगाया जाता है कि इंजिन के कमपन को कम करने के लिए हम लोग उसे निश्चित फारिंग आडर में लगाते हैं मल्टी सिलेंडर में एक से अधिक सिलेंडर होते हैं और प्रते सिलेंडर में फाइरिंग अलग-अलग समय पर होता है अब एक सब्सक्राइब का क्रेंग साथ को किस तरह लूब्रिकेंट किया जाता है आप से लूब्रिकेशन किया हो सकता नहीं है ग्रीज भरकर ड्रिल होल के माध्यम से पंप आयल द्वारा तेल को बूंदबू टपका कर तो क्रेंग साथ को जिस तरह से लूब्रिकेंट किया जाता है वेक करते हैं कि ड्रिल होल के माध्यम से पंप आयल द्वारा करते हैं तो यहां पर हमारा सी अंसर क्रेक्ट हो जाएगा क्रेंग साथ को फोर्च श्टिल द्वारा बना जाता है पावन ट्रांस्मिसन सिस्टम म कि इंजन वालबों को चलाना इल पंप चलाना फ्यूल पंप चलाना उपरों सभी कैम साप्ट का कॉर प्यूल पंपछा उक्यूर्फ होता है ABC 24 नम्र कोशन एक कैम साप्ट को लुब्रिक जाल पुरिकेस्टा है तो कैम साप्ट को जो लुब्रीकेशन पहुंचता है यह गाल से पहुंचता है कैम साइट को प्रेंक जाता है है क्लिक साइट होता है 205 नंबर कोच्छन cotton economic timing लगा होता है किस पर अफसना ने फ्लाइवील पर क्रेंग साफ्ट कर क्रेंग साफ्ट पर फ्यूल पंप पर तो टाइमिंग गियर जो लगाया जाता है यह क्रेंग साफ्ट पर लगाया जाता है टाइमिंग गियर और क्रेंग साफ्ट को क्रेंग साफ्ट गती प्रदान करता है और इन दोनों का संबंध टाइमिंग गियर दव स्चनेज से स्टीर दुवारा हाई करूण स्टीर दौरराए अला इस बंग जाता ہے तो इंचर जाता है है ऑ aç जो फोर इश्टोक इंजयन में वैलुकां करने this system और सिलेंडर में चार्ज का प्रविस्च करना तथा जाली गैसों का निकास करना होता है 107 नमबर कोश्चन है वाल्व लाग क्या होता है तो देखे जो वाल्व लाग क्या है यही आपको बताना है तो वाल्व लाग क्या है आपका वाल्व को अपने अस्थान पर दबाए रखने के लिए परियोग स्प्रिंग को रोके रखने के लिए परियोग पार्ट होत करेक्ट हो जाएगा कि वालव सिलेंडर हेड में ही घिसकर बनाई गई बिसेस रचना जहां पर वाल बैठता है कि वालव क्लियरेंस दिया गया होता है आप तोने इन सभी के लिए वालव के निर्माण में सुब्धा के लिए वालव की फिटिंग में सुब्धा के लिए वालव में उत्पन उस्मक से कार्यों को अपरभावित रखने के लिए तो वालव क्लियरेंस जो दिया गया होता है य है हमारा 110 नंबर का quesнंट में इस्माल इंड होती है इन में से कोई नहीं एक अब बेर इंग मैं एक यह रोलर क्या ह सतुर्णी है यह नहीं है यह और नहीं कि जोता है यह होता है हमारा इस वेरिंग होता है अगले कि कनेक्टिंगरट का इसमाल एम्हां इंड सिर्ण पिष्टन से पिष्टन पिन के माधिम से जूड़ा रहता है कि कि हमारे 1125 ठाख ले मुखी तक इसको बनाए जाता है तो आपको भी पता हो को जो इंघाष्ट मेंदीक होता है यह प्राजट का यहाँ पे आपके सामने आप सन ऑपने हुब दो एगजाश्ट मेंदी फोलड दूबारा जली हुई गैसों engine से बाहर निकलती हैं जो जलिए हो गाय से रहती हुए engine से बाहर निकलती है एक सो बारे नमबर कोशने कि turbo super charger का क्या कारी होता है आपसे नहीं engine के रख रखाऊ को कम करना exhaust gas को बाहर निकलने में सहयता करना सिलेंडर में हवा की प्रयाप्त मातर को भीजना सिलेंडर में इंजन स्वरी इधन के दहन में सहयता करना तो जो टर्बो सूपर चार्जर का कार्य होता है यह होता है कि सिलेंडर में हवा की प्रयाप्त मातर को भीजना टर्बो सूपर चार्जर का कार्य होता है कि इंजन की पावर बढ़ाने के लिए कंबस्ट्चन चेंबर में अधिक प्रेशर से यानि घंट नो बढ़ाकर वाइक को भेजने के लिए तर्बो चारजर का परियोकर विए जाता है जिससे इंजन की आथनिक दचता बढ़ जाती है इस की कुषी को में कुस्टार्श को मुर्मत की जरूरत हो जाती है क्योंकि क्लांतर क्या है कूणि क्या हो ज़ाता है क्यों है घजते हैं European के निकास जरूरत हो जाता है निकास может की आवाज कम करने के लिए सेलेंसर कप्रियों किया जाता है इसमें निकास गयसों के रास्ते को घुमाओ फिराव यह रुकावट हैं देकर गयसों की ध्वानी को मन्द कर दिया जाता है आपको पता गो जो सेलेंसर होता है यह आवाज को कम करने के लिए कम क्यों किया जाता है यह होता है 1356 24 तो यहां पर हमारा यह answer correct हो जाएगा 1356 24 और कहीं कहीं पर आपको 1356 42 भी आपको देखनों को मिल जाएगा तो यहां पर आपका यह answer correct हो जाएगा अगर यह आपको पहला option यह नहीं मिल ला है तो आपको 1356 42 टिक करके आना है 15 नमबर का question है कि slender और piston की दीवारों के बिच कुछ जगह छोड़ दिया जाते है जिससे की क्या होता है इनमें से कोई नहीं गैस बहर निकल सके उसमा के कारण पिच्टन अवरुद्धना हो जाए पिच्टन रिंग अवरुद्धना हो जाए तो यहाँ पिच्टन की दीवारों के बिच कुछ जगह छोड़ दिया जाता है ताकि क्या उसमा की कारण पिच्टन अवरुद्धना हो जाए तो यहाँ पिच्टन अवरुद्धना हो जाएगा सोल नमबर कोशन है कि ब्लीडिंग होती है ब्लीडिंग क्या होती है तो आपको आपसे नहीं डीजल में बैठी भार या सुध्य को अलग कर देदना खराब डीजल को बाहर निकाल देना खराब ल्यूब आयल को बाहर नि निकाल देना तो जो ब्लीडिंग होता है जा डीजल सिस्टम में फैल हवा को बाहर निकाल देना ब्लीडिंग होता है 217 नम्मर कोछिण jest की इल फ्रिशर रिलिफ वह लगा होता है इन में से कोई नहीं लूब आयल के दाफ को नियनतर करने के लिए तेल के लगा रहता है जाता है कि लूब आयल के दाफ को बाहर की और बाहर से अंदर की और अंदर से बाहर की और तो जो कारकारी श्ट्रोक में जो पिश्टन चलता है यह चलता है अंदर से बाहर की और यहां पर डिया अंसर करेक्ट हो जाएगा अंदर से बाहर की और तो पाउन श्टोक में सिलेंडर में जो पिष्टन अपनी आई डीसी स्थिती में होता है कि 119 नमबर कोशन टू श्टोक इंजन किया पेच्छा फॉर श्टोक इंजन का मुल अधिक होता है क्यों तो देखें जो टू श्टोक इंजन के तूलनम में टू श्टोक जो इंजन होता है वह छोटा होता है यानि कि फोर श्टोक के इंजन बड़ा होता है यह हमारा छोटा होता है इसके क्यारण क्या होता है कि जो फोर श्टोक इंजन बड़ा होने के करण मूल अधिक होता है 120 number question है इन्हें में से कौन से engine का एक भाग नहीं है आपसे ने कलाच Slender Crankshaft वाल तो engine का जो भाग नहीं है वह हमारा क्या है कलाच कलाच हमारा engine का भाग नहीं है किन्तु कलाच का जो परियोग होता है या चालक क्रेंक साफ्ट को चलित साफ्ट से जोडने तथा तोड़ेने के लिए हम लोग कलाच का परियोग करते हैं जबकि जो इंजन रहता है इंजन में आपस लेंडर वाल और क्रेंक साफ्ट यह सब इंजन के भाग है आज आख के इस नंबर कोशन है कि डीजल इंजनों के संबंध हमें कौन से कथन सही है आपस पनेकटिंग रड पिश्टन और क्रेंक साफ्ट को जोड़ता हैं तो ने कि diesel engine के संबंध में जो कफन सभी है आपको बताना है तो आपको पता कोई जो connecting ward होता है यह piston और क्रेंक साफ्ट को जोड़ता है तो क्रेंग piston और क्रेंग साफ्ट को जोड़ने का कार क्वान करता है करता है कर 122 नमबर का question एक पेट्रूल इंजिन में पेट्रोल क्या करता है तो एक पेट्रोल इंजिन में जो पेट्रोल रहता है या क्या करता है कि इंजिन के सिलेंडर में जाने से पूर वास्पित होकर हवा में मिलाया जाता है Hadoux 130 question कि चतुरत घात इंज्ञन में चक्र पूरा होता है पिष्टन के 4 Σुट्रोक में पिष्टन के 2 ovain उप्रुक्ट में से कोई नहीं तो 4 घात इंज्ञन में जो cycle पूर्ण होता है यह piston के four stock में पूर्ण होता है और आपको भी पता को जो फोर इस्टोक इंजन होता है इसमें चारपरकार के श्टोक होते हैं suction इस्टोक, compression इस्टोक, power इस्टोक और exhaust इस्टोक यह चार होते हैं 124 नमर कोशने कि motor गाले में इस्टोक पलक कब इस्टोक करता है यहां पर यह answer correct होगा 125 नमर कोशने कि वेंकल रोटर इंजन को रोटर घूमता है आप सने इस्टोक ऊपर से नहीं चे निमें से कोई नहीं केंद्र में तो वेंकल रोटर इंजन का जो रोटर घूमता है यह गूमता है कि इस्टोक गूमता है तो यहां पर हमारे यह answer correct हो जाएगा इस एंट्रोक गूमता है वें cylinder block, cylinder head और crank case इन तीनों को engine का निम कहा जाता है cylinder block, cylinder head तथा crank case यह तीनों parts automobile engine की बाड़ी का रचना करते हैं जो कि engine का निम कहलाता है छोटे engine में cylinder block तथा crank case एक ही कास्टिंग के बने होते हैं बड़े इंजेनों में ऐलाक का बनाकर अलक से जूड़ा होता है सिलंडर वाग के अंदर पिष्टन चलता है कंबश्टन होने के कारण इसमें प्रेशर वाग टमप्रेचर भी अधिक रहता है आता है भारी और मजबूत हो ना चाहिए sandy block के तीन भाग होते हैं silender जिसमें छलता है vost wind के लिए होता है और आपका पासीज रहते हैं जिए में आपका क्य वाटर जहांने के लिए ळहते हैं लेकिन इस-े न hir si lyme doesadas kicoal Berry major के लिए जीनडर के चौरों तरफ फिंश लगा होता हैं कि को सूपर चार्जिंग का आर्थ क्या है तो देखें सूपर कार्जिंग का आथ क्या 186 नामबर कोस्चटवन है निमने में से कौन्द साय क्रैंक सार्फ्ट और क्रेंब साप्ट के लिए हाउसिंग का काम करता हुन है और कि जो सिलेंडर लाइनर होता है या सिलेंडर के अंदर के खोकली नली को हम लोग सिलेंडर लाइनर कहते हैं 130 number question नमीमन में से기heus में इमसी किसमें सब्सक्राइब से पानी नहीं रहता है इस फार्क में पानी रहता है आप उटने ड्राइई यह कोई नहीं ould और C I estip रहता है यह और भी दोनों तो जिसके सब्सक्राइब मतलब सूखा लाइफ किस‌पार्क में पणी नहीं रहता है ।デिया की बारी सिद्डर ब्लाग के अंदर की सताइश से फिट रहती है, अतrache इस लाइनर कूलिंग वाटर के सीधे संपरख में नहीं आता है । इसलिए फिर लाइनर कहते हैं कि 6T नंबर का कोश्चन है कि इसमें जंग नहीं लगता है आप लागता है क्योंकि यह पानी के संपर्क में नहीं रहता है और जो इसकी मुटाई होती है यह डिर्ड से 3 mm तक होता है इसकी मुटाई 132 नमर कोश्चन है निमन में से किसका बारी सता है फिनिस किया रहता है आप सुने वेट लाइनर ड्राइल लाइनर से यह और भी दोनों इन पोजीशन के लिए क्या सही है आपसन है आपके सामने तो देखे इसमें जो अलमूनियम होता है यह आपका होता है एक क्यानवे परसेंट टिन होता है आपका दो परसेंट और आपका जो कापर होता है साथ परसेंट होता है तो पिश्टन के लिए जो अलमूनियम रहता है उ जाते हैं यह तो काश्टिंग के द्वारा या फोर्जिंग के लिए बनाया जाता है और यह अभार में अपेच्छा करित हलका भी होता है कि 114 सुमंबर का कोशन है पिश्टन का ब्यास सिलेंडर के ब्यास से होता है आप से नाधिक कम बराबर इनमें से कोई नहीं तो जो पिश्टन का ब्यास होता है या सिलेंडर के ब्यास से क्या होता है कम होता है तो पिश्टन का ब्यास सिलेंडर के ब्यास से कम होता है तो आपको भी पता होगा कि अगर यह सिलेंडर है तो इसका यही ब्यास होगा और इसी के अंदर हमारा पिश्टन रहता एक सोपैस्टन को सिलन्डर कोशन के दोनों सिरों के बिच कुछ गया होता है उसे पिश्टन रिंग गयाते हैं तब इस गयाप की चौणाई कितनी होती है तो इस gap की जो चोड़ाई रखी जाती है यह 0.178 से 0.55 mm रखा जाता है 136 नमबर question है गजन पिन किसको जोड़ता है स्वारी गजन पिन किसको कहते है आप साने piston head, piston ring, piston pin इनमें से कोई नहीं तो गजन पिन का जो दूसरा नाम होता है वह रहता है हमारा piston pin piston pin या गजन पिन यहीं बात होता है यह इसी को हम लोग reset pin भी कहते है और connecting rod के small end सीरा पर piston तथा connecting rod को piston pin के माध्यम से जोड़ा जाता है 137 नमबर question है flywheel किसका बना होता है तो आपको भी पता होगा जो flywheel रहता है यह हमारा इस्टील का बना होता है flywheel का कार अच्छी तरह समझने के लिए फॉर इस्टोक सिंगल सिलेंडर इंजन का उदर्वन लेजिए तो reciprocating engine के पेच्छा वैंकिल रोटर इंजन का जो आकार होता है चोटा होता है तो यहाँ पर हमारा B answer correct हो जाएगा और भार में हलका भी होता है और यह सस्ता भी होता है और रचना में भी सरल होता है कनेक्टिंग राट कैंप सार्ट वाल इत्याद इसमें नहीं होते हैं इसकी आयतनिक दच्छता अधिक होती है 149. question है reciprocating engine के पेच्छा वैंकिल रोटर इंजन एक यंत्र है जो परिवर्थित करता है क्या करता है आप तो ने mechanical energy को heat energy में heat energy को mechanical energy में इन में सब कोई नहीं तो इंजन एक यंत्र है जो परिवर्थित क्या करता है कि heat energy को mechanical energy में convert करता है तथा generator के माद्दम से mechanical energy को electrical energy में परिवर्थित किया जाता है 140. question है निमने में सब्सक्राइब इंजन में यहां पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा combustion cylinder के अंदर होगा तरदहन इंजन आजिस इंजन कहलाएगा 41. number का question है किस इंजन का power कम होता है तो IC आपको भी पता होगा तो IC जो पावर होगा वैक्व होता है बाइदान इंजीन गया पेच्छा थबाए धान इंजन के अंदरगत अपको टरबाइन भाफ इंजन यह सब आता है 42 नामबर कोशन है निमने में से किसम में पावर अधिक उत्पन होता है तो देखे जो पावर अधिक उत्पन होता है यह आपका टू श्टोक साकील इंजन में पावर अधिक उत्पन होता है टू श्टोक साकील इंजन में पावर अधिक उत्पन होता है टू श्टोक इंजन मे एक चक्कर में एक power stroke होता है, इसमें crank shaft पर turning moment अधिक समान होता है, इसलिए हलके flywheel की ज़रुएत पड़ती है, यह SRL हलका और छोटा भी होता है 143 number question है, निमने में से किसके mechanical दच्छमता अधिक होती है, फोरिष्टोक cycle engine का D है, इनमें से coin है और C है यह और भी दोनों तो mechanical दच्छता जो अधिक होता है, यह होता है, फोरिष्टोक cycle engine का, जो mechanical efficiency होता है, अधिक होता है compression ratio क्या होता है, तो देखें जो compression ratio होता है, यह ratio होता है, आपका total volume बटे clearance volume तो total यानि कि slender volume या total volume बटे clearance volume का ratio होता है आपका compression ratio और जो slender volume होता है, यह होता है, आपका clearance volume और displacement volume, इन दोनों का योग होता है आपका slender volume या total volume 145 कोशन है पिश्टन के टीडी सी पर पहुंचने के बाद पिश्टन के ऊपर बच्चे अस्थान के आयतन को हम लोग क्या कहते हैं आप से इनमें से कोई नहीं और सी यह और भी दोनों तो पिश्टन के टीडी सी पर पहुंचने के बाद पिश्टन के ऊपर बच्चे अस्था बच जाता है उस अस्थान को हम लोग के लिए रेंस वाइलूम कहते हैं 146 नंबर कोश्चन है पिश्टन के टीडीसी से वीडीसी के बीच की चूसित गैस का एतन क्या कहलाता है तो देखिए जो टाब टीडीसी और बीडीसी यानि टाब डेट से बाटम डेट सेंटर के बीच जो बीच की दूरी होता है उससे हम लोग क्या कहते हैं उसे हम लोग स्वेट वैलूम बोलते हैं और जो उसके ऊपर रहते हैं यानि कि जहां पर नहीं जा पाता है वह हमारा कहलाता है क्लियरेंस वैलूम कहलाता है तो जो टोटल वैलूम होता है यह आपका स्वेट वैलूम और क्लियरेंस वैलूम का योग होता है तो यहां पर आप क्या कहते हैं कि बोर कहते हैं सिलेंडर में पिश्टन द्वारा टाप डेड सेंटर से बाटम डेड सेंटर तक चली को दूरी को इस्ट्रोक लंबा या पिश्टन इस्ट्रोक कहते हैं 148 नमबर कोस्चन है निमन में से कौन से इंजन साइकिल के अंतरगात घाटित होने वाला स्ट्रोक है आप तो ने सक्सन इस्ट्रोक कंप्रेशन इस्ट्रोक पाउर इस्ट्रोक इनमें से सभी तो इंजन साइकिल के अंतरगात घाटित होने वाला जो इस्ट्रोक है वह हमारा क 10-14 question है पिष्टन अपने स्ट्रोक में अंदर स्था ने Bij Temple तक उपर उठाबन का कहलाता तो यह हमारा क्या कहलाता है तई हमारा टंड 반 कहला ता तर पिष्टन हमारा ने पत्रोक थे यétais सबिसक्राइven सब्सक्राइब नाट होगा क्यिक है कि किस प्रीशट के लिए कौन सब चॉर्जार के लिए तो पिश्टन displacement के लिए जो सई कथन होता है यह होता है कि पाइब भाइब फोर डे स्क्वार इंटू होता है जहां पर यह जो होता है यह आपका stroke length होता है और जहां पर यह जुड़ी रहता है यह आपका क्या रहता है सिलेंडर ब्यास सिलेंडर डाया रहता है 152 नंबर का question है इंजन में अत्रीक्त तेल की खपत किसके कारण होती है आथ उने तेल पेन गैसकेट से तेल का रिशाव इंजन के तेल की कम गुड़ उत्ता तथा स्यांता बुरी तरह घिसी होई पिश्टन रिंग उपरोग सभी तो सब्सकेट से तेल का रिशाव इंजन के तेल की कम गुड़ उत्ता तथा स्यांता बुरी तरह घिसी होई पिश्टन रिंग तो यहाँ पर डियांसर करेक्ट हो जाएगा उप्रोग सभी अब 153 नंबर कोशन है डियाजल इंजन में टर्बूलेंस होने से निमने की निश्चितता होती है आपसन आयतनिक छमता में बृद्धी संपीडन दबाव से इधन को हवा से सिंग्र संपर्क मिलाना इंजन के कमपन में बृद्धी तो डियाजल इंजन में टर्बूलेंस हो दबाने की जो निश्चितता होती है यह होता है कि संपीडन दबाव से होता है तो यहाँ पर हमारा भी अंसर करेक्ट होगा 154 नमर कोश्चन है कि संपीडन दबावन इंजन में वास्तवीक उर्जा निकलती है आपसेने संपीडन श्ट्रोक में श्ट्रोक के फैलने में चूसर के फैलने में एक्जास्ट के फैलने में तो संपीडन दाने इंजन में वास्तिवी की उर्जा जो निकलती है यह निकलता है श्ट्रोक के फैलाने में निकलता है तो यहाँ पर हमारे B आंसर करेक्ट होगा 155 नमबर कोशन है कि डीजल इंजन के चूसर में क्या होता है तो देखें जो डीजल इंजन में सक्सन श्ट्रोक में क्या होता है कि आपका सिर्फ और सिर्फ एयर अंदर आता है तो यहाँ पर आपका एयर अंसर करेक्ट हो जाएगा डीजल इंजन के सक्सन श्ट्रोक में केवल हवा जो रहता है वह inlet वालों के रास्टे से सिलेंडर में प्रवुस करता है जबकि आपका यसा इंजन में वाव तथा इधा नी का मिसन और कर्बूरेटर के माद्या में से सिलेंडर में प्रवुस करता है 156 नमबर कोशन है समान आस्व सक्ति डीजल इंजन की तुलना में पेट्रोल इंजन की वास्ति विसिष्ट इधन खपत क्या होती है आप समान अधिक कम ये और भी दोनों एक सो संतावन नामबर कोश्चन है कि एक डेजल इंजन में इधन प्रजोलित होती या जोलित होता है आपका प्रजोलित होता है दाहन के लिए सप्लाइ की गई वाई के संपीडन से प्राप्त उस्मा के द्वार किया हो जाता है 150 नामबर कोश्चन है किसी चार स्टोक वाले इंजन में चारों स्टोक के अस्थान पाने का करम क्या है तो आपको भी पता होगा सबसे पहले क्या होता है आपका सक्सन फिर कंप्रेशन फिर पामर फिर एकजास्ट तो सक्सन सक्सन का यहां पर दूसरा जो नाम दिया है आपका दिया है इंटेक तो इंटेक आपका यानि कि सबसे पहले इंटेक फिर कंप्रेशन फिर पामर और 59 नमबर कोश्चन कि साफ्ट में का परियोग क्या है आपसन है इसेंट्रिक मोशन वालव खुलने और बंद करने के लिए सिलेंडर फायर करने के लिए साफ्ट को घुमाने के लिए तो साफ्ट में जो कैम का परियोग होता है यह होता है कि फायर वालव खुलने और बंद करने के लिए साफ्ट में कैम का परियोग किया जाता है कि फॉर इस्टोक इंजन में चक्र पूरा होता है कब होता है तो देखें जो फॉर इस्टोक इंजन डीजल इंजन जो है यह आपका इंटर्नल कंबस्चन है 162 मेर का कोश्चन है कि यहाँ में औ चूसन स्ट्ग के समय क्या होता है तो यहाँ में सक्षन इस्ट्ग के दावरान क्या उता है आपका पेट्रोल हुआUCK यहां कि कि इन इन्जन सिलेंडर के अंदर सख drag जाता है तो यहां प्यापका कि यह अंसर करेक्ट होगा कि एक 136 नंबर कोशन है कि फोर इस्टोक इंजयन में एक साइकल किसमें पूर्ण होता है तो देखिए जो फोर इस्टोक इंजयन रहता है इसमें जो एक साइकल पूर्ण होता है यह क्रेंग साफ्ट के कि दो परिक्रमा में पूरा होता है तो क्रेंग साफ्ट के दो परिक्रमा में फोर स्टोक इंजन का एक साइकल पूरा होता है अगर इंजन रहता है तो उसका जो एक साइकल पूरा होता है या क्रेंग साफ्ट के एक प्रिक्रम में ही पूरा हो जाता है कि 164 नमबर कोश्चन है कि इंजन में पिश्टन के अधिक्तम ऊपर तथा अधिक्तम नीचे कि सितिक चाह कहलाती है तो आपको भी पता होगा जो यह रहता है उपर रहता है टाप डेट सेंटर नीचे रहता है आपको बाटम डेट सेंटर यानि कि आपसा नमबर यह यहां पर में करेक्ट होगा 164 का यह आंसर करेक्ट होगा 165 नमबर कोश्चन है कि दो स्टोक इंटरनल कंबस्चन इंजन में दूसरा निचला स्टोक क्या होता है तो दूसरा निचला स्टोक जो होता है आपको भी पता होगा यह आपका पावर तथा एक्जास्ट होता है तो यहां प coração योग होएं जिसमें क्रम से अपवर्ड इस तो में सक्षं कम्पोरीस्ट्र एक साथ होता है used अलब सोचन्स में किस्टा समय इंज्ञें तो इंज्घ को जो आवस्यक होता है वह क्या रहता है कि की औच्छे मिसलंक की जरूरत पड़ती है यानि की रिच्छ मिक्चर की जरूरत पड़ती है क्योंकि इंजयन के स्टार्टिंग के समय अधिक टार्क लगाना पड़ता है कि 168 युजन ऑक क्रेंग साफ्ट के केंद से क्रेंग इंदर के κैंदर के बीच क्या कहा झाओ तो क्रेंक साफ्ट के केंद्र से क्रेंक पिन के बीज की जो दूरी होती है क्या कहलाता है छेप कहलाता है 168 नमबर कोशन है पेट्रोल का मुखे संगटन क्या है आपको भी पता होगा कि जो पेट्रोल का मुखे संगटन होता है यह आपका होता है Arctane number पेट्रोल का Arctane number होता है इसे आइस तो आखटें के नाम से भी जाना जाता है किसी पेट्रोल का Arctane number ग्यान्त करने के लिए दो इधन नारमल हेप्टेन तथा आईसो हेप्टेन को मिलाकर विभी ने परिशत मिस्टन बनाते हैं यह दोनों हैड्रोकारबन इधन है यह पेट्रोल का आक्टेन नमबर हंड़ेट हो तो इंजन नाख नहीं करेगा 651 प्रज plugins का प्रबंद डड़ ड़ उधन किसमें नहीं किया जाता है ट्रोग्ष फोर इस्टोगग्ट यह पेट्मप्रो नाीजन एक 170 नउमर कॉस्चन है कि डिजल एंजिन zwischen क के बज़ाए कंपन ज्यादा किया होता है तो आमको भी पता होगा कि डिजल एंजिन रहता है उसमें पेटरुल एंजिन के बज़े कंपन ज्यादा होता है वे दाप के अधिकता की कारण होता है 0c डीजल एंजिन में कमपनें पेट्रोल एंजिन के पेच्छा अधिक होता है कि क्यों कोई संपीडन श्टोक के दर्म वाव कदा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है कि एक सब्सक्राइब कोश्चन है अपस फोटन सरवाधिक होगा याद पेट्रोल में क्या है तो आपस फोटन अधिक होगा याद पेट्रोल एंजिन में क्या हो आपका नार्मल हेप्टेंड हो कई एक सोबात्ता नंबर कोशन है टो किंजन के पिछा फोर इस्टो किंजन का मुल्य अधिक है क्यों क्यों कि आपको यहाँ पर फोर इस्टो किंजन की तुलने में तो होता है 113 नमर कोश्चन ने ट्रैक्टर का साइलेंसर अन्यमानों की तरह है वहन में नीचे क्यों इस्थिर नहीं होता है तो ट्रैक्टर का साइलेंसर अन्यमानों की तरह है वहन में नीचे इस्थिर जो नहीं होता है वह इसलिए तो कि ट्रैक्टर को उबर खाबर जगा में काम करना पढ़ता है जहां व Estáworks आ सकता है तो यहां पर इंघ्यन बलाक और आइल संप के बीच की पैकिंग किसकी वनी ओती है कजए काक्ज कार्ग की यह समुजा के पीच की जो पैकिंग बनी होती है यह कार्ग के दोऔर होता है कार्क इंजन बलाक और आयल सम के भी पैकिंग कार्क फैलकोईड और फैलकोप्रीन से बनाए जाता है कार्क अधिक दाप सायन कर सकता है सिकुड़ता और अधिक फैलता भी है फैलका प्रीन जो होता है यह एक सिंथेटिक रबर कमपॉंड है इस पर तेल और ग्रीस का असर नहीं होता है सिलेंडर हेड में कापर एस्वेस्टस पैकिंग का फरियोग करते हैं 127 नमबर को संढे पिष्टब के तल के रण को किस नाम से जानते हैं तो पिष्टन के बाटम को जो रिंग रहता है उससे हम लोग जानते हैं का आल रिंग के नाम से तो यहां पегод का टेल करेक्ट बॉद सरो आप सब 2-0 नंबब के साफ्ट जोडने में गजन पिन है ना तो गजन पिन पिष्टन और कनेक्टिंग राट को जोडने में गजन पिन का परियोग किया जाता है और इसे हम लोग रिसेट पिन भी कहते हैं और यह इस्टील का बना जाता है और इसकी सताय पर केस हारणिंग भी किया जाता है तो गजन पिन का क्या होता है या पिश्टन और कनेक्टिंग राट को जोड़ने का कार गजन पिन करता है एकसाथा नमबर कोशने क्रेंक साप्ट किस जाथ का बनाए जाता है तो जो क्रेंक साप्ट होता है यह आपका फोर्ज इस्टील का बनाए जाता है यहाँ पे आपका डी आंसर करेक्ट हो जाएगा इस पर हिट ट्रीटमेंट भी किया जाता है क्रेंक साप्ट पिष्टन के रे आप आपके क्रेक्ट कहते हैं पिष्णारिंग मुक्ता दो प्रकार के होते हैं कंप्रेशन और आयल रिंग होते हैं पहले कंप्रेशन होती और फिर लुब्रीकेशन रिंग लगी होती है 189 नंबर कोशन है कि इंजन में सिलेंडर लाइनर परयोग होता है इसे सिलेंडर को रिपेरिंग करने के लिए सिलेंडर पर नाकिंग मार्किंग के लिए सिलेंडर को मजबूती देने के लिए सिलेंडर के घिसा को कम करने के लिए तो इंजन में जो सिलेंडर लाइनर परियोग किया जाता है या सिलेंडर को मजबूती देने के लिए सिलेंडर लाइनर का परियोग किया जाता है पिश्टन के चलने से जब लाइनर के अंदर की सता घिज जाती है तो लाइनर को बदल दिया जाता है इसे से पूरा सिलेंडर बेकार नहीं होता है यह लाइनर इस पूसर एलाइ आयरेन के बने होते हैं और यह लाइनर दो प्रकार के होते हैं ड्राइ लाइनर और वेट लाइनर अब एक सो असी नमबर का कोश्चन कि सिलेंडर हेड में नट कसाई करते समय कसावट ना पी जाती है किसके दौरा आपसे ने टार के रिंच में प्रयूक्त टार किसे कसने वाले बैठ्टों की संख्यास से नट के घुमाएं वह चक्रों की संख्यास से बोल्ट के लंबाई से तो С 재ंडर हट में नट कसाई करते समय का साव 붙 ह है कि तार कि राक कर सबसAlwayne तो सलैंडर हैड में नट कसाई करते समय तार कि राक करते हैं का तक रूपर दबाउ हम लोग परियोग करते हैं gust देखे lang साप्ट का जो गतीक का उनुपात होता है, यह होता है आपका अनुपात Online accessible , 8 it sounds पूरा करता है और इतने समय में इंलेट या एक बार खुलता है और बंद होता है और पिस्टन की चार श्टोक में क्रेंक साफ्ट के दो चक्र और क्रेंप साफ्ट के एक चक्र होते हैं एके एकेंजन वालों को चलाना आयल पंप चलाना उप्रोग सभी तो कैम साफ्ट का जो कर होता है वह इंजन वालों को चलाना भी होता है ऐसलिए यहाँ पर डेम्सर करेक्ट हो जाएगा उपरोग सभी तिरासी नमबर कोशन है कि एकजाष्ट मेनिफोल्ड मुखिता किसके बने होते हैं आज सान है आपके सामने कासा का माइल्ड श्टील का कास्ट आरन का स्टेनलेस श्टील का तो जो एकजाष्ट मेनिफोल्ड होता है यह बनाया जाता है स्टेंल्स स्टील का बनाया जाता है और एक्जास्ट मनीफोल्ड गयसों को सलेंडर से बाहर निकालता है यह mute Care processors omcmalr या silencer के Intac inlet pipe में भेजता एआ उसर फिर गयस मक्वलर से मत्फलर यह बाहर निकल जाती हैं यह 184 नंबर कोशघ्शन है कि आटो मोबाइल लगा है उसमें टाइमिंग गीर लगाए जाता है आपका यहां पर नाफ या अंतर अंसर पर लगाए जाता है कैंप साफ्ट के दांते क्रेंग दांतों का दोग४ना होता है अतेन जो रेष्यू का होता है। एक उनुपाती दो के elementos में हता है। एक सोपचासी न necesita हीं हींजन में फिलाक का कहां पर होता और डिधर किया जाता है। आप स्कूल दीक करने के लिए नदिवल को जलाने में बैहतरीन लाना। इंजन के ठंडे होने पर उसके पाड को नुक्सान से बचाना इंजन को जल्दी स्टार्ट करने में मदद करना इंजन में हीटर प्लक का जो परियोग किया जाता है या किया जाता है इंजन को जल्दी स्टार्ट करने में मदद करना इंजिन में हीटर प्लक का परियोग होता है तो 180 का यहां पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा इंजिन इस्टार्ट करते समय स्विच लगाकर हीटर प्लक के अंदर गत इलिमेंट को इलेक्ट्रिक करेंट देकर गरम किया जाता है जिससे कंबस्टिन चेंबर में आई हुए कंप्रिश्ड हावा गरम हो जाती है और जिससे इंजिन इस्टार्ट होने में मदद होता है 186 नंबर कोशिन है कि सिलेंडर हेड किसके बने होते हैं आप तो ने इंजिन वालों को समया नुश्वार चलाने के लिए इंजिन को जनरेटर से जोडने के लिए पिश्टन को आगे पीछे की गति को क्रेंक साफ्ट की घूड़न गति में बदलने के लिए काश टायरन में किसी ज सिलेंडर हेड बने बना जाते हैं यह काश टायरन के बने होते हैं तो यहां पर डि या इंसर करेक्ट हो जाएगा किस लानदय हैं अब 1-87 नंबर का कोस्चन है आटो मोबाइल इंजिन में कनेक्टिंग राट का क्या कार्य होता है आपसन है इंजिन वालबों को समयन उसार चलाना इंजिन को जनरेटर से जोड़ना पिष्टन की आगे पीछे की गति को क्रेंग साफ्ट की घुड़न गति में बदलना उपरोगत सभी तो आटो मोबाइल कनेक्टिंग राट का जो कार्य होता है वह होता है कि पिष्टन के आगे पीछे की गति को क्रेंग साफ्ट की घुड़न गति में बदलना तिया आपके हमारा सी अंसर करेक्ट होगा कि अठासी नंबर कोश्चन है इंजन में इसमाल बेरिंग होती है कैसी होती है आपसान एक बाल बेरिंग एक रोलर बेरिंग एक बुस बेरिंग कालर बेरिंग तो इंजन में जो इसमाल इसमाल बेरिंग होती है वह होता है हमारा एक बुस्ट बीरिंग होता है तो इंजिन में इसमाल इंड बीरिंग में एक बुस्ट बीरिंग का परियोग किया जाता है क्योंकि इसमें जटके साइने की सकती अधिक होती है भाशन है कि इंजिन के वाल कैसे कुलते हैं और आपनेटें के जबनेर के दोड़े के धितर्स के डुवारे की मत अफुम के दिए हैं तथा बंद होते हैं कम सारट पर प्रतएक वालव के लिए कायम लगा होता है यह होता है कि सिलेंडर हेड में घिसकर बनाएग वीसस अनचन जहां से लखिता है तो है कि व्योंकी सीट सिलेंडर हेड्ड में घिसकर बनाएगी बीसे सरचना होती है जहां पर वाल बाइड़ता है जो राष्टे को खोलता और्ड करता है कि यहां नमबर नमबर कोश्चन हीन का सिलेंडर बलाग बना होता है किसका बना होता है आप सब्सक्तुन का काश डरेंडर का काश डरेंडर अनुच करेक्ट हो जाएगा है है कि यहां पहुंग करेक्ट क्रेंग को क्रैंग सब्सक्राइब से जोड़ते हैंजिग सब्सक्राइब के Crank wave से जोड़ा जाता है हुआ आधा 93 कोशन है कि क्रैंक साफ्ट में क्रैंक की पिन को जोड़ने के लिए जिन पूर्जों का उपयोग होता है उन्हें क्या कहा जाता है आप साने कोई विस्षिस्ट नाम नहीं है बेरिंग क्रेंग क्रेंग करेंग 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 में क्रेंग को जोड़ने के लिए जीन पूर्जों का उपयोग किया जाता है उन्हें हम लोग बोलते हैं क्रेंग व होता है वह हमारा 91% होता है और जो में हमारा होता है और हमारा जो कोफिशियन टाफ़ इक्सपेंसेंसन होता है कम और घिसाव प्रतिरोध ही जो अधिक होता है कि नांटीफवाइफ नंबर कोष्चन है किस प्रकार का आयल पंप गीर आन कैमपसाफ्ट के दौरा काम करता है आप तो नहीं रोटर किस्म वीयर किस्म पुलंजर किस्म गीयर किस्म तो जिस प्रकार का आयल पंप गीयर ऑन कैम साफ्ट के दौरा काम करता है वह गीयर किस्म करेता है यहां पर डिया अंसर करेक्ट हो जाएगा गीयर किस्म गीयर किस्म का आयल पंप कैम साफ्ट पर लगे गीयर के दौरा क काम करता है अधिकतर पंप गिएर दौरा चला जाता है क्योंकि गीएर एक पाश्टिव ड्राइव होता है है नान्टी सिक्स नंबर कोश्चन है इंजन वालव किस धात के बने होते हैं आप से ने कास्ट टैरेंड का इस्टेनलेस स्टील का का से का विसेस एलाई इस्टील का तो जो इंजन वालव रहता है यह बनाए जाता है विसेस एलाई इस्टील का बनाए जाता है तो यहां पर हमारे डी आंसर करेक्ट हो जाएगा वाल्व में उत्पन उस्मा से कार्य को अप्रभावित रखने के लिए तो यहां पर हमारा सी अंसर करेक्ट हो जाएगा कि वाल्व के लिए कुछ रिक्त जगा छोड़ दी जाती है जिसे क्लियरेंस कहते हैं क्योंकि वाल्व गरम होता है उसमें कुछ बिस्तार भी होता है यह क्लियरेंस के रूप में छोड़ा जाता है जिससे वाल्व में उत्पन उस्मा के कारण कारे को आप प्रभावित रख सके अंठानवी नंबर कोशन है कि इंजन के पिश्टन के सबसे नीचे वाले भाग का नाम क्या है आप से डाउन पार्ट पिश्टन बाटम पिश्टम इ होता है वह हमारा कहलाता है पिश्टन इसकर्ट तो पिश्टन इसकर्ट कहते हैं पिश्टन के सबसे निचले वाले भाग को पिश्टन के जो उपरी भाग होता है उसे पिश्टन हिट कहा जाता है पिश्टन की उपरी पर रिंग गुरूव पटे होते हैं दो गुरूव के से बीच का जो भाग होता है उससे लोग लैंड कहते हैं अधर साथ देखे जो साथ मर्मत की जरूरत होती है वह इसलिए होता है ताकि कालांतर में या कुछालक हो जाता है साइलेंसर का परियोग अधिक ध्वानी और उधक या ध्वानी नियंत्रक के रूप में करते हैं इसे मफलर के नाम से भी जाना जाता है साइलेंसर को मरम्मत करने की जरूरत होती है क्योंकि कुछ समय पाश्चाती है कमजोर हो जाता है रहें सुरी現在Black हiros ऑफ रहらख पहए क्षका से एंसर क्रेक्ट हो जाए तो कि हैंद रिए दोसों कोशन है से यह उस्टार्ट का इन गएर कि से मेंच होता है बढ़िएर में क्रीक कैंद की एरल गएर से से स्टोंप इसटार्ट ड़िएर जो पेने गिएर होता है यह जिससे मैच करता है वह रहता है क्रेंग के गीएर से यहां पर हमारा भी अंसर करेक्ट हो जागे क्रेंग की गीएर से कि दोस्तों एक नमबर कोश्चन है इंजन सिलेंडर की फिनिसिंग के लिए कौन सा टूल परियोग होता है अपने राउंड फाइल होनिंग इस्टिक लापिंग बार इनमें से कोई नहीं तो इंजन सिलेंडर की फिनिसिंग के लिए जो टूल परियोग किया जाता है वह टूल रहता है होनिंग इस्टिक तो इंजन सिलेंडर बियरिंग बोर पिन हूल आथ की फिनिसिंग के लिए होनिंग तूल का परियोग कि जाता है कि दोस्तों नंबर का कोश्चन है कि टाइप आफ वाल्व अरेंजमेंट्स इन सी आई इंजन तो सी आई इंजन में वाल विवस्था का तरीका कैसा होता है तो सी आई इंजन में जो वाल्व विवस्था का तरीका होता है वह होता है आपका कि आई सीर्स इंजन टी सीर्स इंजन और यह सिर्स इंजन यह सभी होते हैं तो यहां पर दी आंसर करेक्ट हो जाएगा आलाफ एवाब दो सती नंबर कोश्चन है डिटोनेशन इंजन पेट्रोल इंजन टेक्स प्लेस अड़ डाट डाट कंबस्चन प्रासेस तो दहन प्रकिरिया में डाट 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 इस्थित पर पेट्रोल इंजन में अजिस फोटन होता है अप्सन है इंड आफ बिगिनिंग आफ टाइम तो दहन प्रकिरिया में इंड में इस्थित यानिकी आंत में इस्थित पर पेट्रोल इंजन में अधिस फोटन होता है यानि की डेटोनेशन होता है दोसो तीन का यह अंसर करेक्ट हो जाएगा पेट्रोल इंजन की दहन प्रक्राम के अंत में डेटोनेशन या नाकिंग होता है दोसो चार नमबर का कोश्चन है कि आइसी इंजन सिलेंडर बोर आर फिनिश्ड इन बेस्ट वे बाई आइसी इंजन सिलेंडर के बोर के परिस्करण का उत्तम तरीका क्यास ने ग्रांडिं होनिंग छल्म इसपाट फेसिंग दो आइसी इंजन सिलेंडर के ब्राइं का ऊत्तम तरीक होता है वह रहता है हमारा वें प्रेट को careless क्या है तो होनिंग टूल stoэ ना सिमित Πरांट करने ख्रक्री वागने को परिंदर कर स्प्राइब होता है वह 0.01 से 0.02 तक रखा जाता है कि 205 नंबर कोशन है इन इस टाइपकल मीडियम स्पीड फोर इस्टोक साइकिल डिजल इंजन इन दा इनलेट वाल एक प्रतिरूपी मध्यम गति फोर इस्टोक साइकिल डिजल इंजन में इनलेट वाल डडडडड़ तो देखें इसके लिए जो इनलेट वाल वह होता है यह होता है हमारा कि ओपन एट 20 डिगरी बिफोर टाप डेट सेंटर एंड कुलोज एट 35 डिगरी आप्टर दा बाटम डेट सेंटर यानि कि ऊपरी निश्करी किंदर से पूर्व 20 मिनट पर खुलता है एवं निचले निश डिगरी प्रबंद होता है कि दो सच्छा नंबर कोश्चन है विच इच प्रोवाइड़ इन दा फ्योल सिस्टम तू प्रेवेंट दा इसके पाफ प्रेट्रोल वेपर टू एटमास्पियार वाई मंडल में प्रेट्रोल वास्प के पलायन को बचाने के लिए इधन पडाल में कौन से उपलब्द कराया गया है आप सब्सक्राइब कैटलीटिक कनवाइटर पीवीसी थर्मोस्टेट कैनिस्टर तो मंडल में पेट्रोल वास्प के पलायन को बचाने के लिए इधन पडाली में जो उपलब्द कराया जाता है वह रहता है कैनिस्टर रहता है तो यहा होता है यह हमारा काश ट्यारन यह अल्मूनियम एलाय का बना जाता है तो यहां पर हमारे एंसर करेक्ट हो जाएगा काश ट्यारन यह एल्मूनियम एलाय के दोरण ऑगजन नंज्घन नाकिंग अकर से ड्यूट यह एक डियल इंघन किसके कारण होता है तो देखे जो तप लगभग 800 डिगरी सहसे तक पहुंच जाता है चुंकि डिजल कसे और के रट्लण ताप मान के बीच का समय होता है कि वाव दो सब्सक्राइब करनेक्टिंग राट होता है वह किसका बनाए जाता है तो देखे जो चैनेक्टिंग राट का मैठियल होता है वह माटेरियल रहता है आपका हाई ग्रेड एलाइ इस्टील और एलमुनियम तो कनेक्टिंग राट के उच्छ स्राणी के मिस्ट एलाइ इस्टील तथा फोर्ज इस्टील के बनाए जाते हैं कि दोस्व दसक्मबर कोश्चन है फार्श स्टील इंजन दक्रैंक की पिन और डिजाइन एट दे एंगल आफ विच डिगरी एरांड दे अक्सिस सब्रेंग साफ्ट सिक्स वेलन इंजनों के लिए क्रैंक साफ्ट के अच्छ चारों और कितने डिगरी के एंगल पर क्रैंक की कि अभी कलबना की गई है इसके लिए जो किया जाता है वह आपका 120 डिगरी के एंगल पर किया जाता है तो 6 सिलेंडृ इंजन के लिए क्रांग साफट के चार ओर 120 डिगरी के एंगल पर क्रांग पिनों पर की गई है कि आbas 1102 कोशन है in टू इस्टोक इंजहने यंदा piston मूल हो ने उटीज अकर की तो दो इस्टोक इस्टों में जब पिस्टन बाटम आट से टाम सेंटर तक चलता है तो क्या होता है तो देखे जब बाटम जडैट से एटाम घयके सन्ंटर चलता है तब कॉन सी घटना घठ होती है तो कॉंप्रेशन और स्रोड कि घटना होती है और सब्सक्राइब दो होते हैं टर डिभी डिसी से और बीडिश drill के बीच में तो 211 का यहां पर भी आंसर हो जाएगा दो सिर्ग दोस्वर बारे नाबर कॉषिन है कंप्रेशन रेजिओ आफ आइसे इंजनों का संपीड़या अनुपात कितना होता है तो 2 शितने में जो संपीड़या अनुपात होता है मिlege्वाफ संपीड स्टक जyn यह gwांस और का अनुपात यहां पर हमारे यह आंसर करेक्ट हो जाएगा यहां तो यह मिश्टे खोग गया कि चलिए 244 नंबर के कोश्चन पर यहां पर पूछा था काओं आसी इंजन नहीं है यह हमारा आइसी इंजन है यहां पर पूछा था कौन आइसी इंजन नहीं है मार्स्टेश्ट होता है हम लोग मल्टी सीलेंडर इंजन के लिए यूज करते हैं लिए यूज करते हैंοιπόν करने के लिए किया जाता है कि यहां थ हमारे सी अंसर करेक्ट हो जाएगा कि मौर्स ट्रिंडर्य इंजन की इंडिकेटिंग परवर ग्याद करने के लिए मेर्स ट्रेस्ट का परियोग किया जाता है दोस्था नमबर का कोस्चन है इन फोर स्टोक आइसी इंजन क्या सफट इसपीड क्रेंग साफ्ट इस्पीड क्रेंग साफ्ट से कैसा होता है श्यांने लोगुनों आधा किसी भी गुड़िता समान तो फोर इस्टोक इंजन में कैंप साफ्ट वेक कैंप साफ्ट वेक का क्या होता है तो आधा होता है कि तो सत्रे नंबर का कोश्चन है यहां पर कह रहा है कि एक्जास्ट में उच्च कार्बन मोनो अक्साइड के कंटेंट का अर्थ किया है अपना लोग फ्यूल इफिसेंसी टॉक्सिक एक्जास्ट इन कंप्लीट कंबस्चन अलाब्धा एबब तो देखें जो कार्बन मोनो अ अक्साड बनता है कि आपको लोग फ्यूल इफिसेंसी के कारण भी होता है टॉक्सिक जास्ट भी होता है और इनकंप्लीट कंबस्चन भी होता है इसलिए आप डी आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोग सभी अच्पाल 228 अश्जम है पिस्टन हेड और डों शेव किष्टन हेड्ड के लिए गुम्यदआ कर है तो पिस्टन हेड किसके लिए गुम्यदा गार है आपस्टन हेये टो हेलप प्रापर मिख्सिंग आफ एयर फ्यूल मिचिश अरेज़ आफ मैंफ मेन्फह्यूरिंग balancing to increase crank shaft speed तो जो piston head होता है या गुम्मदाकार इसलिए बना जाता है क्यों क्योंकि why you fuel mission को सही तरह मिलाने में मदद करने के लिए piston head को हम लोग गुम्मदाकार या dome ship में बनाते हैं 219 number question है connecting rod off an IC engine है IC engine को संपरक सलाका क्या है है तो IC engine को संपरक सलाका जो होता है यह होता है आई या H section shape का यहां हमारे answer correct हो जाएगा अब बिस नमबर question है इन एन इंजन वाट इस यूजट बिट्विन connecting rod and piston तो कह रहा है एक इंजन में संयोजक दंड तथा piston के बीच कौन सब पिन का उपियोग किया जाता है आपसे नहीं गजन पिन किंग पिन क्रैंक पिन नार्मल पिन तो connecting rod और piston को जोडने के लिए हम लोग जो पिन यूज करते हैं वह पिन रहता है हमारा गजन पिन तो यहां पिन हमारा answer correct हो जाएगा गजन पिन इंजन में connecting rod का बड़ा सिरा crank से तथा छोटा सिरा piston से जुड़ा होता है यह दोनों सिरा पिन से जुड़ा होता है connecting rod तथा piston को जोडने वाली पिन गजन पिन कहलाती है का कैस नंबर कोषण है इन आटव साकिल हीट एडीशन और रिजेक्षं इज एट विच साइकल आट व साइकल में उस में जोड और रिजेक्षण किस पर होता है अपने प्रज्वलम पर ननाफ देज तो अटो साइकिल में जो हीट अडिशन और हीट रिजेक्शन होता है यह होता है हमारा रिजेक्शन पर होता है और हीट अडिशन भी कंस्टेंट वैलूम पर होता है दो इस वाइस नमबर कॉशन है इस कि अडैए कौन यहोकी होता है उसकान करते हैं तो यहां हमारे भी अंतर करेक्ट हो जाएगा पेंने जनुन होना चाहिए ताकिPE नांए किए कं से कम हो यहाई इंजने में का मापन ऐखरन नमबर इंजने में किसाय करते हैं और जो स्यर्फेलड इंजने उसमें नांगें pessimism मापन होता हुए हम लोग सीट नंबर से करते हैं यहां पर इंजन पूछा था तो सीट नंबर अगर यह पर दो देता है यह साइट नंबर करेक्ट हो जाता है कि तेश नमबर कोश्चन है ड़ाट टोटरली स्वारिदा theoretically correct mixture of air and petrol is सद्धान्तिक रूप से why even petrol का सही मिस्रन क्या होता है तो why और petrol का जो सही mixture होता है यह होता है आपका पंदरे ratio 1 की ratio में यहाँ भी हमारा answer correct हो जाएगा जिसे हम लोग carburetor के माध्यम से बनाते हैं 224 नमर का question है नमबर आप working stroke per minute for a four stroke cycle engine और डडडडड़ the speed of the engine in RPM एक चार stroke cycle engine के लिए प्रति मिनट कारकारी श्टोक की संख्यार प्रियम में इंजन की गति कितनी होती है आपसने equal होती है one half होती है twice होती है four time होती है एक चार इस्टोक cycle engine के लिए प्रति मिनट कारकार इस्टोक की जो संख्यार प्रियम में इंजन की गति होती है वह होता है one half यानि की आधा होता है पच्चिस नमर कोशन है कि cylinder head of an ic engine is provided with fins for ic engine के cylinder head को डट डट के लिए fins उपलफ्द किया गया है तो जेकि जो fins उपलफ्द कराय जाता है यह कराय जाता है increasing heat transfer surface area उसमा अस्थाना अंत्रन सत्य को बढ़ाने के लिए fins उपलफ्द किया जाता है ic engine के head को कि यहां पर हमारा answer correct जाएगा कि 226 नमबर का कोशन है multi cylinder engine में निम्नलिखित कारण से निश्चित firing order होता है आप से ने इंजन के रख रखाओ को सरल बनाने के लिए इंजन की खपत को कम करने के लिए इंजन के कमपन को कम करने के लिए इनमें से कोई नहीं तो multi cylinder engine में जो firing order रखा जाता है वह इसलिए रखा जाता है ताकि engine के कमपन को कम किया जा सके तो यहां पर हमारा c answer correct हो जाएगा कमपन कम होने से engine में घासन तथा तूट फूट भी कम होता है 27 नमबर का question है निमनलिखित कारान से crank shaft flywheel से जुड़ा रहता है आपसन है engine में कमपन को कम करते हैं तूट फूट से बचाने के लिए crank shaft में भार को बढ़ाने के लिए crank shaft को संतुरित करने के लिए engine की गति में उत्वार चुड़ाव को कम करने के लिए तो crank dropped flywheel से जो जूड़ा होता है यह होता है engine के वाल्व किस के दवारर नियंत्रित होते हैं हाप सने केम सार्व दौरँ क्रेंग सार्व दौरा राकार oule Mozart दौरँ कनेक्टिंज रहों anuger तो इंजिन के जो वाल वा नेयांत्रत होते हैं याक कैम साफ ड़ा नेयांत्रत हो А है तो यहां हमारा यह आंसर क्रेक्ट हो जाएगा कैम साफ्ट के घूमने से वालों खुलते वाबंद होते हैं कैम साफ्ट पर कई कैम लगे होते हैं पर्टेक स्लेंडर के लिए दो कैम लगे होते हैं हुआ ृट definition है एक इंजन में वेपर लाख किस समबन्धित है तो देखें जो वेपर लाख होता है यह क्या करता है कि सपलाई लाइन में वास्पी कराण के कराण तथा आंसिक रूप से इधन का सप्लाई रोकने के लिए हम लोग वेपर लाग संबंदेद मतलब वेपर लाग का परियोग करते हैं अब तीस नमबर का कोश्चन है इस पार के पलक के लेक्टोड के मद्ध जो अंतराल होता है यह लगभग होता है यहां पर हमारा के लेक्टोड के मद्ध अंतराल यहां लगभग दस्मेलों चाहीं होता है सेंटर एलेक्टोड के बीच में गयप को इस पार के पलग के गयप कहते हैं ग्राउंड इलेक्ट्रोड को मोड़ कर यह गैप को समाई यूजित किया जाता है जिसको हम लोग फिलर गेस से मापते हैं एक तिस नमबर का कोश्चन है एक जेट इंजन में वाई एमाम इधन अनपात का क्रम क्या है आप तो यह जेट इंजन में वाई और इधन जो होता है इसका जो रेशियो होता है वह होता है पंद्र अनपाते 2 का अनपात होता है कब जब आपका जेट इंजन रहता है तब तो जेट इंजन के लिए जो वाई और इधन का अनपात होता है यह पंद्र अनपाते 2 का रखा जाता है याद रखिएगा यहाँ पर पंद्र अनपाते 2 यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा जब आपका jet engine और रहेगा तो उसमें वाई और इधन का उन्पात 15 अनुपाते 2 होता है आधुनिक मोटर गालियों में इधन भरना के लिए निम नमी से किस परडाली का प्रयोग किये जाता है तो देखिए आधनी मोटर गाड़ियों में इधन भनने के लिए हम लोग जो प्रडाली यूज करते हैं यानि कि सिस्टम यूज करते हैं वह हमारा आता है पंप भरा प्रडाली यहां पे डिया आंसर करेप्ट हो जाएगा त्यांतिस नमबर कोशन है वेवल गियर का उप्योगता होता है जब अच कैसी हो आपसों आप प्रतिछेदी हो आसमतली हो आसमांतर हो इनमें से कोई नहीं तो वेवल गियर का उप्योगता होता है जब अच हमारे क्या हो आसमांतर हो तो वेवल गियर को उप्योगता किया जा तथा एक दूसरे से 90 डिग्री परेश्थित गीयर के द्वारा गत्ती पारेश्थित होता है जिसे हम लोग माइटर गीयर कहते हैं 34 नमबर का कोश्चन है कार के निकास से निकलने वाले प्रदूसरों को कम करने के लिए प्रियुक्त विसेस फिल्टर क्या कहलाते हैं तो कार के निकास से निकलने वाले प्रदूसरों को कम करने के लिए जो प्रियुक्त विसेस फिल्टर होता है वह कहलाता है हमारा कि यहां पर हमारा डी अंसर करेक्ट हो जाएगा अब 35 नमबर का कोश्चन है टू स्टोक इंटर्नल कंबस्चन इंजन में दूसरा निचला स्टोक कैसा होता है आपसे पांवर तथा इग्जास्ट सक्सन कंप्रेशन और पांवर तो इंटर्नल कंबस्चन याने कि आंत्रिक कंप्रेशन होता है 36 नमबर कोश्चन है कि रेडिमेंट चेंबर की विवस्था करने का उद्धिस क्या है तो रेडिमेंट चेंबर की विवस्था करने का जब मेन उद्धिस होता है वह होता है कि डीजल से भरी वस्टों को अलग करने के लिए किया जाता है फ्यूल ट्रांसफर पंप चलता है अलग मोटर से, कैम साफ्ट से, कैम साफ्ट से, फ्लाइ विल से तो जो फ्यूल ट्रांसफर पंप होता है यह चलाए जाता है कैम साफ्ट के दौरा तो यहाँ पर इसी अंतर करेक्ट हो जाएगा Люle transfer pump camp shaft से चलता है Terms shaft में लगे cam होते है परते calmằng केलिए एक valve लगा होता है cam की दिवारा ही valve को motion फ्राप्पत किया जाता है जिस से valve खुलता और बंद होता है और ते सम्बर – question है fuel injection pump दिवारा fuel की मातरा को किस प्रकार नियन्तित किया जाता है तो फ्यूल इंजेक्शन पंप दौरा जो फ्यूल की मात्रा को हम लोग नियनत्रित करते हैं वह यह नियनत्रित करते हैं में कंट्रॉल स्लीव द्वारा П्लंजर को घुमा करके तहों पिभी अंसर करेक्ट हो जाएगेktion्ष्वा« does प्लंजर को घुमा करके फ्यूल इंजेक्शन पंप द्वारा फ्यूल की मात्रा को कंट्रोल किया जाता है 39 नमबर कोश्चन है सभी फ्यूल इंजेक्शन पंप द्वारा समान मात्रा में इधन सप्लाई करने के लिए आवस्यक सेटिंग क्या कहलाता है आप समय है pump setting, fuel setting, calibration, injection setting तो सभी fuel injection pump द्वारा समाल मात्तरा में इधन सप्लाइ करने के लिए जो आवस्यक setting होती है वह कहलाता है calibration तो यहांद आप हमारा सी answer correct होगा čालिस नमबर question है किזה Credit Cut Tan इनमें से कोई नहीं लबब इदाब को नियंतिर करने के लिए फ्यूल आयल के दाप को नियंतित करने के लिए तेल के दाप को बढ़ाने के लिए तो आयल प्रेसर जो रिलीफ वालव लगा जाता है यह लब आयल के दाप को नियंतित करने के लिए लगाया जाता है इस पार्क पलक पर कितने वोल्ट का करेंट पहुंचता है तो इस पार्क पलक जो होता है उसमें जो करेंट पहुंचता है जितने वोल्ट का करेंट पहुंचता है वह रहता है हमारा 20,000 वोल्ट का करेंट है इस पार्क पलग पर जो होता याई 20,000 बोल्ट का स्ट पहुंचता है है को और heat range के अनुसर जो यह spark पलग होता है यह दो प्रकार का होता है hot spark पलग और cold spark पलग 242 नंबर question है spark पलग को उच्छ voltage का current मिलता है आप सहने cb point से lead tension coil से ht coil से distributor से spark पलग को जो उच्छ voltage का current मिलता है यह मिलता है आपका distributor से 43 नंबर question है कि battery परियोग होने पर कारी नहीं करता है magneto cb point condenser ht coil तो battery परियोग होने पर जो कारी नहीं करता है बाइर रहता है ht coil अब चलते है next question पर 24 नंबर question है कि ignition प्रडाली में battery का कारी क्या है आप से ने condenser charge करना low tension current देना cb point को खोलना इनमें से कोई नहीं ignition परडाले में battery का जो कारी होता है यह आउता है low tension current देना battery ignition system में दिखाया गया है कि इसमें एक battery, emitter, switch, ignition, coil, condenser, contactor, breaker और है distributor तथा spark पलग या सब होते हैं distributor का कारी क्या होता है आप से low tension current इस पर्क पलग को देना देखे जो distributor का कारी होता है वह होता है कि high tension को wiring आडर से spark पलग को देना 46 नंबर question इस पर्क पलग का मुख्य भाग कौन से है अपसर इंसुलेटर, टर्मिनल, सेंट्रल, इलेक्ट्रोड उप्रोग सभी सही है तो इस पर्क पलग को जो में भाग होता है वह होता है इंसुलेटर भी टर्मिनल भी अपसर रह Today onцен जो कि सेंट्रल, ईलेक्ट्रोड भी तिसलिए यहाँ पर skinny hits अंसर करेक्ट होगा उप्रोग तो सभी सही हैं बाखी स्पर्क पलग को और भी भाग होता है जैसे कि आपको हो गया ग्राउंड, इलेक्ट्रोड, गैस्केट वासर और सीलिंग रिंग, बाकि आपको इंसुलेटर, टर्मिनल और सेंटर इलेक्ट्रोड यह आपको पता ही हो गया है, तो यह सब होते हैं स्पार्क पलग का भाग, इस्पार्क पलग में इंसुलेटर किसका बनाया जाता है, बैकल के अंदर हावा पेट्रोन के मिशन को जलाता है कि अधालिस कोशन है इंजन के सबीं सिलेंडर में मिस्ट फायर होने का क्या कारण है कॡ्यों था है है तो आप तक सामने ल्दी सर्किट के तार ढईधायर होना से भी पॉइंट गया पदिक होना फ्रीक होना इंजन के सबीस अधरों में का कारण होता है वह है वो आपका कि अर्व आप ऑनक łENTE की अ सकता है और वे बिद्च एक अदू बिदुनों कथान Als advocating 139 नुमबर के कोष्ट्टन tussen पर कहें एक डीजलmana में इधन को जो इंजक्षन किया जाता है कैसे पहले करते हैं तो यहां पर ऐसाकौं से आपसंद्थन-णे कर देते ai इस समय piston क्या होता है TDC पर पहुंशने वाला होता है और cylinder के दहन कच्छ का आयतन कम होता है जिससे वायू का pressure और temperature बढ़ जाता है जिससे इधन inject होती ही दहन हो जाता है पर नमबर कोशंन है किसी diesel engine में धान उत्पन होता है इस पार किसे अठोमोट्रेख स्टाटर से समपीडंस से घर्चन से तो डीजल इंचन mi जो दहन होता है वह होता है हमारा समपीडंस से तो यान एक была Kobe करके फिल को केवल वए उसके बाद कमप्रेशन करते हैं फिर उसके बाद एधन इंजेक्ट करते हैं फिर होता है और हमें पांवर प्राप्त होता हैं वेआजमें किसी पॉरज़जंग है इंजेक्षन में में कितने चक्क्र लगता है आपने 412 तो फोर इस्टोक इंजेन एक दिआर इंजेक्षन में के एक साइक्षन में जुर्ण लगाया जाता है वह होता है हमारा तो किसी फोरिश्टोक इंजन के डीजल के एक इंजक्षन में इंजन के एक साइकिल में क्रैंक साफ्ट के दो चक्कर लगते हैं फोरिश्टोक इंजन में एक साइकिल में पिस्टन के चार चक्कर चार इस्टोक होते हैं तो वह कॉंट से चार इस्टोक होते हैं सक्सन इस्टोक कंप्रेशन इस तोर्म इसके बाद आपको working स्टोक इसके बाद ex nécess कोग सो इसयर्पन नमबर कोशन है अन्न बि já विक व veya का यह जब Еще Cares तो यहे शूरियो गियर दोरल मोटर दोरल Kalz पंप भी चलाए जाता है चोवन नमबर का कोश्चन है डिलेवरी वालव की सायता से एक्सियल फ्लो पंप स्टार्ट किया जाता है पूरी तरह खुला रखा जाता है पूरी तरह बंद रखा जाता है पचास परसंट खुला रखा जाता है बंद इस्तिति में रखा जाता है त पूरी तरह बंद रखा जाता है पच्पन नंबर कोशन है निमन में से इंजक्टर का उपयोग होता है डीजल इंजन में पेट्रोल इंजन में डीजल इंजन में ना डीजल इंजन ना पेट्रोल इंजन तो आपको भी पता होगा कि जो इंजक्टर परियोग हम लोग करते हैं या सिर्फ और सिर्फ डीजल इंजन में परियोग करते हैं इसके द्वारा फ्यूल को सिलेंडर के अंदर परविश कराते हैं तथा पेट्रोल इंजन में कार्बूरेटर का परियोग किया जाता है कार्बूरेटर के द्वारा एक एयर और फ्यूल का मिक्चर सिलेंडर के अंदर भेजा जाता है हीट इंजन का मूल रूप से परियोग कहां पर होता है आपसने कोले से बिजली बनाने में किसी भी अन्य उर्जा को यांतरे कुर्जा में बदलने के लिए उसमा उर्जा को यांत्रे कूर्जा में बदलना के लिए किसी उर्जा में बिजली पैदा करने के लिए तो हीट इंजिन का जो मूल रूप से परियोग हम लोग करते हैं वह उसमा उर्जा को यांत्रे कूर्जा में बदलना के लिए परियोग करते हैं यह जनरेटर के द्वारा मेकैनिकल लूर्जा को लेट का लूर्जा में परिवर्थित किया जाता है निमनम से कौन सो इंजेक्टर का कार यह नहीं है तो देखे जो इंजेक्टर का कार यह नहीं रहता है यह आपको बताना है तो छोड़िके गए डीजल को जलाना तो इन्जाटर का काम क्या यह नहीं होता है कि इन्जाटर काम नहीं होता है इंजेक्टर के दवारा सिलेंडर में डीजल को बारिक कणों के रूप में सिलेंडर में प्रविश कराना होता है तथा अथ उच्छे तापमान को सायन करते हुए सिलेंडर के भीतर कारी करना होता है अंठाव नामबर कोश्चन है कि डेजल इंजन के अधिक्तम और नियूंतम गती को ब्यवस्तित रखने के लिए किसका उपयोग किया जाता है आपने रैक का गवर्नर का नौजल का पलंजर का डेजल इंजन के अधिक्तम और नियूंतम गती को ब्यवस्तित रखने के लिए ज नौजल वालो जाम होना नौजल की स्प्रिंग तूटी होना एर लाक होना तो इंजेक्शन प्रेशर अधिक होने का जो मेन कारण होता है वह होता है कि नौजल वालो का जाम होना तिहां पर भी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि इंजेक्शन प्रेशर अधिक होने के कारण नौज करना होता है इंजक्टर पर किया जाने वाला टेस्ट है सभी प्रेसर टेस्ट बीडिए होता है वह प्रेसर टेस्ट बहुत है यहां पर यह आंसर करेक्ट हो जाएगा यह है सभी डीजल इंजन के लिए कंप्रेशन रेशियो कितने के रेंज में हो सकता है तो डीजल इंजन के लिए जो कंप्रेशन रेशियो होता है वह हमारा कितना होता है 16 से 20 होता है जब कि पेट्रोल इंजन के लिए जो कंप्रेशन रेशी होता है वह हमारा 6 से बारे होता है हमारा पेट्रोल इंजन के लिए जब कि डीजल इंजन के लिए 16 से 20 बासर्ट नमबर कोशने ट्रेक्टर में लगाया गया फिल्टर किस प्रकार का होता है आपसे पेपर टाइप आयलबाथ टाइप काटन टाइप वायर में टाइप ट्रेक्टर में लगाया फिल्टर जो होता है हमारा वह होता है पेपर टाइप का तो पेपर टाइप का होता है इंजन के अंतर कर दिजल ही भेज़ा जाना चाहिए डिजल के अंतर कचड़ा जाने से एलिमेंट और पलंजर जल्दी घीज जाता है तो या डिलिवरी वाल्व की सीट खराब हो जाएगी या इंजेक्टर नीडल इस्टिक कर जाएगा तो आप को भी पता होगा कि डिजल इंजन में हवा को चार्ज करते हैं तो इनलिट वाल्व की द्वारा करते हैं तथा आउटलिट वाल्व द्वारा जल जो ही गयसे सिलेंडर से बाहर निकाल ही जाती है चौंसर्श नंबर कोस्टन है यह डिजल इंजेन में इधन प्रजुलित होता है किसके दौबर इस पार के दौबर आनते हैं छेप्ट इधन दौबरा दहन कच्छ दौबरा दहन के लिए सप्लाइ की गई वाव के संपीटन से प्राप्त उस्माद वारा तो यह डिजल इंजे प्राप्त होता है डीजल टैंक में सेडिमेंट चेंबर बना होता है टैंक के साड में टैंक के ऊपर निचले तल पर इन में से कोई नहीं है तो डीजल टैंक में जो सेडिमेंट चेंबर बनाया जाता है यह निचले तल पर बनाया जाता है डेजल फिल्टर किसका बना होता है कागज का महींतार की जाली का नम्दा को उप्रोगत सभी से हैं तो जो डेजल फिल्टर बनाया जाता है वह कागज नम्दा और महींतार की जाली सभी से मिलकर बना जाता है तो यहां पर उप्रोगत सभी करेक्टर अंसर होगा सब्सक्राइब कोशन है कि फिल्टर साफ करने के लिए हावा का दबाव देते समय गंदगी अंदर की तरफ ना जये उसके लिए क्या परियुक करते आप श सब्सक्राइब कोच्छन कि कि छलता है आप से पिस्टन से फ्यू ट्रांसफर पंप जो चलाए जाता है यह चला जाता है को इसना नमिंजयेग्टर का मुख्य काम क्या है कि अपने डिलीजल सप्लाई करू आ डिलेवरी वाल को क्thing नह, उसला काम होता है कि them to को दोस्छा आक half 8 नमबर का कोश्चन है इंजेक्टर में कौन-कौन से टेस्ट किये जाते हैं आप समय है इंजेक्टर-प्रैसर टेस्ट इंजेक्टर-टेस्ट कि नहीं जनल में होते हैं यहाप अब का इंजेक्टर प्रेसर हो जाएगा इंचंटर इस्प्रेय टुश्ट हो जाएगा और आपका तेश्ट लीकेक्ष ठीच भी नियामित रखने के लिए फ्यूल इंजक्शन पंप के साथ क्या परियोग किया जाता है आप ने गवर्णर नाजल पलंजर वाल तो डियोजर इंजन महें अधेक्टमवा कृषट किया जाता है आपें गवर्नर में, कमबस्टन चैमबर में, फ्यूल इंजेक्टों पंप में, सिलंड, स्पिंडल के साथ. तो देखे जो heat plug रहता है इसे हम लोग combustion chamber में fit करते हैं, तो heat plug combustion chamber में fit किया जाता है, indirect injector धी में heat plug का पर्यू किया जाता है, heat plug combustion chamber में ही injector के पास लगाया जाता है, जब इंजन बहुत ठंडा हो जाता है तो बैटरी के करेंट द्वारा स्विच आन करके पलक को गरम किया जाता है जिससे कंबस्चिन चेंबर का तापकरम बढ़ जाता है और उस समय इंजन को क्रेकिंग किया जाता है जिससे कंबस्चिन चेंबर में फ्यूल इस्प्रे होते ही वह जल जाता है और इंजन में तुरंत स्टार्ट हो जाता है चौत्त नम्बर कोश्चन है कि डीजल की अनियमी तो सप्लाई का कारण किया हो सकता है आपसे एयर लाग गंदा फिल्टर टेप्टी रोलर घिसा होना उपरयोगत सभी सही है तो देखिए डीजल की अनियमी सप्ल का निम्लखित कारण हो सकते हैं जैसे कि आपका एयर लाग हो गया गंदा फिल्टर हो गया और आपका रोलर का घिसा होना भी होता है चैतर नम्र कोशन है कि इंजेक्शन प्रेसर अधिक होने का कारण हो सकता है आपका कि नाजल वाल का जाम होंण 6 नमबर question है कि pneumatic governor के साथ inlet manifold में लगी होती है क्या लगी होती है आप से नाजल, plunger, butterfly, spring तो pneumatic governor के साथ inlet manifold में हमारा plunger लगा होता है तो यहाँ पर हمारा वी answer correct हो जाएगा plunger गवर्नर के दोरा engine के fuel को नियंत्रित किया जाता है आपको भी पता होगा सतातर नमबर कोश्चन है कि 6 सिलेंडर में फारिंग आडर का करम क्या होता है तो देखे जो 6 सिलेंडर का फारिंग करम होता है वह होता है हमारा 15 है 36-24 होता है 15 है 36-24 तो यहां पर हमारा यह आंसर करेक्ट हो जाएगा सिलेंडर की संख्य के अनुसर फारिंग आडर होता है इससे इंजन संतुलित चलता है और कमपन भी कम करता है 278 नंबर का question है कि injector पर किया जाने वाला टेस्ट कौन सा होता है तो आपको बता है कि जो injector पर टेस्ट किया जाता है वह आपका spray टेस्ट भी होता है फ्रेशा टेस्ट भी होता है और leak टेस्ट भी होता है तेहां पर हमारे D answer correct हो जाएगा उपरोग सभी इन में से सभी परल होने से injector फेल माना जाता है अई-उन बीटिंग क्या होता है आप सने डीजल में वैठी भारी सुद्धियों को मिला देना खराब डीजल को बाहर निकाल देना में फंशी हवा को बाहर निकाल देना तो देखी जो बीडिंग होता है यह उता है कि डीजल सिस्टम में फ तूल टंकी में से फ्यूल खतम हो जाती है जिसके एकाराण फिर से फ्यूल डालने पर एयर मार्ग में बाधा पहुंचाता है इस हवा को बाहर निकालने के परिक्रिया कोई हम लोग विलेडिंग कहते हैं दोसासी नमबर कोईशन है कि डीजल इंजन में इंजेक्टर किस से चला जाता है अपने गीर द्वारा कनेक्टिंग राट के द्वारा क्रेंग साफ्ट के द्वारा क्रेंग साफ्ट के द्वारा तो जो डीजल इंजन होता है उसमें जो इंजेक्टर लगा होता है उससे हम लो सबसे अच्छ इध्याब होती है किसकी माफ है आप सोरे प्रज्वलन्गुल की थास्ता का पास्पसील्ता का इन में से कोई नहीं को डृण होता न गया मेजर करता है प्रज्वलन्गुल को बताता है तो डी रूप से जलता है इसकी दर एक स्केल से ना पी जाती है जिसे हम लोग सीटन रेटिंग कहते हैं अधिक सीटन नंबर वाला जो डीजल प्रजूलन बिंद रेली काशन अधिग और आपको भी पता होगा यह बहुत-मस ऐसान सा कोशन है जो इंजेक्टर परियोग होता है यह हमारा ठीजलare में परियोग होता है इंजेक्टर के माध्यम से इजल सिलेंडर के अंदर फुहारा करता है फिर रल का धान हो स्ट्रोक इंजन में एक डीजल इंजक्षन में इंजन कितने चक्र लगाता है आपसान एक दो तीन चार तो किसी फोर इस्ट्रोक इंजक्षन में जो इंजन होता है यह हमारा सिर्फ और तुर्फ एक ही चक्र लगाता है एक चक्र पूरा कर लेता है फोर इस्ट्रोक इंजन मे फिर दहन होता है तथा पामर श्टोक और इग्जास्ट शोक में क्रैंकी सफ्ट एक चक्कर लगाता है इस तरह चार श्टोक में क्रैंक चांट नशक लगाता है तो चलते हैं अनृस्ट कोस्टन पे तो दो सो पचासी नम्बर कोश्य है कि diesel engine में diesel का प्रच्छेपन जयाने कि injection पहां से प्रारामब होता है TDC पर BDC पर TDC से पहले ठीक TDC पर BDC के बाद तो देखे जो diesel engine में diesel का जो injection प्रारामब होता है वह टाप dead center से पहले होता है तिहां भी हमारे भी आंसर करेक्ट हो जाएगा प्रियोगात्मा को रूप से डीजल यानि की जो डीजल इंजन होता है उसमें जो डीजल का इंजेक्शन होता हूँ एटा अपडेट सेंटर से पहले सुरू होता है अर्थाथ क्रैंक साफ्ट के टीडीसी के सम्मुख पहुचन और एयर लाग होना तो इंजेक्शन प्रेसर अधिक होने का जो कॉरण हो सकता है यह एयह प्रियाना गया प्रियाना यह दू अभी हमारे अगुघ्ट हो जाएगा लिए individuals कि इंजेक्टर के जांग होने से потребा की होता है आटमेटीक बढ़ जाता है और जो इंजेक्टर होता ह लिए फट जाने से इंजेक्शन प्रेसर भी समाप्त हो जाता है कि 87 नंबर का कोशन है कि डिजल इंजन की अधिक्ता और नियुंतम गती को व्यवस्तित रखने के लिए निमनमी से खिसको उप्योग किया जाता है रैकिंग वाल नाजल गियर है तो डीजल इंजन के अधिकता और नियुन्तम गति को विवस्थित रखने के लिए हम लोग जिसको उपयोग करते हैं वह हमारा गीयर होता है तो डीजल इंजन के अधिकतम और नियुन्तम गति को विवस्थित रखने के लिए गीयर को उपयोग किया जाते हैं तथा गवर्नार का परियोग हम लोग इंजन क इस गत्ति को बढ़ाने तथा घटाने के करते हैं 28 into क्याशन है कि नेम्ल में से कौन से इंजेक्टर का कारिय नहीं है है तो आपको बताने इंजेक्टर क्षार कारिय कों सवकते हैं तो देखिर पहलेला रहे कि इंजेक्टर का कारिय होता है यह बिल्कुल सही है दूसरा काहरा है कि उच्छ दाप पर गैस से भरे सिलेंडर में प्रवेस करने के लिए डीजल को बात देखाने यह बिल्कुल सही है कि उच्छ दाप पर गैस से भरे सिलेंडर में प्रवेस करने के लिए डीजल को बात देखाने के लिए तीसरा है यहां पर सिलेंडर में नन् लोग देना यह बिल्कुल गलत है और चौब था क्या कर रहा है कि अत्ति उच्छ ताप को सहन करते हुए स्लेंडर के भीतर काम करना यह बिल्कुल सही है तो कह रहें इंजेक्टर का कार नहीं है तो यहां पर 88 का सी अंसर करेक्ट हो जाएगा qc9 25 कई कि डीजयल एंजेर में प्रज्जोलन कोंषा कि से किया जाता है इसपार किसी आपडोमेंटिक स्टार्ट से संपिदordinate से फिर्मेंच नहीं तो प्रजोलन उत्पन्न किया जाता है वह संपीडन के द्वारा किया जाता है डीजल इंजन में कंप्रेस करके क्या होता है इस पार्किंग की जाती है जोलन उत्पन्न किया जाता है यहां पर हमारे सी आंसर करेक्ट हो जाएगा क्योंकि इसमें हवा को संपीडित करते हैं जिससे हवा कताफ़मान अधिक बढ़ जाता है और सिलेंडर में डीज़ल के परवेश से ही स्वतव जल जाता है नबे नमबर कोशन है कि डीजल इंजन में डीजल के प्रजुलन के लिए आवस्यकताब की प्राप्ति किस्से होती है आप से ने स्पार्क पलक के द्वारा सिलेंडर पिश्टन में घर्षान के द्वारा तेजी से गैसों को संपीडित करके विद्धुथ हेटर के गरम इलिमेंट के द्वारा तो डीजल इंजन में डीजल के प्रजोलन के लिए जो आवस्यक्ताप की प्राप्ति होती है वह अंदर की और अंदर से बाहर की और तो जो पांवर इस्टोक रहता है तो पांवर इस्टोक में जो पिश्टन चलता है वह हमारा अंदर से बाहर की और चलता है या इसी को हम लोग इनर डेट सेंटर से आउटर डेट सेंटर की और चलता है यह हम कह सकते हैं तो यहां पर हमा ऑफ 108 birds் cuántаешь ने कि डीजैल इंजनों के संम्भन हमकौं सा कथन सही है आपको बताना है तो देखिए डीजजैल इंजनों के बारेमें जो कथन सही है आपको बताना क्या रहा है कि कनेक्टिंग राड और पिश्टन और क्रेंक साफ्ट को जोड़ता है जो कनेक्टिंग राड होता है या पिश्टन और क्रेंक साफ्ट को जोड़ता है और कनेक्टिंग राड का इसमाल इंड सीरा पिश्टन फिन से जूड़ता है और बड़ा सीरा जोड़ता है जो बड़ा सिरा बीग इंड रहता है वो एक क्रेंक पिंस से चुड़ता है और पिष्टान के पच्छाग रिगती को क्रेंक साफ्ट के सर्कुलर मोशन में बदलना कनेक्टिंग राट के कारिय होता है क्रेंवे नंबर कोश्न है एक डिजल इंड में इधन को इंजिक्ट कैसे किया जाता व् Key fol demás के पाद कंप्रेशन इसनक्ट के अंत में कंप्रेशन इस चूब के अंत से पहले कंप्रेशन क का नज किया जाता हैPe इंप्रेशन इस्टोक के अंत से पहले करते हैं तिहां पिसी आंसर करेक्ट हो जाएगा चौरानवे नंबर कोश्चन है यह किसी स्पार्क पलग में जोलन नहीं होता है तो इसका संभावित करण क्या हो सकता है आपने क्रेंग के हुआ पोर्सिलेन इस्पार्क पलग की टिप चाहिसन पर करण का जम्म होना और विश्का संभावित कारण हो सकते हैं कि इस पर पिंपर का पनलग का फटावण। टाथा ग्राउंड इलेक्टोड के बीच का जो गयाप होता है वैसा ही ना होने से भी ऐसा हो सकता है और अगर आपका करेंट के लिए करने से इस पारक ही पैदा नहीं होते तो भी ऐसा हो सकता है कि 95 seen ever को सिन मोटर गाले में इस अमस्please पलग कभ जी उस्पार करता है आप These乾के पांदने कंभाद के अंत्य में फांवर आउगात के अंत्य में इकजास्ट आउगात के आंप चूशन आउगात के पहले में तो मोटर काले में जीज़े सिपार के पलग जो इसपार करता है यहि में करता है यहाँ पर तरह होगा रिएव सहे प्रकार से फबार मिध के लिए समय समय पर आपको साब करते रहना चाहिए और तो पर बनाका जुगाय पुट debates यह दसमलोग चार एममित से आपका एक एमिंग तक होता है जो गाव होता है आपका चानवे नंबर कोशन है निम नमें से कौन से परक्रिया चिंगारी प्रजुलन याने की स्पार की गिनिशन है आप से एक जाष्ट कंप्रेशन सक्षन पामर तो जो चिंगारी प्रजुलन इस पार का है यह होता है हमारा पावर में तो पेट्रोल इंजन को यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तो 97 नंबर कोश्चन है इस्पार के पलग के इलेक्टोर किमद धिक्षा जो अंतराल होता है या कितना होता है तो देखें जो इस पलग के अंदर जो रहता है अंतराल वह हमारा होता है 10.4 mm से एक में हम आपको बताये थे तो यहां पर ऐसा आपसे दिख रहें 10.4 mm तक तो यहीं आपकर करेक्ट आंसर हो जाएगा यहां पर क्या होता है देखिए इसपार प्लक से इलेक्ट्रिक इसपार्क उत्पन होता है जो कि सिलेंडर के अंदर हवा है और इसका मान जो होता है यह 10.3 से आपका 10.7 mm तक के बीच में रखा जाता है तो याद रखिए कि 10.3 से 10.7 के बीच का यहम्यम का गैप रखा जाता है और इस गैप को मापने के लिए हम लोग फिलर गेज का परियूब करते हैं 10.3 से 10.7 आप लोग याद रखिएगा को सरश बंञ तक कि दौरिंघ्म यह फांण वी नमब्र कोश्ण है कि लाएन इंजिन में चार बेलन का प्रेजुल्ण क्या है यानि है यानि कि पॉर सिलंडर इंजिन होते हenne है इसा फारेंग आडर किया होता है त Vale किया हुगा आपको भी पता होगा कि वान प्रियाद पे टू यहाँ प्रे करेक्ट ऑम vendors के जाए राद सभड़ आप इन ब्र नमबर कौशन है कि प्ट्रोल का जोण गुड़ांग कर किसा दोड़ा व्यक्ट किया जाता है आप सने आक्टेन नमबर से, सीटन नमबर से हों उसमी आधन से कोई नहीं, जो पैट्रोल का ज्वलन होता है Pharisee हम लोग व्यक्त करते हैं, आक्टेन नमबर से पैट्रोल का आक्टेन नमबर और ॣिजल का सीटन नमबर होता है, याद रखिएगा तो यह बहुत आसान सा कोशन है कि डीजल इधन का जो सीटन नंबर होता है यह क्या बताता है कि इधन के जलने की सरलता को बताता है तो यहां अगर आपको डीजल इधन की गुलवत्ता को मातरक करते हैं वह मातरक हमारा रहता है कि अगर पैट्रोल की गुलवत्ता की बात करता तो आग्ट नंबर हो जाता 302 नमबर कोश्चन है यद एक डिजल इंजन में पेट्रोल प्रयोग किया जाएगा तो क्या होगा तो देखें अगर डिजल इंजन में अगर हम लोग पेट्रोल यूज करेंगे तो वह क्या करेगा कि नहीं चलेगा तो यद एक diesel engine में अगर हम लोग petrol डाल देंगे तो वह नहीं चलेगा 303 नमबर question है कि fuel injection pump द्वारा fuel की मात्रा किस प्रकार नियंत्रित होती है तो देखें fuel injection pump द्वारा जो fuel की मात्रा नियंत्रित होती है यह नियंत्रित होता है control sleeve द्वारा plunger को घुमा करके नियंत्रित किया जाता है 304 नमबर question है सभी fuel injection pump द्वारा समान मात्रा में इधन सप्लाई करने के लिए आवस्यक setting कहलाती है pump setting, fuel setting, calibration, injection setting सबी फूल इंज्ञेक्शन पंपो द्वारा समान मात्रा में इधन सप्लाई करने के लिए जो आवस्यक सेटिंग होती है यह हमारा कहलाता है ले के के लिबिरेशन तो डीजल इंजन में सभी फ्यूल इंजेक्शन पंप द्वारा फ्यूल की मातर समा रूप से सही समय पर सही सिलेंडर में भीजने के लिए जो सेटिंग की जाती है और इसी सेटिंग को हम लोग कैलिबरेशन सेटिंग कहते हैं 305 नमबर कोशन है थिजलेंडर टूस्टोम कंजन में फारिंग आड़ल क्या है gaur 8 th छोप इसका जो फारिंग आड़ल होता हैं सा nobody 30 होता है तो यहां पर हमारा एं सर्कर्ड़ गया तो देखी हिं आपे की बात कर रहा है तो टए श्टोप की बात कर कर सकते थे लेकिन यहाँ पर टूइश्टोक इंजन की बात कर रहा है तो यहाँ पर हम लोग वन टू थिरी यहाँ पर जो और भी यह लिपी में 2010 में आया हुआ कोशन था तो उसमें क्या हुआ था कि यह सिर्फ यह आप संको सही मान था तो हम आपको यहाँ पर कहाएंगे कि अगर टूइश्टोक इंजन की बात करेगा और वह कहेंगा कि थिरी सिलेंडर का फारिंग अडर क्या होगा तो वहां पर आपको 123 टिक करके आना है चलते है नेस्ट कोशिंट पर 306 नंबज क्या होता है कि यूट को अपने अस्थान पर नबाये रखने के लिए प्रियुक्त इस्प्रिंग को रोके सहएं प्रियुक्त उपाठ होता हिए अब चलते हैं हम लोग निश्ट कोश्चन पे 307 नंबर के कोश्चन पे 307 नंबर का कोश्चन है कि फ्यूड ट्रांसफर पंप कैसे चलता है आप सोने कनेक्टिंग राड से क्रेंक साफ्ट से कैम साफ्ट से फ्लाइविल से तो जो फ्यूड ट्रांसफर पंप चलता है या चल लेने और बंद होने को हम लोग क्या कहते हैं आप समय समय पर जब जरूरत होगी समय से खुलेगा और समय से बंद होता है यानि कि या वालव टाइमिंग द्वारा ही या समभव हो पाता है तीन सो नौ नंबर का कोश्चन है या में द्वारिंग या जिए अइनद आइसी इंजन डिपंड़ अपान एक इंजन में जो फाइरिंग करम होता है या किस पर निरभर करता है आक उन्हें बेलनों की व्यवस्ता पर क्रेंग साफ्ट की अविकल्पना पर बेलनों की संख्या पर उपरोगत सभी पर तो इंजन में फाइरिंग करम जो होता है यह हमारा निर्भर करता है कि बेलनों की संख्या पर बेलनों की अवस्था पर भी निर्भर करता है क्रेंक साफ्ट की अभिकलपना यानि की डिजाइन पर भी निर्भर करता है और बेलनों की संख्या पर भी निर्भर करता है इसलिए यहां पर डी-Answer correct हो जाएगा अलग देज, 310 नमबर question है, इन एन आजए इंज इंजेन, size of an inlet valve is, that, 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 compare to exhaust valve, आज़ इंजेन में inlet valve के size, outlet valve के size से क्या होता है, आपसने smaller, bigger, identical, none of the above, तो आज़ इन्जेन में inlet valve के size, outlet valve के size से क्या होता है, यह बढ़ा होता है यहां पर भी अंसर को जाएगा बढ़ा ना नॉमबर फारिंग किसा र्डशन वाइन-अर अपटे और में इंज armpra क्या होता है तो एल राज़ान इंजनका प्रिंग करम होता है कितना होते हमारा है सब्सक्राइब 1536 24 यहीं होता है तो यहां पर हमारा ऐसा काउंस आपसन दिख रहा है 1536 24 आपसन नंबर ए है 312 नंबर का इस इज़न िन自जिण को किसके दवारा प्रजूलित किया जाता है आत्तली इसपर्क पर्लग के द्वारा लुबिर्केशन के द्वारा ही टर रिजहल्टिंग फ्राम कंप्रेसिंग इयर के द्वारा हीटर पुला द्वारा तो एक डीजल इंजन में जो हम लोग इधन का प्रजुलन करते हैं वह हम लोग करते हैं कि संपीडित वाव इससे वास्प परीडाम को दहन द्वारा प्रदत्त होता है याने कि हीट रिजल्टिंग फ्रम कंप्रेसिंग एर कि 313 नंबर का कोश्चन है लेफ इस्प्रिंग का निर्माण निम्निमेस से होता है किसके द्वारा इस पात की च्छन द्वारा इस पात की पट्टी द्वार इस पात की फोर्जिंग द्वारा तो देखें लेफ इस्प्रिंग का जो निर्माण किया जाता है यह इस पात की strip याने की पट्टी द्वरा किया जाता है लेफ स्प्रिंग में इस्टील प्लेट की बने हुई कई लेफ होती है इनकी लंबाई उत्रोत्र बढ़ती जाती है यह केंदर पर एक बोल्ट से कसी होती है दोनों तरफ भी क्लैम्प से कसी होती है सबसे बड़े से कहते हैं है को अर्टष मम्मर कोस्चन है तो सु democracy और क्यू 것을 कर एक mark कि तूलना के संदर में नहीं क Gla nasty शुश्च कउन सकतन गलत है आपको बताना है आप तुर अले इसपरिंग भारी होती है को यह उस्परिंग कम अस्थान गिरती है क्या स्परिंग कर अधिक कठीन है लेफ इस्प्रिंग महांगा होता है तो लेफ इस्प्रिंग की तूलना के संदर में जो कथन गलत है वह आया कि लेफ इस्प्रिंग महांगा होता है तो यही आपका गलत आंसर है तो कह रहा कथन गलत है तो यह आपका गलत कथन है तो देखें जो लेफ इस्प्रिंग कोयल स्प्रिंग की तूलना में सस्ता होता है लेफ स्प्रिंग भारी होता और लेफ स्प्रिंग इस्टिल प्लेट की बनी होती है तीन सो पंद्रे नंबर कोशन है किसी वाहन में रोड इस्प्रिंग के जम पर रियक्शन नामक दोस्त को निम नमिसे किसके परियोग से दूर किया जाता है आप सोने साक अब जारबर दोरा कोयल स्प्रिंग दोरा सस्पंसन दोरा सेकल पिन दोरा तो किसी वाहन में रोड इस् से दूर करते हैं कि 361 Surprise Ren Bनी होती है कि आप सेने काय आरे ब्रोंच की स्टिञ की टेन की यह बनाय जातंग 성 day से आंथर क्रेक्ट हो जाएगा लेप स्टियल की बने होती है लेप स्टियल के मोटर गाडियों में fit किया जाता है यह आपका काई प्रकार के खोता है जैसे सेमी elliptical spring हो गया quarter elliptical spring हो गया ठ्री quarter elliptical spring हो गया ट्रांसवर्स spring हो गया और full elliptical spring हो गया 317 नमबर का question है leaf spring तथा chassis frame को किसे से जोड़ा जाता है अगया वाली आई ब्रैकेट में पीवेट पिन के साथ फिक्स होता है जबकि दूसरा पीछे वाली सेकल के साथ जूड़ी हुई है और जब गाड़ी का भार पड़ता है तो इस्प्रिंग के फ्लेट होने के करण इसकी लंबाई बढ़ जाती है चाहे या भार उपर से चैसेस पर डाला जाए या जंप लगाने से एक्सेस उठ जाए हर इस सिति में स्प्रिंग लेट की लंबाई बढ़ जाती है इस बढ़े हुई लंबाई के जगह देने के लिए साइकल जिसे जूला भी कहते हैं स्प्रिंग पर भार पड़ने से पीछे परव्योग किये जाते हैं यह यह इसका फॉप्त है प्रेट करेखर बाइसे में संब्सक्रां अब भी आंसर जाएगा आज गाड़ी उसका मुख मुंख परचलन हैं सब्सक्राइब करते हैं चाहिए को सब्सक्राइब अब जाता है जब गारिक जटका लगता है तो यह साकर दोनों कार्य करता है जटकों को सायना तथा कुछ भार को भी वहन करना कि 319 नमबर कोशन है कि लीफ इस्प्रिंग भार पढ़ते पढ़ते लगवक सीधे होते हैं तब पुन्हें आकर किस प्रकार से देते हैं आत्तों है गर्म करके गुलाई में फीट कर वाइस में बात कर मोणने से डाई प्रेस द्वारा तो देखें लीफ इस्प्रिंग भार प 120 नमबर कोशन है इनदिपेंडेंडेंट इसस्प्रिंग सब्स one में इस्प्रीण पतिएं परियोग की जाती है कि इनमें से कोई नहीं Tudo इन्डिपेंडेंड्यस का पाइए के उठने पर दूसरे पाइए पर कोई भी असर नहीं पड़ता है और बाड़ी पर forgotten पर रहती है इंडिपेंडेंड़न्ट सपन्सन सिस्टम कई प्रकार के होते हैं जैसे आप पो वरेटिकल सलाइड भी डिवाइडड एक्सल भी थी स्वीगिंग हार में भी और पैरलल लिंक भी थी हो गया आज कल इंडिपेंडेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में क्वाइल स्प्रिंग का ही परियोग होता है तो 320 का यहां पर डी आंसर करेक्ट होगा एक्काइस नंबर का कोशन है कि क्वाइल स्प्रिंग किस दाथ को बना होता है आपस में घर्थन नहीं होता इसलिए क्वाइल में ताकतवर साक अबजरबर लगवाने अब भास्यक होते हैं 322 कोशन है कि क्वाइल स्प्रिंग के लिए नंखित में से कौन से कथम सब्सक्राइब होते हैं यह लिए परियान करेक्ट होता है तो यहां पर हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा सभी सही हैं 323 नंबर कोशन है कि independent front suspension के लाब क्या है तो independent front suspension के लाब क्या है कि engine के लिए इसमें काफी अस्थान रहते बिल्कुल सही है भार भी अलका होता है steering जो metric को सही बनाया रखता ये भी सही है यहां पर हमारा d answer correct हो जाए इनमें सभी सही है और इंडिपेंडेंडेंड सस्पेंशन होते हैं काई प्रकार का होता है जैसे आपको vertical slide method हो गया divided axle method हो गया swinging army method हो गया parallel link method हो गया यह कि 324 नबर का कोश्चन है ड्रेक्टर के पिछले पाजयों में परियोग होता है आपे दो मूचे नीचे अस्थानोंग पर चलने से इस्प्रिंग के टूटने का डर रहत है इसलिए में टीन परियोगन नहीं arada जाता है 375 कॉश्चन हैके लेव स्फिर्ञ और कोये इच्परिंग के तुल्ण के संदर में 돼요 अधर Aa तो, when use यथे है वह यहाखा राख रख़ा अधिक कठीन है यह आपका गलत कfreंद था 326 नमेर का कॉश्चन है किकी वाहन में जिसके द्वारों दूख कहते हैं मैं यह कोश्चन पहले भी हो चुका 27 नमेर का कॉश्चन है कि लिए स्परीं का निर्माण किससे होता है आपन इस वाहन के तार द्वारः इस पात पात की पट्टी द्वारा इनमें कोई नहीं तो जो लेफष गृ strength का निर्मार कीया जाता है वह आपका इस पात की stir-trip कि पट्टी द्वारा किया जाता है यह भी Question पहले भी हो चुका है 328. question है इचालकों पर इस टाक ब्रिज डायम पर लगाया जाता है अपस्वन फ़ेंग तर्ड़ सेर्चा हो सके कमपोनों को रोका जार सके रोट क्रासिंग पर लाइन की डेगवाल हो सके इन में से कोई नहीं तो चल्सकों पर इस फर्ण प्रिएंपर इसव को रोका जा सके व्दिक जल्ड एक बढ़न करेंगर करना कंपों को पैदा करना तो वासर का जो कारी होता है यह होता है कि बीरिंग छेत्र से देना तो वासर का कारी बीरिंग छेत्र से समय करता है और टथा तो वोल्ट को सोता है खुलता नहीं है और कि jo mandatesल लगाया जाता है आप सेने नीछे की ओर सक्षल कुलिंग की ओर लेविल इस्तिती में इनमें से कुई नहीं तो ड्राइक कुल लगाया जाता है यहलागा जाता है सक्षहर या फ्रवार के लिए सक्षह को बाद छेया ते लिए तो इस्प्रिंग वासर का जो परियोग किया जाता है यह कंपन के निवारान के लिए परियोग किया जाता है यह डिस्क के आकार की तरह होती है इसका परियोग ढखकनों की सही स्थिति में रखने के लिए किया जाता है और इसे माइल डिश्टील का बनाया जाता है 332 नमबर का कोशन है पेट्रोल इंजन में कार्बूरेटर डट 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 परास में वाई वीधान अनुपात की अपूरती करता है तो पेट्रोल इंजन में जो कार्बूरेटर रहता है वाई कार्बूरेटर ना अनुपात एक से 16 अनुपात एक के अनुपात में परास में वा तो अंते दान इंजन में जो उपकरण हवा और पेट्रोल यानि की गैस को मिलाता है वह रहता है कार्बूरेटर यहाँ पर एंसर करेक्ट हो जाएगा कार्बूरेटर 334 नमबर का कोशन है वाई फिल्टर क्यों परियोग होता है आप तो नहीं वाई मंडल की हवा स्वच कर इंजन में भेजने के लिए इंजन की हवा स्वच करने के लिए इन सभी में वाई मंडल की हवा स्वच करने के लिए तो वाई फिल्टर जो परियोग किया जाता है यह किया जाता है वाई मंडल की हवा स्वचकर इंजन में भेजने के लिए किया जाता है क्योंकि वाई मंडल से धूल मिट्टी केकन जाने से सिलेंडर तथा पिष्टन को छटी पहुंचती है 335 कोशन है कि फ्लोट चेंबर के अधार पर कर्बूरेटर कितने प्रकार का होता है आपसान है 3, 4, 5, 2 तो फ्लोट चेंबर के अधार पर कर्बूरेटर जो होता है यह हमारा दो प्रकार का होता है Float Chamber के आधार पर Unbalanced Carburetor तथा Balanced Carburetor होता है Float System में Float Chamber तथा Float तथा Needle वालू का Arrangement होता है 336 नमबर Question है, Carburetor का परियोग होता है तो Carburetor का परियोग किसलिए होता है आपने पेट्रोल को महिन कड़ों में विभाजित करके हवा में मिलाकर गैस रूप में बदलने के लिए हवा और पेट्रोल का उचित अनुपात में मिस्रण बनाना C, A और B दोनों DNA से कोई नहीं तो देखे जो Carburetor का परियोग किया जाता है यह किया जाता है कि पेट्रोल के महिन कड़ों में विभाजित करके हवा में मिलाकर गैस को रूप में बदलना भी होता है और हवा और पेट्रोल को उचित रेशियों में मिस्रण करना भी होता है यहां पर हमारे सी अंसर करेक्ट हो जाएगा कि यह और भी दोनों कथन सही है 337 नमबर कोश्चन है कि कार्बूरेटर को क्यों लगाए जाता है आप सोने फ्यूल टैंक में फ्यूल पंप में इनलेट मैनिफोल्ड के उपर इंजेक्टर के साथ है तो देखिए जो कार्बूरेटर होता है इसको हम लोग लगाते हैं इनलेट मैनिफोल्ड के उपर लगाते हैं कार्बूरेटर एक ऐसा यंत्र है जो कि पेट्रोल को फ्यूल पंप से लिक्विड फार्म में लेकर हवा के साथ वास्प्रेक्रित करके ठीक मातर में मिला कर इंज्यन में इंटेक्ष्ट्रोक के अंदर सिलेंडर में भेजता है इस हावा और पेट्रोल के मिंस्तरन जिनको हम चार्ड कहते हैं कार्बूरेटर का मुख्यकार क्या होता है आतोंने फ्लोट चैंबर चोक वाल थ्राटल वर उपरोग सभी सही है तो कार्बूरेटर को जो मुख्य भाग होता है वह क्या होता है कि फ्लोट चैंबर भी होता है चोक वाल भी होता है थ्राटल वाल भी होता है तो इसने आप डी कर्वुरेक्ट हो जैएक पुप्रोभ सभी सही हैं Carburettor कि कई भाग होते हैं जैसे कि आपका प्रोट चेमबर हो गया okay putting二 हो गया थ्रोटलव मोल्व हो गया वे कु proudly हो गया चोक वज़ नौजल हो गया नीडल değild हो गया यह सब cârbhrr ce s technicky 349 नमबर कोश्चन है कि करbh54 में में लिट किस्में खुलता है तो देखे जो में जैट किदर में कऱपूरितर में हमारी रहता दो यह परह मारे करेक्ट हो जाएक आपकतो नमबर सी कर्भूरेटर में जड़ियर में करमोन में क्विलता है कर Kenneth लेटर में एयर हारने से ही हावा की मात्रा निर्भर करती है एयर हारने के बीच में वेंचूरी होता है चोक वाले कहां लगा होता है अपना फ्लोट चंबर के ऊपर एयर हारने के ऊपर थ्रोटल वाल में मेंजट के ऊपर तो जो चोक वाले रहता है यह एयर हारने के ऊपर haveacı define 141 reduction in character को सबूरेटर में अलग-अलग हवा तथा पेटरोल के कई अलग Central मार्ग बनाए जाते हैं विए क्या कहलाते हैं आप से में जल्टूरी कर्बूरेटर से कोई न ही तो कर्बूरेटर में अलग-अलग हावा घंधर के कई मार्ग बना जाते हैं इससे कर सकुवा जाएगा कर्बूरेटर कोया थे कुर्ण है UK कि ठंडे इंजेल को अधिक पेट्रॉЛ के अवसेकता होने पर किस प्रकार की सर्काइट का परियोग करते हैं आप सेज़ोग आइस्पीड फूल पार लो इसपीड इनमें से कोई नहीं तो थंडे इंजन को अधिक पेट्रोल कि आउसकता होने पर जिस प्रकार के सर्कीट का परियोग करते हैं वह सर्कीट रहता है चोक चोक वाल्व पर्योक करने पर हवा कम हो जाता है और पेट्रोल की मात्रा बढ़ जाती है 343. क्या होगा जब Marion start होने के बाद भी चोक वाल्व बंद नाकिया जाए आपने इंजन गरम हो जाएगा इंजन बंद हो जाएगा पेट्रोल ज्यादा खर्च होगा चोकवालव खराब हो जाएगा तो देखे क्या होगा जब इंजन इस्टार्ट होने के बाद भी चोकवालव बंद ना किया जाए तो होता क्या है कि पेट्रोल ज्यादा खर्च होता रच्त होता है अगर हम लोग ना करें तो 3245 का काम क्या होता है तो मेन काम में यही होता है कि हवा जाने का मार्ग संकिरन करना तो एक संक्यून अस्थान यानिकी नैरोइस्पेस होता है जिसमें से होकर हवा गुजरती है वेंचुरी में ही फ्लोट चेम्बर से संबंधित नादिर खुलता है चुकि हवा की एक सी मात्रा एयर हन के परतेक बाग से गुजरती है कि 345 नमर को सब्सक्राइब करते हैं आप पेट्रोल में हवा में यह और भी दोनों में इनमें से कोई नहीं तो जो चोक वाल में हम लोग जो नियांत्रित करते हैं वह हवा को नियांत्रित करते हैं तो चोक वाल फ्यूल में हवा को नियांत्रित करते हैं चोक सिस्टम में आवसेक्ता पड़ती है इसमें चोक वाल भी बंद कर देते हैं जिससे कम हवा गुजरती और मिक्चर रिच हो जाता है अग एयर क्लीनर लगा होता है किसके साथ तो एर किलीनर जो लगा रहता है यह लगाया जाता है आपका एयर हारन पर लगा होता है जिसYour के मानध तानल कोशन है कि नमदभल्टल भाग कौन से अपका कर्बूरेटर कपका कर्बूरेटर क्या में बनाता है तीसरा है कि यह इंजन की सभी परिष्थितियों जैसे स्पीड ता पित्याद में हवा पेट्रोल का मिश्रण आवासकता नुसर उससे सप्लाई करता है 349 नमर कोश्चन है कि कार्बूरेटर का स्थान निमन में से कहा होता है आप साना यह फ्यूल फिल्टर के ऊपन लगा होता है यह इनलेट मैनिफोल्ड के नीचे लगा होता है यह फ्यूल फिल्टर तथा इनलेट मैनिफोल्ड के बीच में लगा होता है इन में से कोई नहीं त फ्लोट चेंबर के अरेंजमेंट के अनुसर कार्बूरेटरों का निमने लिखी तो बरगी करण है आप सने इसेंट्रिक तथा कंसेंट्रिक डाउंड्राफ्ट तथा साइड्राफ्ट सिंगल तथा डबल अनबैलेंस और बैलेंस तो फ्लोट चेंबर के अरेंजमेंट के फ्लोट उपर उठने के काड़ नीडल बंद हो जाता है और फिर पेट्रोल इसमें नहीं सकता है कि 350 नमबर कोशेपी क क्या लगा होता है तो आधनी नमबर को अधेक। क्या लगा होता है। आधनी कार्बूरेटर नमद में क्या लगा होता है। यह स्पुलंड नमडर कोशेट़ं ह। THE對不對 parts कि आते कि峰ह जो decide को आप इंडेक्शन हैं इन में से कोई नहीं तो मैंस स्वंस से होने वाली पर सानियों के लिए कार्पूरेटर में हम लोग को ओंडे expects लगाते हैं तो यहांपर हमारा वी आंसर प्र्यक्ट हो जाएगा है याacio म्त पेट्रोल कार्ग क्या होता है तो देखें जो इन्लेट मेनिफोल्ड रहता है इसका कारे होता है कि यह हवा और एजयन के मिश्ष्णों को कार्बूरेटर से सिलेंडर में भेजता है यह इन्लेट मेनिफोल्ड का कार होता है कि सिंगल सिलेंडर इंजन में या छोटा सा ही पाइप होता है जिसके दोनों और दोनों सिरे एक से होते हैं कि एक्जाष्ट सिस्टम का निम्नलिखित कार्य है तो देखे एक्जाष्ट सिस्टम का कार्य क्या होता है आप तो ने ऐसा सिस्टम सभी सिलिंड्रों की गया सो कोई काठा करके एक्जाष्ट द्वारा बाहर निकालता है भी एक्जाष्ट सिस्टम पेट्रोल को साफ करता है स यह सिस्टम सभी सिलेंडरों की गयसों को इकठा करके एकजाश्ट द्वारा बाहर निकालता है 355 नमबर कोशन है एक्जाष्ट मनिफोल्ड का नमलकित में से क्या कार है तो एक्जाष्ट मनिफोल्ड का जो कार है वो रहता है कि एक्जाष्ट मनिफोल्ड एक्जाष्ट गैसों को सिलेंडर से बाहर निकालने का कार एक्जाष्ट मनिफोल्ड का कार होता है देखें जो मफ़़र बनाए जाते हैं और गाड़ीों के अनुपर अनुपसार इनका प्रकार बिभिन होता है मक्ललर कई प्रकार के होथे हैं जैसे आप आप का हो गया बैफिल टाइप व्येब kैंसिलेशन टाइप रेजुनेंस टाइप, एब्जारबर टाइप और कमबाइंड रेजुनेंस एब्जारबर टाइप यह पांच प्रकार के मफलर होते हैं तो देखिए वेब कैंसिलेशन टाइप मफलर में एकजाश्ट गैसों के गुजरने का रास्ता कितने भागों में बंटा होता है आपसन है, दो, तीन, एक और चार तो देखिए वेब कैंसिलेशन टाइप मफलर में एकजाश्ट गैसों के गुजरने का जो रास्ता होता है यह हमारा दो भागों में बंटा होता है तो यहाँ पर हमारा यह आंसर करेक्ट हो जाएगा इन रास्तों की जो लंबाई इस तरह समायोजित की जाती है कि एक तरफ से जाने वाली एकज़र्ष्ट गैसों की तरंगों के क्रिष्ट दूसरी तरफ की तरंगों के ट्रफ से मिलते हैं आता है दोनों तरंगे एक दूसरे को काड़ देती हैं और उनमें कोई आवाज नहीं होता है यह तब ही होता है जब दोनों तरंगों के रास्तों की लंबाई का अंतर तरंगे की लंबाई का आधा हो लेकिन प्रयोगरतात्मक रूप से यह संभव नहीं होता है क्योंकि इंज सट गैसों के बाहर निकलने की करिय को क्या कहते हैं आप सब्सक्राइब 12 इनमें से कोई नहीं तो सिलेंडर गैसों के बाहर करेंशल की कांग तो हमने कि 76 को हम् लमुग सब्सक्राइब सब्सक्राइब साद Panama और प्रिख करेंट हो जाएगा पाउन स्वेडर के अंदर आप सके इसलिए किया जलता है तिनसौण यूंसट नंबर कोस्चन ऑपक्षां कि एकज़स्ट किसका बना होता है तो देखिए जो एकज़स्ट मनीफ होता है यह हमारा बना जाता है कास्ट आइरन का तो यह फमारे यह सब्सक्राइब तो हवा और पेट्रोल का निमने में से कौन सा मिस्त्रण अनुपात आइडल स्पीड की ठीक मात्रा का मिस्त्रण है तो हवा और पेट्रोल का जो मिस्त्रण अनुपात आइडल स्पीड की ठीक मात्रा का मिस्त्रण है वह कि 10 रेशियो से 11 रेशियो यह होता है आपका 10 अन पाथे 1 से 11 अन पाथे 1 361 question है निवन में से कौन मिस्ट्रण etohnITEक लाता है जूड़ रहता है 16 अन पाथे 1 से 18 अन पाथे 1 थे 162 नमबर कोश्षने कि वाइफ फिल्टर के दौरा होता है 3,3 अपता है तो वाई फिल्टर के द्वारा जो होता है यह होता है कि वाई मंडल की हवा स्वचकर इंजन में भेजना वाई फिल्टर का कार यह होता है 363 अमबर कोश्चन है कि कार में चोक का परियोग किया जाता है आपसे ने इंजन को गरम करने के लिए इंजन की बचत के लिए सर्द मौसम में आरम करने के लिए गती कम करने के लिए तो कार में चोक का जो उपयोग किया जाता है यह किया जाता है कि सर्द मौसम में स्टार्ट करने के लिए किया जाता है सर्दी के महीनों में मौसम ठंडा होने से हवा भी ठंडी रहती है ठंडी हवा को इधन का मिस्न बनाते हैं मिस्न का तापमान कम होने से इंजन स्टार्ट नहीं होता है तब चोक लेने हवा का गर्म मार्क बंद हो जाता है और इधन में पेट्रोल की मात्रा बढ़ जाती है जिसे इंजिन आसानी से स्टार्ट हो जाता है 304 स्टमबर कोशन है कि आंतरिक दहन इंजिन में कौन से उपण हवा एवं पेट्रोल को मिलता है आज तो ने कार्बूरेटर चोग, फुल पंप, सिलेंडर है आतरिक दहन इंजिन में जो उपण हवा एवं पेट्रोल को मिलाता है वह रहता है कार्बूरेटर करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्बूरेटर क्या करता है यह हवा और पेट्रोल को मिलाता है कार्बूरेटर किस इंजन में होता है तो आपको भी पता होगा कि जो कार्बूरेटर होता है यह आपका पेट्रोल इंजन में होता है तो यहाँ पर करेक्ट आंसर रोजे का आपसो नमबर है कार्बूरेटर आपका पेट्रोल इंजन में परियोग किया जाता है इसके द्वार कर्बधूरेटर का कार्य होता है यानना कि हवार पेट्रो नंबर कोशन है कर्पूरेटर को अभी किया है ऑपने को प्ट्रो अपोर्ती करना पेट्रोल के साथ हवा को मिस्रीट करना नहीं आप पेट्रोल के साथ हवा को मिस्त्रिद करना कवरिटर कारी होता है तो यह होता है तो tail 266 सब्सक्रण करते हो जाएगा है section 286 है कर्बॉरिटर कार क्या है तो C कर्भॉरिटर के यह पेट्रोल के सथ हवा को मिझद करके ठंड़े भाप Ekberme County यांसर क्रेक्ट होगा लिए पहुनि इंजयन वीज व्यंद में प्रिविश्ट होती है कि है शीए बोगा रहें इंजयनन के सिलंडर में जाने से पूर्वास्पित होकर हवा में मिला जाती है टीन में しकोई नहीं तो एक पैट्रॉल 17 जोपकरहो रहा में मिलाय जाती है तो एक पेट्रोल इंजिन में सिलेंडर के अंदर जाने से पूर ही फ्यूल को वास्पित करके हवा को कार्बूरेटर के माध्यम से मिस्टन तयार किया जाता है फिर सिलेंडर में भेजा जाता है म कि 330 इंबर को है पाओ फिलोट्ट चम्बर के अधार पर कइसपर क sharply कितने होता है आप संहें एक दो थी त्साथ थो फ्लोट्ट पर जो कार्बूरेटर होता है कि यह दो प्रकार का होता है एक होता आपका इसेंट्रिक दूसरा होता आपका कॉंसेंट्रिक फ्लोट चेंबर में फ्लोट तथा नीडल वाल अरेंजमेंट होता है नीडल वाल में पिट्रोल फ्लोट चेंबर में आता है फ्लोट चेंबर में ए Spring Plugs distributor कडित। नहीं है वह है कडित। कार्बुरेटर हैं करते हैं डिश्टीबूटर का परियोग करते हैं यह की तिन कि तीनसोबात्ता नंबर का कोश्चन है कि एक इंजन में वेपर लाग संबंधित है यह सपलाई लाइन में वाश्पिकरां की करांड पूर आवठवा आंसिक रूप से इधन की सप्लाई रूकने से संबंधित है ट्रेक्टर में लगाया गया फिल्टर किस प्रकार का होता है तो देखें ट्रेक्टर में लगाया गया जो फिल्टर होता है वह हमारा जो रहता है वह वेपर टाइप का होता है तो यहां पर हमारा एंसर करेक्ट हो जाएगा वेपर टाइप ट्रेक्टर में प्रयोग होने वाल पेपर डाइप यहां पर करेक्ट आंसर होगा तीन सो चौत्त नंबर कोश्चन कि डीजल फिल्टर की निर्माल में निर्मनलकित पदार्थ को उपयोग किया जाता है आप तो ने कागज पतले तारों से बनी महीन जाली सूती धागा टिसू उपरोग सभी तो डीजल फिल्टर किसके प्रास में वहाओ उपत्र की पूर्थी करता है तो प्रीचन में जो कार्भूरेटर होता होता है वह यह पन्पाथे 5-15 पे पास में वाओ उप प्रास में आते हैं आपने water jacket निकास manifold catalytic converter इन में से कोई नहीं तो कर के निकास से निकलने वाले प्रदूसकों को कम करने के लिए विसे से फिल्टर कहलाते हैं वह रहता है केटल हिटिक इंजने को सुधर कनवार्टर। तो देखे जो कार्बूरेटर का कार क्या रहता है कि पेट्रोल के साथ हवा को मिस्रित करना कार्बूरेटर का कार होता है कार्बूरेटर सिध्धान्त वेंचुरी के नियम पर आधुररित होता है Carburetor वाई डिवाई से जिसके दुआरा इंजिन को विभिन अवस्थाम में कार करने के लिए इधनेवा हवा तो मिस्वन तैयार कर सप्लाई किया जाता है यह Carburetor is used to supply यह Carburetor का पर्योग कि इसको प्रदाय करने के लिए किया जाता है तो आपको भी पता होगा के यह जो किया जाता है हम जैक आते हैं किस लिए पेट्रोल अर यह यानि की वाई और पेटोल का में कर्दान करने के लिए कार्बूरेटर का परिउंग किया जाता है क्योंकि यह क्या करता है समहं की मिस्थान तयार करता है फ्यूल इज अटो माईज इन इधर में किसट ड़ोड़ में कडी करन किया जाता है तो इंजक्टर का परियोग से इंजन में किया जाता है जो फ्यूल को बहुत चोटे-चोटे कड़ों में तोड़ देता है तथा एक इस्प्रेजट के रूप में फ्यूल को इंजेक्ट करता है फ्यूल को बारिक कड़ों में तोड़ने की किरिया कड़ी करण या अटोमाईजेशन कहलाता है ति 308 नमबर का कोशन है कि मोटर का निम निवन पिर्ए को प्र निम्रपॉर्फ में होता है तो देखिए जो ताय प्र रहता है उसके जो रेंज होता सिंहां सिस्टवम्netवाफ इस पता है है लिए slמׄा जाता जसाती है और इस त्रोब उस्खोब द्रा यहीं correcting गूल है तो यहां पर हमारा D answer ही correct हो जाएगा, 386 का D answer correct होगा 382 नमबर question है, 149 में द्राव चलित ब्रेक कारिक करते हैं आप से आरकमडीच के सिद्धान पर, पास्कल के सिद्धान पर, वर्नावली के सिद्धान पर, वाज के सिद्धान पर तो स्वाचालित वावनों में जो द्राव चलित ब्रेक होते हैं, यह काम करते हैं, किसके सिद्धान पर, पास्कल के सिद्धान पर कारिक करता है, आपको ही पता होगा 383 नमबर question है, कि ट्रेक्टर में पिछले पाईये में दिये के spring कैसे होते हैं तो ट्रेक्टर के पिछले पाईये में जो रहते हैं, उसमें कोई भी spring नहीं होता है, तो ट्रेक्टर के पिछले पाईये में जो spring कोई भी spring परियोग नहीं करते हैं 383 की यहां पर D answer correct होगा, 384 नमबर question है कि cross ply tire की तुलना में radial ply tire से क्या हानी है, तो देखें, cross ply tire की तुलना में radial ply tire का जो हानी रहता है, वो रहता है कि उच कार्णरिंग सकती, तो यहां पर ऐसा आपसम दिख रहे हैं, आपसम नमबर भी उच कार्णरिंग सकती, क्रास ply tire की तुलना में radial ply tire से उच कार्णरिंग सकती की हानी होती है, 385 नमबर कोश्चन है कि रबर टायरों पर परदान किये गए गुरूमों का कार्य होता है, आपसने सनक पर बैतर पकड़ परदान करना, बैतर उसमन निसरन परदान करना, पामर का बैतर सदूप्यों करना, बैतर सोट नियंतरक, तो रबर टायरों पर परदान किये गए गुरूमों का मेंकारी होता है, कि सनक पर बैतर प्रकड़ परदान करना होता है, जिससे टायर और सनक के भी सिलिप ना हो, और सनक और टायर की पकड़ अच्छी बनी रहें, 386 नंबर कोश्चन है, यद किसी कार के टायर में हवा का दाब कम हो, तो क्या परिडाम होगा? आप सनक यात्रियों के आराम में कमी होगी, इधन की अधिक खपत होगी, टायर अधिक घिसेगा, गाड़ी को चलाने में असुविधा होगी, तो यदि किसी तायर के टायर में हवा का दाब कम हो तो परिणाम इसका होता है कि इधन की अधिक खपत होती है और टायर भी आपका जल्दी खराब होगा 387 नंबर कोश्चन है कि ट्रैक्टर में पिछला पजा पेच्छा करेत बड़े साज का क्यों बनाया जाता है अबतने ज्यादा मजबूती के लिए ज्यादा टार्क के लिए ज़्यादा स्पीड के लिए ज्यादा उचाई के लिए तो ट्रैक्टर विशला है आप सब्सक्राइब करते हैं वाइब मंडली दाम आपा जाता है इनिमामेटर वाइब की गति नापी हाग्रोमिटर द्वारा आपका कि यह हो गया 389 नमबर कोश्चन है यह किसी वाहन के टायर पर 6.00 से 14.6 पलाई रेट लिखा है पी आर लिखा है तो क्या जाना जाता है 14 इंच 6 सेंटीमीटर 6 इंच 14 सेंटीमीटर तो किसी वाहन के टायर पर 6.00 से 14.6 प्यार लिखा है तो इसका मतलब यह होता है आपका कि 6 इंच यह किसी वाहन के टायर पर 6.00 से 14.6 प्यार लिखा है जिसका मतलब होता है कि टायर की जो चौडाई या मोटाई है तो वह क्या है आपका 6 इंच का है तथा 14.6 जो रहता है यह आपका पलाई रेट बताता है यानि कि 14.6 प्यार का अर्थ होता है कि पलाई रेटिंग से है 14.6 प्यार का अर्थ है कि टायर में 14.6 पलाई है प्रत्यक टायर का साज उस पर लिखा होता है माना कि कि किसी टायर का आगर आपको बता देते हैं यहाँ पर लिखा है कि जैसे कि किसी टायर पर लिखा है 8.25 गुड़े 20 और गुड़े 10 लिखा है और इसका बाद यहाँ पर लिखा है PR तो इसका मतलब यह होता है कि यह जो 8.25 है यह आपका टायर की चौड़ाई या मुटाई सोलजर तक क्या है 8.25 इंच है और इसके बाद क्या रहता है यह जो 20 इंच है इसका मतलब होता है कि वीड़िवरित्पावयास जो की रिम तक फिट होता है आपका 20 इंच है और इसके बाद आपका जो PR कार्थ होता है प्लायर रेटिंग से है है मतलब आपका यह जो 10 प्यार है मतलब आपका 10 प्लाई रेटिंग यानि कि टायर में 10 प्लाई हैं कि 390 नंबर कोश्चन है कि पाईये मेरिम तथा प्रेस किस से जूड़े होते हैं तो पाईये मेरिम और प्रेस जो होते हैं यह आपके रिबिट दौरा और बेल्टिंग दौरा जूड़े होते हैं तो यहां पर हमारा डी आंसर करेक्ट हो जाएगा बी और सी दोनुदौ 392 नंबर कोश्चन है कि कार बस ट्रक और ट्रेक्टर में कौन सो विल लगाया जाता है तो कार बस ट्रक और ट्रेक्टर में जो विल लगाते हैं वह हमारा डिस्क विल लाता है तो यहां पर हमारे ए आंसर करेक्ट हो जाएगा डिस्क विल इस प्रकार के पाईए में रिम तथ सप्रेस की हुई इस्टिल की डिस्क होती है दोनों रिवीट या वेल्दिंग द्वारा जुड़े होते हैं इस पो का करें डिस्क करती है इसमें रिम को जोडने के लिए स्टिल लगाई जाती थी इसमें ड्राइविंग और ब्रेकिंग सहने की छमता होती थी लेकिन इस्टील वायर इस पोक को बार बार एड़ेस्ट करने की तथा अधिक बार सहन ना कर सकने की कठनाई की करण इसका प्रयोग मोटर गाड़ियों में नहीं किया जाता है 392 नमबर कोशन है किस प्रकार के पाई में रिम और हब आधे आधे दो भागों में होते हैं तो जिस प्रकार के पाई में रिम और हब दोनों आधे आधे भागों में होते हैं वह इस्प्लिट विल रहता है तो यहां फिमारत सी अंसर करेक्ट हो जाएगा इस्प्लिट विल तिन्सोच और नमबे हैं कि रिम में एक वालव लगा होता है जिसके द्वारा क्या क्या किया जाता है आपका हवा भारा जाता है 395 नमबर कोशन है कि टायर के बाहर का भाग जो सनक पर घुमता है वह क्या कहलाता है तो टायर के ऊपर की परित पर जो सनक से सटका चलता है उसे हम लोग ट्रीड कहते हैं ये ट्रिट सनक पर पकड़कर ग्रीप करके चलते हैं खास तर पर ये रेत में या कीचण में इनमें पाईया सिलिप नहीं होता है कि 396 नामबर कोश्चन है कि अधिक प्लाय रेटिंग का होना टायर के लिए क्या सुचित करता है अधिक मुलेम अधिक कठोर अधिक चिपकना इनमें से कोई नहीं तो अधिक प्लाय रेटिंग का होना टायर के लिए सुचित करता है अधिक कठोर होना तो अधिक प्लाय रेट कि यह क्राइश प्लाइट है आपका रेडियल प्लाइटायर 11 अ किया है तो देख़ें 10 प्यार का होता है कि टाइर में दस प्लाइध की ताकत है है िना कि टायर रिम के बिच में इसा ट्यूब बंद प्रकार का तो टाय और रिम के बीचे में टूब बंद रहता है कि टूब में भरी हावा भर सारी हावा भरी रहती है और इसी पर गाड़ी का संपूर्ण लोड सहन होत करना होता है कि 399 नबर कोशन निम लिखी तुमें से टैर के घिसने का कारण क्या है आपस प्रेशर ठीक ना होना किंग पिन टूटा होना गाड़ी पर अधिक भार होना उप रोग सभी सब्सक्राइब हैं तो टैयर के घिसने का जो मेन का रण होता है वह होता है कि फ्रेसर ठीक नहीं तूटी उन और गारी पर अधिक भार होना इसलिए अंपर डीयाल सगरbyugd выш सभी कथन सहीं हैं और वी कररहे योग में प्रेसर तूटाइन तूट जाना गारी पर अधिक नहीं तो मोटर गाड़े में पाईयों की संख्या जिस आधार पर की जाती है वह किया जाता है भार के आधार पर किया जाता है हालकी गाड़े में हालके तथा कम पाईये परियोग किया जाते हैं तथा भारी गाड़े में अधिक पाईयों को परियोग किया जाता है तो टैर मे रिख Olø in फिर इंद् 아ram से दोनमबर कोश्चन है कि टायर बनाने के लिए क्या परियोग करते हैं आप सेमरे रबर उपरों सभी pond बनाने के लिए आपको भी पता होगा कि रबर सूथ और तर इनधा सभी का परियोग किये जाता है इसलिए पर डी cows Cape South उप टायर का बारी गुलाई क्या कहलाता है ट्रेंड रिम वायर फिरेम प्लाई तो टायर का जो बारी गुलाई होता है यह क्या कहलाता है आपका ट्रेंड कहलाता है तो ट्रेंड यहाँ पर क्रेक्ट आंसर हो जाएगा ट्रेंड की बारी गुलाई ट्रेंड कहलाती है ट्रेंड ट करता है गाड़ी का वास्तों में वजन कौन उठाता है अपने टायर ट्यूब ट्यूब में भरी हवा वायर सोक तो गाड़ी का वास्तों में वजन उठाता है वह कौन उठाता है ति टायर यानि की टूब में भरी हवा ठीक क्या करता है गाड़ी का वास्ति वजन को उठाता ह चारसो पॉंच नंबर कोश्चन है इन मेकिंग आटो मोबाइल टैर्स फालॉइंग इस यूजट आटो मोबाइल टैरों को बनाते समय किसको उप्योग किया जाता है आप ने तो आटो मोबेल टायरों को बनाते समझों हम लोग परियुक करते हैं उन में से रेन फोर्समेंट इस्टील कार्ट रबर और नायलान इन सबीका परियुक किया जाता हैं त्याहाँ पे डी अंसर करेक्ट हो जाएगा आलता इबाब मटेरियल 406 नमबर का कोश्चन है आप कि the step is निड़ा जर्ने ली गोज्स तु द क्लेसभ डड़र सब्ड़ेंग रोटेशं इस्टेपनी टायर समनते पूर्टा है यह समानते घुरण के समय किस पर डड़र जाना जाता है यह पॉचाल cris रियर लेफ्ट, फ्रांट लेफ्ट, फ्रांट राइट, रियर राइट टाइप, तो स्टेपनी टाइर समाजता है, घूड़न के समय जो रहता है, यह आपका रियर राइट टाइर पर जाता है, यहाँ पर आपका डिया आंसर करेक्ट हो जाएगा, 407 number का कोश्चन है किस कलच में asbestos या carton lining या plastic lining परयोग की जाती है कलच कदाब spring के दवारा प्राप्त किया जाता है इस कलच को हम लोग क्या कहते हैं तो देखिए इसके लिए option है आपके सामने यहां पर है पूरा कोश्चन कि over riding कलच, centrifugal कलच, single plate कलच, air कलच तो देखिए जिस प्रकार के कलच में asbestos या carton lining या plastic lining परयोग की जाती है कलच का दाब spring के दवारा प्राप्त किया जाता है ऐसे कलच को हम लोग क्या कहते हैं single plate कलच कहते हैं यहां पर हमारा C answer correct हो जाएगा single plate कलच का उप्योग अधिकतर आटो मोबाल वानों में किया जाता है जब पैडल पर दबाव लगता है तो उससे spring का दबाव कम हो जाता है और कलच खुल जाता है इस कलच के मुख्य भाग पर जहां रगड़े लगती है वहां पर steel की तार सहीद plastic lining तयार की जाती है तो यहां पर हमारा C answer correct हो जाएगा 408 नंबर का question है घर्थन कलच के साथ क्या होता है आपन है smooth arrangement होता है सरल और आसान regulating होता है स्थिर और आसान arrangement होता है उपरयोग सभी तो घर्थन कलच के साथ क्या होता है कि smooth arrangement भी होता है सरल और आसान regulating भी होता है और इस्थिर और आसान arrangement भी होता है तो यहां पर हमारा D answer correct हो जाएगा उपरयोग सभी तो घर्थन कलच के साथ smooth arrangement सरल और आसान regulating के था इस्थिर और आसान arrangement होता है और घर्थन कलच कई प्रकार के होता है क्या हैं जैसे कि आपको ऑगए कौन कलाच सिंगल प्लेट कलच मल्टि प्लेट कलच और संट्र फिवर कलच कि चार सोनव नमबर का कोश्चन है इस्ट्रेट कलच को कलाकवाज और अंटिकलाकवाज घुमाया जा सकता है इसका दूसरा नाम क्या है आप सब्सक्राइब क्लेटों में जवड़े और खांचे बने होते हैं इसलिए आपस में सिलिफ होने की कोई संभावना नहीं रहती है और इसे धनात्मा कलच की स्रिवनी में रखा जाता है और डाक कलच को क्लाकवाईज चथा एंटी क्लाकवाईज किसी भी दिशा में घुमाया जा सकता है इसको डिए 800 आर्पियम से अधिक चक्रों में परियोग नहीं करते हैं करें तो हमारा क्र्छ करेंट आंसर होगा सब्सक्राइब० कर्यों करते हैं नियुका क्लाच रहता है इसका परियोग हम लोग दो पहिया वाहनों मेंerson का परियोग करते हैं तो इसका यहां पर भी आंसर और आख に Have a रिजी सब्सक्राइब नियुक्त बाहर की तरफ देश को बंद कर देती आ और जयो और गति कम होती तो कलउप फुल जाती है इस पकार के कलण चार्ट από मॉबाइल न भाम्वने परियोग किया जाता है के चार सो ग्यारे नमबर का कोषण है कलच प्लेट में दोनों तरफ किस्पदार्थ की लाइसनिंग बनी होती है तो देखिए जो कलच प्लेट के में दोनों तरफ जिस पतार की लाइनिंग बनी होती है वह रहता है उप्रोक्त में से कोई नहीं यहाँ पर करेक्ट अंसर हो जाएगा आपसे नमबर डी क्लास प्लेट में दोनों तरफ कार के चम्ड़े तथा एसबेस्टस लेदर फैब्रिक है रोड इन सभी पता यहाँ पर हमारा डी अंसर करेक्ट हो जाएगा उप्रोक्त में से किसी की भी तो क्लेट में दोनों तरफ किस पतार की लाइनिंग बनी होती है चार सो बारे नमबर का कोशन है कि इंजिन में पामर आवेगों को सिथिल करने के लिए क्या परियोग किया जाता है आपने क्लास Gearbox, VVEDA, Collage Wheel तो इंजन में Power आवेगों को सिथिल करने के लिए जो परियोग किया जाता है वारायता है कलाच तो इंजन में Power आवेगों को सिथिल करने के लिए कलाच परियोग किया जाता है कलाच का कारी इंजन के Power को Transmission System से जोड़ना और तोड़ना रहता है कलाच का क्या कारी होता है आप से इंजन में Gearbox का संबंद तोड़ना इंजन से Gearbox का संबंद तोड़ना वा जोड़ना इनमें से कोई नहीं देखे जो कलाच का कारी होता है वा इंजन से Gearbox का संबंद तोड़ना वा जोड़ना का कारी रहता है और जो clutch होता है यह आपका clutch घरसनार के सिद्धान प्रकार करता है चलता है next question पे 414 नमबर कोशन है clutch assembly fit रहती है आप तो नहीं flywheel के साथ, crank shaft के साथ, gear bus के साथ, piston के साथ तो जो clutch assembly fit रहती है यह आपका fit रहता है किसके साथ flywheel के साथ तो यहाँ पे flywheel correct हो जाएगा clutch assembly flywheel के साथ fit रहती है driving member एक flywheel होता है जो की crank shaft से कसा रहता है flywheel एक cover से कसा रहता है जिसमें pressure plate, spring और releasing lever होते है अता flywheel तेथा cover की पूरी assembly crank shaft के साथ घूमती रहती है 415 नमबर का question अब है कि clutch का परियोग कहाँ पर होता है आपसे ने गाड़ी की घीमा करने में कोई गीर बदलने में चलती गाड़ी का brake लगाने में उपरोक्त में सभी सही है देखे जो clutch का परियोग करते हैं इसका परियोग हम लोग करते हैं उपरोक्त में सभी सही है फिर साओ को सामाने ढघंक से ले मो yang सिलिप ना करें जटका ना दे और आवाज पैदा नना करें सिंगल प्लेट क्लच में क्या होता है आप समया प्रेशर प्लेट नहीं होती है इसमें डिफ्रेंशियल के साथ जोड़ते हैं क्लच प्लेट प्रेशर प्लेट के बीच दबी रहती है उपरोग सभी गलत है तो देखिए जो सिंगल प्लेट क्लच में क्या होता है आपका कि यह कि यहाँ हमारा सी अंसर क्क होगा और सिंकल प्लेट कलउच में जो एंजन के साथ बधा और चलता है और तीसरा होता है आपका कलपूरज होते हैं यहां प्रेटिंग में कहते हैं जिसमें लिंगेज इस्प्रिंग आदि आते हैं और वे कलटCRस प्लेट पार स्ट्र डालते हैं और हटाते रहते हैं पड़ां चारू स्तरी कोर्षण है वाट कला काहलाते हैं तो देखिए वाट कला क्या कहलाते है हमारा legal mechanics 2016 में रहती है जिनकी press plate दो दो भी रहती है के üzजने नहीं ne दो horr殺 को देशिक का और अगैयों होता है प्रिसर पलत नहीं होता है तो देखिए वाट कलस जो रहते है या क्या करना थे जिनमें प्रेशर प्लेट तेल में डूबी रहती है तो 407 के यहां पर यह अंसर करेक्ट हो जाएगा और ड्राइ कलच में क्या होता है जो प्रेसर प्लेट रहता है तेल में नहीं डूबी रहता है जब कि वैट प्लेट में क्या होता है वैट कलच में इसमें जो प्रेसर प्लेट रहता है या तेल में डूबी रहती है जब कि ड्राइ कलच में प्रेसर प्लेट तेल में डूबी नहीं रहती है चारत अठारे नंबर कोश्चन है कि मल्टि प्लेट क्लच में क्या होता है तो देखें मल्टि प्लेट क्लच में क्या होता है आपका कि आपसन है कलच प्लेट का ब्यास ज्यादा होता है कलच प्लेट की संख्या अधिक होती है प्रेसर प्लेट किसी व्याकार का परियोग होता है ज्यादा टेंशन की स्प्रिंग परियोग की जाती है तो मल्टी प्लेट कलच में क्या होता है आपका जिसे टार्क के टांस्मिशन करने की छमता बढ़ती है इंजन साफ्ट तथा टांस्मिशन साफ्ट पर ये प्लेटें बारी-बारी से लगाई जाती है चलते हैं 419 नमबर का question फर क्लश प्लेट किस की बनी होती है आफ्समिशटील की पत्तियों दोरा कास्टेरन दो तिक की चादर दोवर उप्लूक्त में से कोई नहीं तो जो clutch plate बना रहता है या बना रहता है steel के पत्तियों द्वारा यहां पर हमारे answer करेक्ट हो जाएगा जो clutch plate रहता है या steel के पत्तियों द्वारा बनाया जाता है और इस पर clutch shaft पर पाइलेट बियरिंग लगी होती है clutch के दो भाग होते हैं एक driving member दूसरा driven member और clutch घरसन के सिद्धान परकार करता है डबल डी clutching में क्या होता है आपसाने एक बार pedal दबाने पर gear बदल सकते हैं एक बार पैडल दबाने पर gear neutral करते हैं दूसरी बार दबाकर gear की position बदलते हैं तो डबल डी clutching में क्या होता है आपका कि एक बार पैडल दबाने पर gear neutral करते हैं फिर दूसरी बार दबाकर gear की position को हम लोग बदलते हैं तो यहाँ पर हमारा भी answer correct हो जाएगा कि 421 नंबर का कोश्चन है क्लाच प्लेट के दोनों तरब किस पदार्थ की लाइनिंग बनी होती है आप सने कार के की चमड़े की फैबिर्क ऐस्वेश्टस की उपरोग सभी पदार्थों की तो क्लाच प्लेट के दोनों तरब जिस पदार्थ की लाइनिंग बनी रहती है वह रहता है कार्क के भी चमणे के भी फैब्रिक अस्वेस्टस की यह जो की कोशन पहले भी हो चुका है तो यहां पर हमारा डीयांसर करेक्ट हो जाएक उपरोग सभी पदार्थों की यहां पर करेक्ट होगा तो साधनते हैं घरतना पदार्थ हैं बहुत होते हैं जिनका परियोग कलाच में होते हैं जैसे कि आपको लेदर कार्क फाइब्रिक ऐसबेषटस रस भेषटस फैरोड 56 prepare कोस्चन है कर डसक्त पर किस प्रकार की बेहरां होती है अप तक है रोलर बीरिंग ब्रूट वैरिए धार की लगी रहती है वह रहता है पाइलर भी इरिंग और inh페 göz तता इंजिन के बीच में लगाया जाता है कि जिसका कर इंजिन के पावर को इंगेज तथा डिस drocks करना होता है त्यमद्य को और है ऑलटमोबाइल की कलेचों में कि स्पोक्राड की स्प्रिंगों का परीयोग होता है है आप तो offer करते हैं और ये Carry- PPा प्रियों करते हैं को बंड कुंडलिट हेलिकल स्प्रिंग भी कहते हैं तो प्रोल गीन चुर्षप्रति नम्र कोशन है इंजन से रेखते हैं कि इस पर आऊ बहा भी बाखते हैं तो बात इम इसे दिफ्रेंशियल गीयर तो इंजय तथा गीयर बाक्स के बीच में जो लगा रहता है वह रहता है हमारा कलच यह आप हमारा सी अंसर क्रेक्ट हो जाएगा कलच लगाया जाता है तो कलच साफ्ट में जो सक्ति अस्थनांतिरित की जाती है वह गीयर बाक्स के द्वारा ट्रांस्विंट की जाती है यह ट्रांस्मिसन प्रडाली का मुख्याधार है जिसके द्वारा इंजयन की विक्सित सक्ति को पिछले पाहिये तक सुगमता पूर्यों का स्थनांतिरित कि करें जाता है इंजन एम गीयर बाक्स के बीच में कलच का परियोग करते हैं कि चार्च प्लेट में दोनों तरफ किस पदार्थ की लाइनिंग बनी होती है तो यहां पर डियांसर करेक्ट हो जाएगा तो यहां पर डियांसर करेक्ट हो जाएगी कारकी के भी रrias चमडे के भी असमेस की भी रहती है यहां पर हमारा डियांसर करेक्ट हो जाएगग उपरोB सभी चार साथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथा तो इंजिन के वाल्व राइस और पुस्ट राड भाग का सनेहन दाब भरन या तंत्र द्वारा नहीं होता है यहाँ हमारे सी अंसर करेक्ट हो जाएगा अब 429 नंबर का कोश्चन है एक कलाच इस यूइड फार स्टापिंग ड्रीवें साफ्ट विदाट स्टापिंग ड्रा लाइमान साफ़कों रोकने हेट पत थे होता है किस प्रकार के कलाच प्रकार से सकारात्मक चालणम्ब होता है अब तो जेहां पर ड्रीच करेक्ट्बॉसर हो जाएगा ड्राक्लाच की प्लेटों में जबडे तथा खांचे बने होते हैं लीवर दबारा प्लेटों को मिलाने पर एक प्लेट पर बने जबड़े दूसरे प्लेट के खाँचों में फंस जाते हैं दोनों प्लेट को आपस में सिलिफ होने की कोई समभावना नायर रहती है और डाक कलच के दाएं तथा बाएं किसी भी दिसा में घुमाया जाता है अब है हमारे 430 नमबर का कोश्चन कि डाक कलच में क्या परियोग किया जाता है आपसन है आपके सामने मेस घीयर बाक्स, सिंक्रोमेस, डिफरेंशियल इनमें से कोई नहीं तो जो डाक कलच रहता है इसमें हम लोग क्या परियोग करते हैं? तो डाक कलच का उपियोग मेस घीयर बाक्स में किया जाता है यह अधिकतर आटो मोबाल गाड़े में घीयर बाक्स के रूप में परियोग करते हैं अब 431 सामने का कोश्चन है clutch sleeping while clutch is engaged is particularly noticeable clutch slippage जब clutch कारेरत है तब clutch slippage विशेश रूप से दर्शनी है अबसन है starting engine में जब some way paddle को प्रेस किया जाता है आपका during braking at low speed तो clutch slippage जब clutch कारेरत है तब clutch slippage विशेश रूप से जो दर्शनी होता है यह होता है आपका when accelerator paddle is proceed यानि कि जब some way paddle को प्रेस किया गया है तो यहाँ पर हमारा B answer correct हो जाएगा चार्सों बत्रीस नंबर का question है automobile gear समानते किसके बने होते हैं आपसने काश टारन का mild steel का stainless steel का Eli steel का तो automobile gear जो रहते हैं या समानते बना जाते है Eli steel के तो यहाँ आप हमारा D answer correct हो जाएगा Eli steel का बनाया जाता है gear bugs लगाने का मुख करण यह होता है कि driver engine की सक्ती यानि की टार के को बढ़ा सके ताकि गाड़ी road और load के हिसाब से चलाई जा सके 433 number question है जब दो साफ्टों के अच्छ समना अंतर में नहीं है और वे आपस में एक कोण बनाते हैं तथा उन्हें gear के द्वारा जोड़ना आवस्यक है तो प्रिक्त gear क्या है अपन है? ये सब्सक्राइब है इस पर गीए और वार्मी गीए वेवल गीए तो जब दो साफ्टों के समना अंतर में नहीं हो और वे आपस में एक एंगल बनाते हो तब उन्हें इस गीए के द्वारा जोड़ना आवस्यक है तो वह जो जुडते हैं, इन्हें हम लोग जुडते हैं बेवल गियर के द्वारा, तो यहाँ पिर हमारा D answer correct हो जाएगा बेवल गियर 434 number question है जब दो गीजर आपस में में सोकर चलते हैं तो क्या होता है तो देखे जब दो गीजर आपस में में सोकर चलते हैं तो होता क्या है कि छोटा गीजर अधिक गती से घुमते है और जो बड़ा गीजर आता है वह कम गती से घुमता है 435 number question है टार के कनवर्टर कहां पर काम आता है तो देखे जो टार कनवर्टर होता है कहां पर काम आता है आप समय गाड़ियों के इंजन में गाड़ियों के आटोमेटिक गियर बाक्स में skill jack में hydraulic jack machine में तो जो tar के converter होता है यह काम में आता है गाड़ींगों के automatic gear box में काम आता है और जो tar के converter की भी शिश्था होती है आपको बता देते हैं कि यह tar को बढ़ा सकता है इसमें TO 스लिएंग देखता है जीरो से लेका राइदिक्तम इस्पीड तक किसी भी रेंज में गाड़ी चलाई जा सकती है और गियर शेप्टिंग बिना जटके के और आटोमेटिकली बदले जाते हैं ड्राइवर ड्राइव लाइन के साक्स को या जटके को खतम करता है और वाइब्रेशन को भी है खतम करता है you do necessary extraảo को प्लाइ यीन निर्शन से जूड़ान रहता है आपशिनके कंपन को कमें के लिएए क्रेशंट में भार को बढ़ा ने के लिए इंजन की गति के में उतार चुड़ाव को कमें करने के लिए तो क्रेंक साप्ट फ्लाइmission से जूड़ा इंजन की गती में उतार चुड़ाव को कम करने के लिए लगाया जाता है, फ्लाइवील, फ्लाइवील कम ये उतार चुड़ाव यानि कि बलाव कहीं उसके स्पीड को मेंटेन करने का करे फ्लाइवील करता है, चार सोनाइटीस नमबर का Quest है किसके प्रयोग दवारें इंजन के अधिकतम सक्टी को बढ़ाया जा सकता है अपwell車 आपनेक students रर्वरा separately कोन Сп'M só." जिसके दवारें इंजन के अधिकतम सक्टी को बढ़ाया जा सकता है वहाइता है जिससे उसे अधिक सक्ति लगाना पड़ता है, अब है 437 नंबर का question, यह किसी छोटे गीयर द्वारा किसी बड़े गीयर को चलाये जाए, तो बड़े गीयर के पिछे छोटे गीयर की सक्ति क्या होती है, तो इसके लिए जो सक्ति होती है, वह सक्ति कम हो जाती है, तो यहाँ पर हमारा ए अंसर करेक्ट हो जाएगा, कम, यह किसी छोटे गीयर द्वारा किसी बड़े गीयर को चलाये जाए, तो बड़े गीयर की पेच्छा छोटे गीयर की सक्ति कम सक्ति लगानी पड़ती है, 449 नमबर कोश्चन है, यह किसी गीयर की परिथी परदाते एक बिसे स्कोन पर कटे होते हैं, आपसन है, असपर गीयर, हिलकल गीयर, डबल हिलकल गीयर, इनमें से कोई नहीं, तो जिस प्रकार के गियरों की पर इच पर दाते एक बिसे सेंगल पर काटे जाते हैं वह रहता हमारा हेलिकल गियर तो हेलिकल गियर की पर इच पर दाते एक बिसे सेंगल पर काटे जाते हैं इस टाइप के गियरों में गियर के दाते तिर्चे कट रहते हैं इस टाइप में एक गीयर का दूसरे गीयर के साथ contact दाते के शुरू होने से दाते के खतम होने तक जूड़ा रहता है 444 नमबर कोशन हैं कि दो गीयरों की चल किस पर निर्भर करती है आप तो नहीं कटे दातों के अनुपात पर गीयर के प्रकार पर गीयर की धात पर कटे दातों की आकार पर तो दो गियर की जो चाल निर्भर करती है यह कटे दात के अनुपात पर यानि की रेशियो पर निर्भर करता है तो दो गियर की चाल कटे जो चाल रहती है वह कटे दातों के अनुपात पर निर्भर करता है यह जिस गीयर में दातों की संख्या अधिक होगी उस गीयर का स्पीड कम होगा और जिस गीयर में दातों की संख्या कम होगी उसका स्पीड यानि किचाल अधिक होगा 44.4 नमबर कोशन है किसे भी गियर बाक्स में बीना आवाज गियर बदलने के लिए क्या आवस्ते क्या होता है कि दोनों गियरों की चाल का समान होना बहुत जरूरी होता है तो यहाँ प्र हमारा भी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि किसी भी gear box में बिना आवाज गियर बदलने के लिए आवास्यक दोनों gear की चाल समान होनी चाहिए जिससे gear engage करने पर दोनों दाटे बिना किसी आवाज के आपस में मिल जाते हैं जिससे बिना आवाज के गियर बदले जा सकते हैं 442 कोशन है किस प्रकार के gear box में main soft के gear को खिसका कर ले soft पर बने उसके जोड के साथ मिला जाता है constant mass gear box, synchronize gear box, sliding mass gear box, planetary gear box तो इसके लिए हम लोग जो यूज़ करते हों वाराता है sliding mass gear box यहां पर correct answer होगा 443 number question है कि sliding mass gear box में किसका परियोग gear बदलने में करते हैं आपसे नहीं change lever, selector shaft, selector fork, उपरोग सभी तो sliding mass gear box में जिसका परियोग gear बदलने के लिए हम लोग करते हैं वह हमारा रहता है change lever भी, selector shaft भी और selector fork भी रहता है तो आप हमारे data answer correct हो जाएगा उपरोग सभी 444 number question है कि top gear किसे कहते हैं आपसे नहीं सबसे कम चाल वाला gear, मध्यम गती वाला gear, अधिक चाल वाला gear, आसमान चाल वाला gear तो जो top gear जिसे हम लोग बोलते हैं वह हमारा रहता है अधिक तम चाल वाला gear को हम लोग top gear कहते हैं top gear अधिक चाल वाला gear को कहते हैं इस gear का संबंद overhead rough units होता है जिससे गाड़ी की चाल अधिक हो जाती है 45 number question है कि gear box कब neutral हो जाता है वह कब होता है कि जब कोई gear engage ना हो तो यहाँ पर हमारा answer correct हो जाएगा जब कोई gear engage ना हो चलता है ने question पे 46 number question है कुछ गाड़ीयों में engine की सकती को पिछले axleों के साथ साथ अगले axleों में भी बांट देने की व्यवस्ता होती है ऐसे गाड़ीयों क्या कहलाती है आपसे नहीं 2 x 2 wheel drive, 4 x 4 wheel drive, stable wheel drive, summon wheel drive तो कुछ गाड़ीयों में engine की सकती को पिछले axleों के साथ साथ अगले axleों में भी बांट देने की व्यवस्ता होती है ऐसे गाड़ीयों को हम लोग 4 x 4 wheel drive कहते हैं तो आप हमारा भी answer correct होगा 47 number question है किस प्रकार के gear box में color या dog का परियोग होता है तो जिस प्रकार के gear box में color या dog का परियोग होता है वह हमारा क्या रहता है constant mess constant mess gear box में color या dog का परियोग किया जाता है constant miss gear में main soft और counter soft पर लगे gear एक दूसरे के साथ हमेशा मिले रहते हैं gear race बदलने के लिए main soft के gear के मद्द में लगी sleep को हम लोग shift करके जिस gear race की जरूरत हो उस gear के अंदर वाले दातों में फंसा जाता है 4.43 नमबर question है over drive unit के gear में engage किये जाता आप में reverse gear पहला गीर टाप गीर तीसरा गीर तो यह question एक बार हम आपको बता चुके हैं तो over drive unit जिस gear से engage किये जाता है वाराता है आपका top gear तो आप हमारे answer correct हो जाएगा over drive unit top gear में engage किये जाता है क्योंकि top gear में सबसाधिक चाल होती है 449 no question है ये किसी बड़े gear दवारा चोटे gear को घुमाए जाए तो चोटे gear में बड़े gear के पेच्छे चाल क्या होगी तो देखिए यहाद किसी बड़े gear की दवारे छोटे gear को घुमाए जाए तो छोटे gear में बड़े gear के पेच्छा जो चाल होगी वह है अधिक होगी तो यहाँ पर हमारे answer correct हो जाएगा 450 number question है, gear ratio का formula का है यहाँ पर आपको बताना है तो देखिए जो gear ratio होता है यह होता है D1 upon D2 equal to T1 upon T2 equal to N2 upon N1 यहाँ पर D आपका क्या होता है आपका D1 और D2 जो है आपका चलित gear का पीछ ब्यास D1 है और जो D2 रहता है आपका चलिद गियर का पिछ ब्यास रहता है और जो यहाँ पर T1 रहता है यह चाला गियर में दांतों की संख्या रहती है और जो T2 रहता है यह चलिद गियर में दांतों की संख्या रहती है और जो Y2 रहता है यह चलिद गियर का स्पीड RPM में रहता है विलासिटी रेशियो क्या होता है तो देखी जो विलासिटी रेशियो होता है यह आपका होता है यह आपका घीयर रेशियो का उल्टा होता है तो यहाँ प्या हमारा यह अंसर क्रेक्ट हो जाएगा कि 452 नंबर का कोश्चन है निमनमें से कौन से कथन सत्य है तो देखिए जो कथन सत्य है वह है आपका इक पाई डीविन एकविन टू पाई डीटव यहाँ पर यहां पर यह बिल्कुल सई है और है आपके कि डीवन अपण डीटव सब्स्वार कर दे गहां पर इसको पच्छांतर कर देगा तो भी यहाई आएगा फार्मूलन दोनों सेम आएगा तिहां पर यह और भी aradaं सत्य हैं अब है चारसो फिरीपन का कोश्चन को निम्म में से एपी साइकिलिक गियरबाक्स के लाब कौन कौन से हैं आप सब्सक्राइब के लिए कि मल्टिप्लेट करेंग होता है गीरों के एक ही जोड़े पर लोड़ ना आकर अने गीरों पर आता है इनमें सभी सथे हैं तो एक यहां पर हमारा डी अंसर करेक्ट हो जाएगा इनमें सभी कथां सथे हैं 210 चौह 151 कि डिsk किस्म के ब्रेक को अपम दिए क्यों को अच्छा मानते हैं क्यों आसथ में आपसे शेयरों होता है। तो डिस्क किसमे के ब्रेक में आप एच्छा करित अच्छा माना जाता है क्यों क्योंकि ये अधिक टिकाउ होता है इसमें पूर्जे कम लगते हैं इसलिए सस्ते भी रहते हैं और दूसरे ब्रेक सिस्टम के पेच्छा ठंडी चलती है क्योंकि इसकी break disc wheel के बाहर लगी रहती है और break lining या pad बदलने के लिए बहुत ही कम समय लगता है 455 नमबर कोशन है bleeding क्रिया में break प्रडाली से निकलते हैं आपसे नहीं हवा निर्वात अतरिक्त द्राव अतरिक्त दापत bleeding प्रिक्रिय में break प्रडाली से जो निकलता है वह रहता है हवा यानि कि air यहां पर correct answer होगा अब है 456 नमबर कोशन है air break सामाने रूप से परियोग होते हैं आपसे कारों में जीपों में, ट्रकों में, तिपाहिया वाहनों में तो जो air break रहता है यह आपका होता है ट्रकों में तो air break ट्रकों में परियोग होता है आज कल पूर्ण air break pressure break system बहुत प्रचलित हो रहे हैं इनमें ना सिर्फ driver को break लगाने के लिए बहुत ही कम जूर लगाना पड़ता है बलकि गाड़ी भी break लगाते ही खड़ी हो सकती है यह break भारी वानुमें परियोग किया जाता है चार सो सुंताव नामर कोश्चन है suspension suspend vacuum breaker में Piston के दोनों और vacuum होता है आप समय ब्रेक लगाते समय brake leakage होने पर के कम लगने पर सही कथम सही है यह आपका ब्रएक लेकेज होने पर होता है जेहां हमारे अंसर खर्छ्क हो जाएगा ब्रएक लेकेज लेकेज ब्रेकश होने पर जब रीलीज होता है सस्फंड वैकंड में पिश्टन के दोंगोर वैकॉम होता है मोखक लाइनिंग में मुखी रोप से क्या Pakistani आ सबर न नहीं या ठोस बनी हुई या धली हुए होती है Sure Script जो हली अधात्री कि लाइनिंग का घर्थन गुलांग जो होता है 270 डिगरी सल्सियस पर 0.4 होता है चारतों अंसर्थ नंबर कोश्चन है इनमें से कौन सा मेकानिकल ब्रेक का भाग है आपसे ने ब्रेक सूब फॉलकरम ब्रेक ड्राम उपरोग सभी तो मेकानिकल ब्रेक का जो भाग रहता है या आपका ब्रेक सूब भी रहता है फॉलकरम भी रहता है ब्रेक ड्राम भी रहता ह तो इसलिए यहाँ पर D-Answer करेक्ट हो जाएगा उपरो सभी 460 नामर कोश्चन है वेल सिलेंडर का कौन सा पार्ट ब्रेक आयल का सील करता है आफ़ने पिश्टन कमानी कवर कप तो वेल सिलेंडर का जो पार्ट ब्रेक आयल का ब्रेक आयल को सील करता है वे रहता है कप तो कप यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा विल सिलेंडर का कप पार्ट जो रहता है यह ब्रेक आयल को सील करता है 461 नामर कोश्चन है किस प्रकार का ब्रेक एक पाहिया के ब्रेक खराब होने की दसा में भी अन पाहियों में काम कर सकता है पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा मेकैनिकल ब्रेक जबकि एयर ब्रेक काम नहीं करेगा चारतों 62 नंबर कोश्चन है तरल पदार्ट दबाने से दपता नहीं है यह नियम किस प्रकार के ब्रेक पर लागू होता है तो तरल पदार दबाने से दबता नहीं है या जिस प्रकार के ब्रेक पर लागू होता है वह हमारा रहता है हट्रालिक ब्रेक जो की बहुत आसान से कोश्चन आपको भी पता होगा यह देखें डियार्डो में कोशन है किसके द्वारा हट्रालिक फ्लूट का प्रेसर बनाकर विल सिलेंडरों तक भेजा जाता है आप से ने ब्रेक ड्राम ब्रेक प्रेक प्रेक्ट मास्टर सिलेंडर रिंज में से कोई नहीं तो जिसके द्वारा हट्रालिक फ्लूट का प्रेसर बनाकर विल सिलेंडरों तक भेजा जाता है वह हमारा क्या रहता है मास्टर सिलेंडर तो master cylinder जो रहता है या hydraulic brake system के हिर्दा कहलाता है और इसके दो मुख्य chamber होते हैं एक आपका fluid rigid wire होता है जिसमें fluid भरा रहता है और दूसरा आपका combustion chamber होता है जिसमें आपका piston चलता है 464 number का question है कि wheel cylinder को किसके बीच में fit किया जाता है आपसे ने brake drum, brake plate, master cylinder इनमें से कोई नहीं तो wheel cylinder को जिसके बीच में fit किया जाता है वह रहता है master cylinder तो master cylinder यहाँ पर correct answer हो जाएगा चलता है next question पर brake pedal में किस सीमा तक free चाल रहना चाहिए तो brake pedal में जिस सीमा तक free चाल रहना चाहिए वह रहता है एक बटा चार से एक बटा दो तक drum brake में परियोग क्या होता है एक ब्रेक सूप, brake disc, clutch disc, brake pad तो drum brake में जो परियोग होता है वह रहता है ब्रेक सूप, drum brake में ब्रेक सूप परियोग करते हैं यह काश टाइरन का बना होता है और wheel bolt दोवारा hub पर tight रहते हैं और इसके अंदर सारा braking mechanism होता है और brake सूप खुलने पर brake के अंदर गुलाई पर लगे रहते हैं जिससे पाईयों की brake लगाने पर brake drum और brake सूप आपस में रगड़ते रहते हैं इसलिए brake drum भी अंदर से घिज जाते हैं 466 number question है कि disc के brake होता है आपसान अगले पाहियों में पिछले पाहियों में इमें से कोई नहीं ब्रेक जो परियोग होता है या परियोग होता है आपका इंजन की चल को कंट्रोल करने के लिए एकजास्ट ब्रेक का परियोग करते हैं यह बड़ी गाड़ियों में एकजास्ट ब्रेक का परियोग किया जाता है जिससे ड्राइविंग स्पीड पर कंट्रोल रखा जा सकता है फूट ब्रेक की लाइफ बढ़ जाती है ड्राइवर को ज्यादा पैडल नहीं मारना पड़ते है और एक 20 वसनी ब्रेक का काम करता है 469 कोस्टन ने्कि मास्टर सिलेंडर का मुख्य बाग क्या होता है तो मास्टर सिलेंडर का मुख्य भाग होता है आपका कॉस्टन होता है Master cylinder hydraulic brake system को हिर्दा होता है इसमें दो मुक्स chamber होता है एक आपका होता है फ्लूट रिजरवाय जिसमें फ्लूट भरा रहत है दूसरा होता है आपका combustion chamber जिसमें piston चलता है अब है 470 नमबर का question कि जब दो गीयर आपस में में सोकर चलते हैं तो क्या होता है जो छोटा गीयर रहेगा वह आपको अधिक गती से घूमेंगा और जो बड़ा गीयर रहेगा वह आपका कम गती से घूमेंगा तो यहां पर हमारा एंसर करेक्ट हो जाएगा छोटा गीयर अधिक गती से घूमेंगा और बड़ा गीयर कम गती से घूमेंगा के चारrat नामेयर कुंशिन की एपने को इस दन पांवर आप फिरे सबीद गरता है यह आपका प्राप्ट उस्याहrict को प्राप्त होता है यानिक्राइबल आधीर मुठार कढ़ेपल पांवर को व्र्रेकफ रंट काईगा फ्लाइवील इंजिन के क्रेंक शार्ट पर उत्पन्त पावर को ब्रेक हर्थ-पावर कहते हैं फ्लाइवील पर भी क्रेंक साठ पर लगी होती है जो फ्लाइवील रहती है वे बिम्हेंस अ लगी होती है चरसोब inhal नंमर का कॉस्चन है मोटर वाहन के king pin में caster angle का मान कितना होता है आप से 5 से 7 डिगरी, 2 से 8 डिगरी, 1 से 2 डिगरी, 7 से 9 डिगरी तो देखे जो मोटर वाहन के king pin रहता है उसमें जो caster angle का मान रहता है वह रहता है आपका 2 से 8 डिगरी तक तो मोटर वाहन के किंग पिन में कैस्टर एंगल का मन दो डिगरी से आठी डिगरी होता है किंग पिन उदग रेखा से आगे की तरह या पीछे की तरह भी जुकी होती है इस जुकाओ को ही हम लोग कैस्टर कहते हैं चारसो त्यत्तर नमर का कोश्चन है फ्रेंट एक्सल के साथ मोटर गाड़ी के क्या जोड़े जाते हैं आपसोंने पिछला पाइए अगला पाइए अगला पिछला दोनों पाइए इन में से कोई नहीं तो जो फ्रेंट एक्सल रहता है इसके साथ मोटर गाड़ी में हम लोग क्या जोड़ते हैं वह जोडते हैं अगला पःय जोडते हैं तो फ्रेंट एकसल के साथ मोटर गाड़ी की अगले पैये जोड़े जाते हैं गाड़ी के अगले भाग का बहर फ्रेंट एकसील पर आता है यह स्टेरिंग में सुभधा परदान करता है तैसा सनक के जहाटके सन भी करता है अब है आपका 400 बाता नमबर का question तो 400 बाता नमबर का question कह रहा है कि front axle में किस प्रकार का bearing परियोग किया जाता है आप से नहीं बाली bearing, roller bearing, thrust bearing इनमें से कोई नहीं तो देखी जो front axle रहता है इसमें हम लोग जो bearing यूज करते हैं वो thrust bearing रहता है तो thrust bearing का परियोग हम लोग करते हैं इसमें लगे kingpin द्वारा step axle और गाड़ी में दोनों पईयों को आसानी से घुमा सकते हैं front axle spring द्वारा गाड़ी को चलाते समय कुशन का काम करता है front wheel drive वाले axle में road वाले road wheel को इसी तरह के द्वारा गुमाने की सकती दी जाती है और जो front axle होता है यह अपका यह दो प्रकार का होता है एक होता है आपका live front axle एक होता है आपका dead front axle 475 नमबर का question है step axle के साथ किस प्रकार के तथा कितने bearing परियोग होते हैं आपसे नहीं roller bearing दो बाल bearing दो taper roller bearing बुस bearing तो step axle के साथ है जिस प्रकार का तथा कितने bearing परियोग करते हैं तो देखिए दो प्रकार दो आपका taper roller bearing रहता है तो step axle के साथ दो taper roller bearing परियोग होते हैं step axle पर अगला पहिय चड़ाया जाता है किंग पिंड की सायता से या step axle front axle से जुड़ा होता है step axle फोर्जिंग दुवारा alloy steel तथा निकल की बना याती है किंग पिंड पर step axle घूम सकती है और यह चार प्रकार की होती है आपका होता है चलते हैं इस question पर 476 number question है बड़ी गाड़ियों में steering को कितने चकर घुमा सकता है तो देखें बड़ी गाड़ियों में steering को जितने चकर घुमा सकता है वह रहता है आपका 4 से 5 चकर तो यहाँ पर आपका भी answer correct हो जाएगा 4 से 5 चकर 477 number question है अगले पाईयों की fitting में कुछ कून दिखा दिये जाते हैं यह क्या कहलाते हैं आपको ने fitting, wheel alignment, self alignment इनमें से कोई नहीं तो अगले पाईयों की fitting में कुछ कून दिए जाते हैं और यह क्या कहलाते हैं आपके wheel alignment कहलाते है wheel alignment में पहले किंगे pin inclination camber angle को चक करते हैं और बाद में T in को चक करते हैं 48 अब्र क कोशन है क्ोस प्रकार की स्टीयरिम द्वारा 90 डिगरी पर भी गाली को खड़े खड़े मोड सकते हैं आपिन hydraulic assist द्वारा power steering द्वारा reversible द्वारा इनमें से कोई नहीं तो जिस प्रकार की steering द्वारा 90 डिगरी पर भी गाली को खड़े से खड़े मोड सकते हैं भारी गाड़ियों में स्टेयरिंग के लिए ड्राइबर को स्टेरिंग में पर अधिक ताकद लगानी पड़ती है खास तरदसे जब कि गाड़ी को सार्प कार्नार पर मोडते हैं जिस है और परवर स्टियरिंग कई कंबर इंगल कितना रखा जाता है तो देखिए जो जिंगल होता है यज आपको 2γ ऐसे 5 डिगरी तक रखा जाता है और गारे को आगे से देखने पर टायर के मध्य रेखा तर्था उद्धख रे रेखा चो एंगल को हम लोग तो कैंबर कहते हैं गी को inspect the nonnee टो इन या टो आउट कितना रखा जाता है तो देखिए जो टो इन या टो आउट रहता है यह आपका 1 mm से 5 mm तक रखा जाता है और गाड़ी के अगले दोनों पाईए आगे की तरफ हैं से कुछ अंदर की तरफ मुड़े होते हैं अत्या उपर से देखने पर पाईए के एंग होता है चलता है दो सब्सक्राइब चार सब्सक्राइब कोशन पर टो इन गेज किस गेज से नापते हैं तो जो टो इन रहता है या किस गेज से नापते हैं तो देखिए जो टो इन रहता है इससे हम लोग टेलिसकोपिक टो इन गेज के द्वारा नापते हैं जैसा कि इसके कुर्ष नाम से असपेश्टनेट टो इन है थेफ़land ओगेंinta गेस्ट कपर यूग करें गा तुदेखे टो इन टैलिस्कोपिक कुश्ट ग्यूहां तो इन गेस से मापते हैं और डाल करनेस को मापा जाता और फिलरर गेज के दुवारा दो सताहों के बीज के मापा जाता है Look at the 450 नंबर का को Approach्टन है कि चार पईय वाली गाली स्टेरिंग इस तरह से होता है कि अगला आप आये जो रहता है यह आपका बीना फिसले हुए यहाने कि बीना सिलिप हुए घूमता है तो यहां पर हमारे यह अंसार करेक्ट हो जाएगा चलते हैं 483 नमबर के कोस्चन पर 483 नमबर का को कोस्चन है कि रिडओक्शन सिस्टम के गती का अनुपाथ नम्न में से कितना होता है तो देखे, reduction system में गती का जो ratio रहता है, यह ratio हमारा रहता है, 10 अनपाते 1 से 22 अनपाते 1 तक है, तो यहाँ पर हमारा C answer correct हो जाएगा, यह हमारा DRD mechanic diesel 2016 में आयुआ question था, जोकि बहुत important था, 484 नंबर का question है, निमनलिखित में steering linkage किसे कहते हैं, तो steering linkage किसे कहते हैं, आपको बताना है, आपसाने steering का चक्के के chain से जुड़ा रहना steering linkage कहलाता है, भी है आपका अगले पाईयों और steering gear box के बिच विभिन्न कड़ियों को जोड़ को steering linkage करते हैं, यह आपसों नंबर भी यहाँ के बिच विभिन्न कड़ियों के जोड़ को steering linkage कहते हैं, यहाँ पर हमारे answer correct होगा, अब 485 नंबर का question है, यदि सणक की सत्य के कारण road wheel का deflection, steering linkage और steering gear box से होकर steering wheel तक जाता है, तो ऐसे steering system को हम लोग क्या कहते हैं, आपको ने reversible, irreversible, A और B दोनो, DIN में से कोई नहीं, तो दे की सत्य के कारण road wheel का deflection, steering linkage और steering gear box से होकर steering wheel तक जाता है, तो ऐसे steering system को हम लोग reversible steering system कहते हैं, यहाँ पर हमारे answer correct हो जाएगा, 486 नमबर question है, अगर गाड़ी ओवर steering करती है, तो इसका क्या मतलब होता है, आपसन है, ड्राइवर गाड़ी जीतनी मोड़ना चाहता है, उससे कम मुड़ती है, भी है आपका कि ड्राइवर जीतना गाड़ी मोड़ना चाहता है, उससे अधिक मुड़ती है, तो देखिए, ओवर steering है, तो ओवर steering में क्या होता है, ज्यादा मुड़ता है, तो ड्राइवर गाड़ी जीतना मुड़ता है, उससे अधिक मुड़ जाता है, अगर गाड़ी ओवर steering करती है, तो यहाँ हमारा भी answer correct होगा, 487 नंबर का question है, जब slip angle आगे की बज़ए पीछे की तरफ कम होता है, तो गाड़ी क्या करती है, आपने अंडर steer करती है, ओवर steer करती है, और भी दोनों सत्य है, इनमें से कोई नहीं, देखिए, जब slip angle आगे की बज़ए पीछे की तरफ कम होता है, तो जो गाड़ी रहता ह वह under steer करती है तो यहाँ पर हमारा answer correct हो जाएगा under steer करती है 488 नमबर का question है कि गाड़ी को देखने पर camber बाहर की तरफ होतो है या क्या होता है आपसे ने रिडात्मक उदासीन धनात्म कोई नहीं तो गाड़ी को देखने पर camber बाहर की तरफ हो तो यह हमारा क्या होता है रिडात्मक होता है 489 नमबर का question है यह हमारे DR2 motor mechanic जोजर सूले में होग question है कि आधनिक गाड़ीयों में king-epping जुकाओ कितना होता है आपसे ने 1-2 degree, 2-6 degree, 4-8 degree इनमें से कोई नहीं तो आधनिक गाड़ीयों में जुकाओ जो होता है यह जुकाओ रखा जाता है 4-8 degree तक यहाँ पर हमारे C answer correct होगा 4-8 degree 490 नमबर कोशन है गाड़ी मोड़ते समय फ्रेम के साथ अगले दोनों पाईयों के कोणों के अंतर को क्या कहते है तो आउट, तो इन, तो कप, तो हब तो गाड़ी मोड़ते समय फ्रेम के साथ अगले दोनों पाईयों के कोणों के अंतर को हम लोग बोलते हैं तो आउट तो आउट यहाँ पर correct answer होगा steering system इस प्रकारते डिजाइन किया जाता है कि गाड़ी मोड़ते समय अंदर का पाईया अधिक कोण बनाता है तथा बाहर का खम इसी कारण मोड़ते समय पाईये टो आउट रहते हैं 490 नंबर का question है motor वाहन के किंग पिन में कैस्टर एंगल का मान कितना होता है आप समय 6-8 डिगरी, 3-5 डिगरी, 1-3 डिगरी, 7-9 डिगरी तो motor वाहन के किंग पिन में कैस्टर एंगल का जो मान रहता है यह मान रहता है 3-5 डिगरी तक तो यहाँ पिन हमारा भी answer correct हो जाएगा कैस्टर पिन उदगरे रेखा से आगे की तरफ या पीछे की तरफ जुकी होती है इस जुकाओ को हम लोग कैस्टर कहते हैं अता है एक साइट से देखने पर उदगरे रेखा तो थक्चिंगे पिन की मद्धे रेखा के बीज का जो एंगल हो रहता है पाहिए के तलपर होता है उसे हम लोग कैस्टर एंगल कहते हैं और इस कैस्टर एंगल का मन साधानते है दो से आठ डिगरी तक होता है तो दो से आठ डिगरी तक होता है तो इसके रेंज में तीन से पांच है तो यहाँ पर हमारा बीज करेक्ट हो जाएगा अब है हमारा 492 नमबर का कोश्चन कि एंगल बिट्विन इस्टेरिंग एक्सिस एंड दा वरेटिकल एक्सिस आप दा वेल इच काल्ड चक्र के इस्टेरिंग कच्छ तथा उर्दो कच्छ के बीच के एंगल को क्या कहते हैं यह हमारा इसरो टेक्निसियन और मोटर मेकैनिक 2016 में यह कोश्चन था आप सेना कैस्टर इस्टेरिंग एंगल टो इन टो आउट तो इसे हम लोग बोलते हैं कैस्टर बोलते हैं तो कैस्टर यादि गाड़ी के अगले पाहिये को अंदर की तरफ से साइड में देखा जाए तो गुजरने वाली लाइन के बीच को हम लोग जो एंगल बनता है उसे हम लोग कैस्टर एंगल कहते हैं और यह एंगल दो प्रकार का होता है एक होता पाश्टिव कैस्टर एक होता निगेटिव कैस्टर अब है चार सो bunu नंबर गफ़ोष्ण है कि प्रोपेलर साफ्ट में समानते दो प्रकार के जोड़ होते हैं यह चोड़ होते हैं वह आपके और भाव मिग्यानिक यूनिवर्सल और विसरपन जोड़ होते हैं प्रोपिलर साफ्ट समानते है लाई श्टील का बना जाता है प्रोपिलर साफ्ट में टाफनेस का गुड़ अधिक होता है या गीयर बाक्स से पावर का ट्रांस्मिशन डिफरेंशियल को करता है चारसो पंचानवे नंबर का कोश्चन है किसी आटो मोबाल में इंजिन से पावर को पाहिए तक पहुंचाने वाले साफ्ट का नाम क्या है आप साने स्प्लाइन साफ्ट कैम साफ्ट क्रेंक साफ्ट बाह साफ्ट तो किसी आटो मोबाल में इंजिन से पावर को पाहिए तक प वो गती मिलती है के दोवारा वाल खुलता और बंध होता है को गाड़ी के जटकों से बचाने के लिए क्या परियोग करते हैं आपके परियोग करने से मसीन तुट फूट तथा घिसाव कम हो जाता है कि 499 नंबर कोशन है प्रोपलर साफ्ट से सकती किसके माध्यम से एक्सल साफ्ट तक पहुंचती है और इंजन की सकती डिफ्रेंशियल द्वारा पिछले दोनों पईयों में बराबर बराबर बाढ़ती है 500 नंबर कोशन है कि 22 फॉर्ण टॉंचती सकती डिफ्रेंशियल तक पहुंचती किसके दवारा किया जाता है वह करता है अब के यह एक्स inspired होजाएगाँ प्रोपिलर साफ्ट 500 नंबर कोशन है क्राश टाप उन्वर्सल जॉइंट किस एंगल पर सरलता से सकती संचालन करता है 30 डिगरी, 90 डिगरी, 45 डिगरी, 15 डिगरी तो क्राश टाप उन्वर्सल जॉइंट जिस एंगल पर सरलता से सकती का संचालन करता है वह करता है आपका 45 डिगरी पर तो क्राश टाइप उन्वर्सल जॉइंट 45 डिगरी के एंगल पर सरालता से सक्ति संचलान करता है घीर बाक्स से डिफ्रेंशियल तक इंजन की कौणी सक्ति इस्थिति में अस्थाना अंत्रित करने के लिए उन्वर्सल जॉइंट का परियोग किया जाता है उन्वर्सल जॉइंट के द्वार सफलता पूरों 45 डिगरी तक की कौणी इस्थिति में सक्ति ट्रांस्मिट की जा सकती है पॉंसो दो नंबर कोशन कि समने रूप से प्रोपलर साफ्ट के साथ कितने उन्वर्सल जॉइंट परियोग किया जाते हैं हापसन है दो तीन चार आठ तो समान रूप से प्रोपलर साफ्ट के साथ जितने उन्वर्सल जॉइंट परियोग किया जाते हैं वरायता है आपके सब्सक्राइब करते हैं युनिवर्सल जुएंट आपके कई प्रकार करते हैं जैसे बाल टाइप रबाट कप्लिंग टाइप पॉर्ट टाइप क्रास टाइप कि डिफ्रेंसल का परियोग कहार पर होता है आप सने गाड़ी को लूटा चलाते समय गाड़ी को ख़ळा करते समय गाड़ी को मौड़ते समय किया जाता है जिससे गाड़ी जल्दी से ठीक जल्दी-जल्दी बगर transition system के नुक्सान करके मुड़ जाती है और टायर भी वेर्थ में नहीं घिसते हैं और गाड़ी कम से कम समय में मुड़ जाती है या इनाधार पर मनुस्यों के जोडों के आधार पर किसके दोार अधार पर मनुस्यों तो जिन गालीयों में आगे भी डिफ्रेंसिल लगा होता है वह कहलाता है आपका 4-wheel drive तो यहां पर आपका D answer correct हो जाएगा 4-wheel drive फोर-Wheel Drive गाड़ियों में चार चकों पर पौरप्त होता है. इसका परियोक पाली तथा फोर्स की गाड़ियों में अधिकतर परियोक किया जाता है. 506 नमबर QC है कि ओ vẫn drive transmission द्वारा main shaft की चाल से pro scheduled क्या होती है कमगोमती है थीज गोमती है नहीं गोमती है इनि-मेंसे कोई नहीं तो over drive transmission द्वारा main shaft की चाल से pro sixt जो होता है यह आपका तेज ही से गोमता है तेहां पर आपका भी answer करेक्ट हो जाएगा तेजी से गूंगता है कि पांसव साथ नमबर कोशन है उन मोटर गाड़ियों में जहां अगले पहियों को भी इंजिन की सकती दी जाती है किस प्रकार की उन्वर्सल जोइंट परियोग की जाती है आप से रबर कपलिंग पार्ट टाइप बाल टाइप योग में जहां अगले पहियों को भी इंजिन की सकती जी दी जाती है वह बाल टाइप की उन्वर्सल जोइंट परियोग करते हैं तेहां पर आपका सी अंसर करेक्ट हो जाएगा बाल टाइप इसमें कांस्टेंट विलासिटी टाइप जोइंट भी कहते हैं इसे उन मोटर इस प्रिंग कलाच वंद में गलाHI नवर्ण साइब तो फिर जो दंविलाम होता है वैं रहता है आपका अनौन सब्सक्राइब घुम्दभ प्रोफलर साफ्ट को transmission में साफ्ट से कम गति पर घूमती है, दोनों सत्य है, कोई भी सत्य नहीं ही तो देखें जो over drive होती है या कि आधा कि प्रोफलर साफ्ट को transmission में साफ्ट से अधिक गति पर घूमाती है यही आपका correct answer होगा पॉन्सो दस नमबर कोश्चन है कि फ्लूड ड्राइव किसे कहते हैं तो फ्लूड ड्राइव जो कहते हैं किसे कहते हैं तो फ्लूड ड्राइव जो कहते हैं किसे कहते हैं तो फ्लूड ड्राइव जो कहते हैं उसे हम किसे कहते हैं लिक्विड कॉपलिंग को कहते हैं पांसो ग्यारे नंबर कोश्चन है कि ट्रांस्मिशन सिस्टम में गीयर बाक्स के बाद क्या लगा रहता है तो ट्रांस्मिशन सिस्टम में गीयर बाक्स के बाद क्या लगा रहता है तो ट्रांस्मिशन सिस्टम में गीयर बाक्स के बाद क्या लगा रहता है तो ट्रांस्मिश पांसो बारे नामर कोशन है कि geardo ऑरứ डिफ्रेंसियल को किस निमने में से कौम जृत यह आसने ट्रांस्मिसिंशन हेट्रोल्ities प्रोप्लर संप इनेहなたकी कोई नहीं तो تو ट्रांस्मिसिशनसिस्टम में geardo में आ रेंग्स तुरु जोड़ने का कार करता है वह आपको propeller is up करता है कि प्रोपिलर नाप में यूनिवर्सल जॉइंट लगी होती जिसके दोबारा अलग कोणों पर प्रांस्मिसन किया जा सकता है अब को स्लिब जॉइंट का दूसरा नहीं किया है आप समय उनियुनवर्सल जॉइंट्स फाइनल जॉइंट इनमें से कोई नहीं तो स्लिप जोइंट का जो दूसरे नाम होता है वह आपका स्लाइडिंग जोइंट होता है मोटर साइकलों का फाइनल ड्राइव होता है आपसे ने इनिसियल ड्राइव चेंड ड्राइव इन में से कोई नहीं तो मोटर साइकलों का जो फाइनल ड्राइव होता है वह होता है चेंड ड्राइव तो motorcycle का final drive के रूप में चेंड ड्राइव परियोग की जाते हैं चेंड ड्राइव एक पाश्टी ड्राइव होती इसमें slip नहीं होता है Car, price truck का final drive होता है आपसने initial drive, chain drive, start drive इनमें से कोई नहीं तो Car, price, start drive का जो final drive होता है वह आपका start drive होता है भारीग आडि में Lahe के रूप में सांफ्ट video का परियों किया जाता हैighty डिफ्रेंशियल नमल्खित में से किसका एक भाग होता है आपसे नहीं आउटर एक्सिल हाउसिंग इनार एक्सिल हाउसिंग मीडल एक्सिल हाउसिंग अपर एक्सिल हाउसिंग तो डिफ्रेंशियल जिसका भाग होता है वह रहता है इनार एक्सिल हाउसिंग का पांसाव सत्रे नंबर कोशन है कि डिफ्रेंशियल में कौन से तेल पढ़ता है तो देखें जो डिफ्रेंशियल में जो तेल पढ़ता है वह तेल रहता है आपका यस एए 90 गिएर आओ यस मतलब होता है तो साइटी आफ ह्ट ओमोबाईल इंजिनीरल जो आ इसमें यस एए नॉन कोशन है परेखेंद याजी near Pasaday li कि से अंता दिक होने की करण आयल गाधा होता है पांता ठाश करते हैं कि आटो मॉबाल में डिपरेंशियल परियोग किया जाता है वह मोंड लेते समय किया जाता है पॉंसओ नेंट रेकेसलियों को मिली सकती कि कोंस पर निरभर इस थीर एक्सेलों में बढ़ जाती है। इस यए पर आपका 90 करेक्ट ओर, 90 की एक्सेलों के दो टुकड़ों में बने होने का कारण किया है। आपसे ने अगले दोनों पाईयों में आसमान चाल होता है पिछले पाईयों में समान चाल होता है पिछले पाईयों में समान चाल होता है इन में से कोई नहीं तो एक्सल साफ्ट को दो टुकोण में बटे होने का जो रीजन होता है वो रहता है कि पिछले पाईयों में आसमान चाल का होना क्योंकि पिछले पाइओं में समानते डिफिरेंसियल लगा होता है जाएं पॉंद से नमबर कोच्चन है कि गीयर एक्सल साफ्ट अपनी केसिंग में किसकी सायता से फिट रहता है आपका प्यारिंग तो आपका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा पॉंस वाइस नमबर कुणूचन कि differential backless किसके नापी जाते है आफ तो ने pressure gauge से depth, depth, dial gauge से इनमें से कोई नहीं तो जो differential backless नापी जाती है और आप जाता है dial gauge से dial gauge काल पतमांग 0.01 mm होता है dial gauge के दरा less around अबार का앙 राउंडरेशन माता जाता है 503 280 कि डिफ्रेंशियलック लेस्ट कितनी होनी चाहिए तो डिफ्रेंशियल बैक लेस्ट जो होना चाहिए वह होना चाहिए आपका 0.0015 upfront 0.004 mm तक होना चाहिए फान्स लवीष को नहीं है कि कै आपो लिए अ लगाते समय तो आपमोबाईल में डिफ्रेंशिल के आवस सङकता होती लेते समय आप तो किसी आटो मोबाल में इंजन सेपाईयों को जोड़ना वाले साफ्ट का जो नाम होता है वह रहता है आपका प्रोपिलर साफ्ट यहां पर यह अंसर करेक्ट हो जाएगा प्रोपिलर साफ्ट का परियोंग गाड़ी में घियर बाक्स तक आई इंजन की सकती को डिफरेंशल पहुंचाने में किया जाता है इसके दोनों सिरोपर उनिवर्सल जॉइंट लगा होता है उनिवर्सल जॉइंट के द्वारा सरलता पूरवग 45 डिग्री के एंगल तक कि कोड़ी इस सिती में पाउन ठ्रेसमिट की जा सकती है जब कोई और जब कोई पनकर मोटर गाड़ी यह झारी जब ही तो होता क्या है कि आपका दस्पा और खिंछा त्रम कोरें सानली को सिर्फ से पहले विज्फुके है तो प्रोफिलर साथ में जो तो परकार के जुड़ होते हैं आपके युनिवर्सल और आपके विशारपन होते हैं है पॉस्टा थाइस नूम्मर कोश्चन है कि डिफ्रेंशिएल इसंबली इच एम मोटर वानों में विभेदी स्योजग के द्वारा क्या होता है तो मोटर वानों विभेदी स्योजग के द्वारा होता क्या है आपका कि मुख्य से रेयर एक्सल तक उर्जा अस्थानांत्रन होता है बाय तथा दायरे चक्रों में सम आर्पियम को होने देता है इसलिए यहां पर डियांसर करेक्ट हो जाएगा यहां पर सभी कत्म सही है पिभेदी संयोजन का कार्य होता है कि मौड़ पर बाहर के चकों का बढ़ाना तथा रेखी गती में एक समान से चलाना तथा सक्ति का टांसफार्म भी में साप्ट से रेयर एक्सल पर करता है 529 नंबर का कोशन है स्कूटर इंजन में सिलेंडर भित्ति किसके दवरा चिकनाई जाती है आपसने दफ सनेहन दवरा सनेहन पलक दवरा एधन के साथ मिले तेल दवरा सिलेंडर को चिकनाने की जरूरत नहीं होती है यह आपका D-Option है जो कि आपको से धंक से नहीं दख रहा हो तो सिलेंडर को चिकनाने की जरूरत नहीं होती है यह आपका D-Option है तो देखिए यहाँ लिखा है कि स्कूटर इंजन में सिलेंडर भित्ति जिसके दवरा चिकना जाती है वह रहता है हमारा कि इधन के साथ मिले तेल के दवरा तो यहाँ पर हमारा सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि टू इंजन में सिलेंडर भित्ति एधन के साथ मिले लुब्रिकेशन आयल दवारा सिलेंडर भित्ति का लुब्रिकेशन करते हैं चलता है नेक्ट कोश्चन पर 530 नमबर का कोश्चन है आटो मोबाल इंजनों में थर्म इस्टेट लगाया जाता है किसके लिए आप सेने सीटलन तंत्रिक का ताप नियंत्रित करने में सक्षन इस्ट्रोक द्वारा वायू के ताप नियंत्रित करने में लुब्रिकेटिंग आयल के ताप नियंत्रित करने में निकलने वाली गैसों के ताप नियंत्रित करने में देखिए आटो मोबाल इंजनों में जो थर्म इस्टेट लगाया जाता है वह उसका में काम हो उत होता है कि सीतलन तंद्र का ताप नियंत्रित करने में तो आटो मोबल इंजिनों में थर्मस्टेट वालू का परियोग सीतलन तंद्र का ताप नियंत्रित करने में लगा जाता है और इंजिन को ठंडी वस्त में स्टार्ट करने के लिए आवस्यक है कि इसका तापमान एक देश्चिस सीमा के नीचे नहीं होने देता है और सम्वानता है जो थर्मेश्टेट होता है यह 70 डिग्री सल्सियस से नीचे पानी का ताप नहीं होने देता है तो 70 डिग्री सल्सियस के नीचे तापमान नहीं होने देता है यह थर्मेश्टेट और 531 का कोश्चन है कि गाड़ी के रेडियेटर में जल का परियोग किस कारण से किया जाता है आप सेने इसका निम्ना घनात उस्ची विस्ष्ट गनाते निम्ना कोथना का असानी से उकलब दता तो गाड़ी के रेडियेटर में जल का परियोग जिस कारण से कीया जाता है वह रहता है कि उस्ची विस्ष्ष्ट घनत की कारण तो यहां पर हमारे B answer correct हो जाएगा कि गाड़ी के radiator में जल का परियोग जल के उच्छ विस्ष्ट घनत की करण किया जाता है और radiator का परियोग इंजन को ठंड़ा रखने के लिए किया जाता है radiator prior पीतल के बनाए जाते हैं 32 नमबर का question है कि lubricant के नमनलखित में से concept प्रकार है आप से ने तरल, paste, thos, mistrit, D है यह सभी देखे जो lubricant होते हैं यह ठोस, आर्थ है और ठोस तथा तरल सब होते हैं तो तरल पे होता है, paste भी होता है, thos, mistrit भी होता है यहां पर हमारे D answer correct हो जाएगा उपरोग सभी हाइट हो जाता है, lubricant, और अगर semi solid की बात करें यानि कि आर्थ होस की बात करें तो हमारा ग्रेशा जाता है अगर वही तरल की बात करें तो lubrication oil जो कि आपको पता ही है तो यह हो गया हमारा lubricant के परकार, अब 33 नमर कोशन है आइसी नो कि नमर में प्रेख लुब्रिकेटिंग आयल बनाने में कहनिश तरह का परयोग किया जाता है जिसे base oil काते हैं और रसायन कहलाता है रेजींस अडिक्टिफ्स प्रैसिवेटर्स के में हमाई प्रेख लुब दनाने में खनिश तरह का इपर ए Mil के जाता है 34 नमबर का कोश्चन है कि वास्पनी सीतलन में क्या होता है तो देखे जो वास्पनी सीतलन होता है इसमें होता है कि हवा में स्वेध्य उस्मा दी जाती है जिससे हमेशा क्या होता है ठंडा होता रहता है तो यहां हमारे यह अंसर करेक्ट हो जाएगे वास्पनी सीतलन में नियमित वह यदा कदा रख रखाव में जो सामिल होता है वह रहता है कि नियमित रूप अंतह प्रचालन करना तो रेडियेटर के नियमित वह यदा कदा रख रखाव में नियमित रूप अंतह प्रचालन करना सामिल है रेडियेटर पीतल का बनाया जाता है जिससे वातावार मसीन के चलने से आवाज होगी उप्योगत सभी के लिए तो यह किसी मसीन में आप्रमारिक सनेहन तेल का उप्योग किया जाए इसका प्रडाम होता है कि मसीन भी घीज जाएगी सनेहन तेल का अधिक भी बिया होगा यानि खर्चा होगा और मसीन के चलने से आवाज भी हो सकती है तो यहाँ पर D-Answer करेक्ट हो जाएगा उप्रोगत सभी के लिए 37. कोश्चन है किसी मसीन में भरे सनेहक तेल को कब बदलने की जरूरत पड़ती है एक निशीत आवज तक मसीन के चलने के बाद और कहा रहा है कि मसीन में तेल भरने पर एक निशीत आवज के बाद से कहा रहा है कि एक निशीत आवज तक मसीन चलने के बाद अथों मसीन में तेल भरने की एक निशीत आवज के बाद दोनों मेंसे जो भी आवज पहले पूरी होंगे यह बिल्कुल सही है यहां पर आपका C answer ही correct होगा आलतिस नमबर का question है कि इंजिन में प्रयाप्त cooling ना करने से कौन सी समस्य आ सकती है आपने seizing, preignition, knocking, dia यह सभी तो इंजिन में अगर आप लोग प्रयाप्त cooling नहीं कर रहे हैं तो इसका region यह हो सकता है, समस्य आ सकती है कि आपका seizing भी हो सकता है, preignition भी हो सकता है knocking भी हो सकता है, तो यहां पर dia answer correct होजएगा उप्रयोग सभी preignition क्या है कि इधन का समय से पहले दहन हो जाना preignition कहलाता है seizing क्या है तो cylinder में piston jam हो जाता है, यह हमारा seizing कहलाता है और knocking जव है, कि आपको पता है कि आक्ट नंबर की कारण होता है 49 नंबर का question है, कि engine को बारे रूप से पानी से धोने वास साफ करने का फायदा क्या है तो देखें, engine को बारे रूप से पानी से धोने वास साफ करने का जो फायदा होता है वह रहता है कि इंजन के पूर्जों की संभावे तो नुक्सान का पता चल जाता है और इंजन में जंग भी नहीं लगता और इंजन की कूलिंग भी अच्छी बनी रहती है यहाँ पर D-Answer करेक्ट हो जाएगा उपरोग सभी चालिस नंबर कोशन है कि एंटी फ्रीज एजन्ट का कार क्या है आपन रेडियेटर को जंग से बचाना इंजन को ज्यादा ठंड करना रेडियेटर में पानी खपत कम करना रेडियेटर का पानी जमने से रोकना ڈए पानित्स है जैसा कि आपको नाम से सबढसर है理रेटर का पाने जमने से रोकना एग्या ważne होता है कि कि मैं कि और एग्वण एक टवता का कषुद् का कर इसका अधिकता ठंड देशों औधस्या जाता है तालिस नंबर कोशन है निमने में से किसमें एार कुल्ड इंजिन काम के लिए सरवाधिक उप्यूक्त होगा पाने खीचने में प्रेख्वांप कार बस्ट्रेक्टर तो जिसमें एयसे अधिक पामर क्या हो सकता होती है जिसमें अधिक गर्म होता है एयर कुल होने से इंजें परयाप तुरूब से ठंडर नहीं हो पाता है जिससे इंजेन में नाकिंग और प्रिगनिशन जैसी समझ्या भूतपन हो कहते हैं इसलिए बस में एयर कूलjust system अनुप्योगत होता है और इसके लिए आप लिए घ् upstream system परियोग करते हैं बß के लिए तो बस के लिए हम विए इयर लिएंजसने काम नहीं लेते हैं बलकी वाटरकुलिएंजन का परियोग करते इस वाटर कूलिंग सिस्टम बस यूज करते हैं अ कि अ कि अ कि याल यस नमबर कोशन है कि एयर कूल इंजन में सिलेंडर के बाहर बनी लहर्य धात की सनचना क्या होती है तो देखिए इसके लिए हम लोग जो काम मिलेते हैं वह हो रहता है सनचना जुरू होता है वह कालाता है एयर कूल इंजन के सिलेंडर के बाहर बनी लहर्य धात की सनचना यह फिन्स कहलाती है तो यहाँ पर हमारे सी आंसर करेक्ट हो जाएगा और एयर कूल इंजन में फिन्स बने होते हैं जिससे सिलेंडर का सर्फेस छेत्रफल बढ़ जाता है और जब हावाएं सिलेंडर से टकराती है तो सर्फेस छेत्रफल बढ़ा होने के कारण इंजन को प्रयापत रूप से ठंधा करता है 43 नंबर कोशन है कि थर्मस्टेट वाल्व का कार क्या है आप सुन है लूब आयल रेडियेटर के जल के तापमान को नियंतरित करना रेडियेटर के दाप को नियंतरित करना लूब आयल के तापमान को नियंतरित करना तो आपको भी पता होगी थर्मस्टेट वाल्व का जो क प्रोपार के लिए होता है उये तोना है प्रेद्टर को सफ करने के लिए के लिए argument को साफ करने के तो किसी इंजन में लुब्रिकेशन से जो उद्देश की पूर्थी नहीं होती है वो रात है कि डीजल का दहन अच्छी तरह से होता है यही इसका उद्देश की पूर्थी नहीं होता है तो किसी इंजन में लुब्रिकेशन का उद्देश इधन का दहन अच्छी तरह से करना होता बलक्ति लुब्रीकेशन को जिस इंजन को ठंडा करना घर्षन कम करना और इंजन के पूर्जियों का घिसाव कम करना यह सभी कारे होते हैं लुब्रीकेशन के 46 नमबर का कौश्चन है कि इंजन तेल का यह संख्या क्या है तो देखें यह संख्या जो इंजन तेल का होता है वह आपका 8090-30-40 और 40-50 यह सब हो सकता है यहां पर दियांसर करेक्ट हो जाएगा उपरोग सभी तो इंजन तेल का सोसाइटी आफ आप आटोमोटिव इंजीनियर तो यह से यह मतलब बता है आपका सोसाइटी आफ आटोमोटिव इंजीनियर से लुब्रकेसिंग आयल के लिए यह से बिस्कोसिटी नंबर प्रस्तावित किया है और यह संख्या जितनी अधिक होगी इंजन आयल कि स्यानता उतनी ही अधिक होगी 47 नंबर कोशन है किसी बस में रेडियेटर पंखा हवा को खींचता है बाएं से दाएं आगे से पीछे पीछे से आगे दाएं से बाएं तो रेडियेटर पंखा हवा को जो खींचता है बस में वह रहता है आगे से पीछे की और खींचता है तो यहां पर हमारा भी आंसर करे हो गा आसे कि रेडियेटर पंप का काड़ क्या है पानी को बालने से दफने करना जल को निचले बहुद करना डी हैं यह सभी तो रिडिटर पंप का जो कार होता है वःत् PETER को परहें करना होता है वाटर कूलिंग सिस्टम का यह एक मत्पूर भाग होता है इसके उपरी भाग को अपर टैंक होता है उपर से तली की ओर होता है यहां पर हमारे सी अंसर करेक्ट होगा पच्चास नमबर कोशन है कि लुब्रिकेंट टायल में कारबन होने का कारण किया है धूल कणों का मिस्रित होना लब आयल का विखंडन वावि मंडल के साथ इसकी अभिकरिया जैली हुगाश्यों के स सब्सक्राइब श्राइब काने टायम लगाते है यहां पर हमारा पर टेस्ट कियЙा जाता है कि प्रजोलन के लिए किया जाता है है शोरी स्वारी यहां पर क्या है डीजर लूबृकनट यायल को फियोग यहां पर एक नंबर चूड़ गया था बावन नंबर थे पर नंबर है डीजर लाज इंजर में लूबृकन टायल को फियोग की सुद्धिस के लिए किया जाता है तो घरतन कम ने के लिए और इंजन ठंदा रखने के लिए कि हम लोग लुब्रिकेंट टायल को प्योग करते हैं तो यहां पर हमारा पी और सी कथन दोनों सभी होगा याद रखिएगा थोड़ा सा मिश्टिक हो गया था डिजल लुब्रिकेंट टायल का काम होता है घरतन को कम करना और इंजन स्लेंडर के अंदर तापमान होता है यह करीब करेंट पर आंसर करेक्ट होगा 25 कोस्टिक कि अइर क्यों मिश्टिक कीनकिन कारकों पर निर्भर करता है हवा के संपर के में सताय का छेत्रपल हवा के बहने की दर मेटल की उसमा चालागता व्योग सभी साथ है तो air cooling जिन इंड कारकों पर निर्भर करता है वह हावा के संपरक के सता च्छेत्फल पर निर्भर करता है अगर आपका हावा ज्यादा संपरक में रह रहा है तो वह सता जल्दी से ठंडा हो जाएगा हावा के बैने कि दर पर भी निर्भर करेगा और पर निर्भर करेगा यहां पर डी आंसर करेक्ट हो जैसे कि आपका भार में हलका भी होता है लिके जासानी से पता चल जाता अघंटे फिरिच क्या वह सकता भी नहीं होती इसलिए ठेल यापको पता है और यह हलके भी होते हैं और क्योंकि इनने में रेडियेटर कुल्इंग जैट तथा कूलेंट यह सम्सक्राइब कोई रुकावर्ट भी नहीं होती है इंज़न जलदी गरम हो जाता है ठंड़े बादामरण में भी चलाया जासकता है जहां पानी जम जाता है और उना स्थानों में चलाए जा सकता है जहाँ पानी की कमी हो संताओं नंबर कोश्चन है आएयार कूल लिजनों में कौन सी फानियां होती है कि भारी होता है इस्में आवाज अदिक होती है इंचें跟大家 जल्देगरम हो जाते हैं होता है इसका प्रेयुंड मोटर साइकल और इसके को ट्रों में होता है जिसको में इंजयन हवा में खुले रहते हैं पर अंठाव नंबर कोश्चन है सिलेंडर के ऊपर की सत्य का शित्रफल किसके बढ़ाए जाता है फिल में से फिंस से लुब्रिकेशन से इनमें से कोई नहीं तो सिलेंडर के ऊपर की सत्य का छेत्रपुल हम लोग जो बढ़ाते हैं वह फिंस से बढ़ाते हैं तो यहां पर हमारा भी आंसर करेक्ट हो जाएगा 59 नमबर कोश्चन है नमलखित मैं से किस की दच्छता अधिक होती है एयर कूलिंग वाटर कूलिंग दोनों की बराबर होती इनमें से कोई नहीं तो आपको पता होगा कि जो जिसकी दच्छता अधिक होती है वह होता है हमारा वाटर कूलिंग, वाटर कूलिंग में क्या होता है कि थंड़ा जादा रहता है और एयर कूलिंग में उतना थंड़ा नहीं हो पाता है तो वाटर कूलिंग की दच्छता दिख होगी क्योंकि वाटर कूलिंग के सिस्टम में सिलेंडर, कमबस्चन चेमबर, वालव इस्टम, वालव सीट के चारू तरब बने वाटर जैकेट में पानी प्रवाहित होता रहता है यह पानी इंजिन की उसमा को ग्रहा करता है जब यह रेडियेटर में आता है तो ठंडा हो जाता है और पुने वाटर जैकेट में पहुंच जाता है इंजिन चलते समय पानी का यह सर्कूलेशन बराबर बना रहता है और इंजिन का कूलिंग होता रहता है पानी के बहाव को नियंति करने के लिए एक वल्व लगा होता है यह पानी की बहाव को नियंति करने के लिए एक व्डव लगा होता है जिसे क्या कहते हैं ब poumpकर और बस रेडियेटर थर्मो इस्टेट तो वाटर कूलिंग कोशन है फैन कहां लगाया जाता है रेडियेटर के उपर रेडियेटर के पीछे इन में से कोई नहीं तो जो फैन लगाया जाता है यह लगाया जाता है रेडियेटर के पीछे यह उसी वेल्ट से चलता है जिससे वाटर पंप और जनरेटर चलता है और यह रेडियेटर में हो मापने के लिए हम लोग आपको पता है अाइतन मापने के लिए करते हैं किलोग्राम हम आपका भार है हम आपने के लिए चौश्ट नमबर कोशने तेल के आंत्री गर्सान को या उनके बाइने के प्रत्रोथ को किस से प्रदर्सित करते हैं विसकोसिटी से फायर पॉइंट से पॉर पॉइंट से ख्लाउड पॉइंट से तो तेल के आंत्री गर्सान को या उनके बहाव के प्रत्रोट को परदर्सित करने के लिए हम लोग विस्कोसिटी यानि कि स्यानता का परियोग करते हैं परदर्सित करते हैं यह भी हो गया है आप तेल को गरम करें तो जिस तापकरम पर इसकी सताय पर जलते हुई तीली लाने से जलने की चमक निकले तो उस तापकरम को हम लोग हो तेल का प्या कहते हैं है am i Bus economist कहते हैं कि उaster नम्बर कोशन नंघ थो मैं तो मैं से लुब्रिकेशन में कौनपकों सीुदिय होती है पेट्रो इलव लन इस पूर ओम के इ Spa सिस्टम pressure सिस्टम भी और सब्सक्राइब करने वाले पानी किताब को दर्साना होता है कि आधनीक मोटर गाड़ियों में इधन भरना के लिए किस प्रडाली का उप्यूग किया जाता है विए वरन प्रडाली दब प्रडाली निर्वाद प्रडाली पंप प्रडाली तो आधनीक मोटर गाड़ियों में इधन भनने के लिए हम लोग जो सिस्टम करते हैं वह सिस्टम रहता है पंप प्रडाली सत्तन नमबर कोशन है कि आईसी इंजन लुब्रिकेशन का कार क्या है घर्षन कम करने के लिए घर्षन के कारण गर्मी को फैलाना इंजन सिलंडर को ठंडा करना उपर सभी तो IC engine, lubrication का जो कार्य होता है, वो होता है कि घर्थन कम करने के लिए किया जाता है तो IC engine, lubrication engine के पूर्जों के बेज घर्थन कम करने के लिए करते हैं इंजन में lubrication से जंग नहीं लगता है, तथा उसमन इसकासन के लिए एक माध्यम होता है लुब्रिकेशन चलवागों में घिसा को कम करता है एक आतर नमबर कोश्चन है कि जोड के वायु रोधक दाब रोधक जल रोधक आधि करने के लिए दो धात सत्रों के बीच में रखे गए पैकिंग को क्या कहते हैं कागाच गैस्केट प्लेट वासर तो इससे हम लोगं बोलते हैं गैस्केट गैस्केट तो जोड कि वायु रोधक दाब रोधक जल रोधक आधि करने के लिए दो धत्रों वे सक रखेगे डहें पैकिंग को को गैस्केट कहते हैं क्राक्व कापर एस्वेस्ट्रस फिस्ट इस ह场 गैस्टील एस्ट्रस गैस्ट्रasında आयल गैलरी से तो reversal का जो लुब्रिकề những पाहुंचता है तो अल किया जाता है तो यह तदiertा नवर कोस्ट नपा कोशुन निमन में से कौन코 से पिंटर्ड रिंग उप्योगत होता है इंसाट बेवल रिंग टैसल एडरिंग हाईल कंडोल कोई नहीं तो तो अच्छा आइल इसक्रेज के लिए जिस के लिए पिष्टन रिंग को उपयोग किया जाता है वह रहता है राप कण्डूलोग रहीं पार च्वाट्ता नमबर कोशनी आयल प्रेसर रिलीफ वालॵ कहां पर लगा होता है तो अई यह लगा होता है तेल के दाप को बढ़ाने के लिए लगाया जाता है इस वारी यहां पर है कि आयल प्रेसर रिलिफ वालव है ना तो आयल प्रेसर रिलिफ वालव जो होता है इसका परयोग हम लोग काहँ आयल के दाप को नियंत्रित करने के लिए करते हैं तो फ्यूल आयल के दाप को नियंत्रित करने के लिए हम लोग आयल प्रेसर रिलिफ वालु का परयोग करते हैं तो यहां पर हमारे बी आंसर करेक्ट होगा याद रखिएगा कि फ्यूल आयल के दाप को नियंत्रित करने के लिए हम लोग आयल प्रेसर रिलिफ वालु का परयोग क करते हैं अब है पचात्ता नंबर कोश्चन कि आयल संप होता है जिसमें डीजल इंजन बरा होता है जिसमें लुब्रिकेटिंग आयल भरा हो इन में से कोई नहीं तो आयल संप जो रहता है वह रहता है जिसमें लुब्रिकेटिंग आयल भरा हो वह आयल संप होता है तो आयल सं प्रमाणिश स्नेहक तेल का उपयोग क्या जाए तो इसका प्रणाम किया होगा में घर सवन होगा सनेहक तेल का अधिक व्याय होगा मसीन के चलने में आवाज होगी उप्रूक्त सभी के लिए तो यह किसी मसीन में प्रमारित सनेहक तेल का उप्योग के जाए तो इसका परिडाम होता है कि मसीन में घर्पन होगा सनेहक तेल का अधिक व्याय होगा और मसीन के चलने में आपको पता होगा कि जो स्यानता होता है यह आपका सनेहन तेल से संबंध रखता है तो जो स्यानता होता है या तेल के आंतरिक घर्षन को या उसके बहाव के प्रतिरोत को माप को विसकोसिटी से प्रदर्शित करते हैं गाढ़े तेल की विसकोसिटी ज्यादा होती है और हलके तेल की viscosity यानि कि स्यानता कम होती है स्यानता को viscosity मीटर या विसको सी मीटर द्वारा मापते हैं तो विसको मीटर द्वारा मापते हैं इसे 579 नमबर कोशन है क्रेंक साप्ट किसी मसीन में भरे सनहक तेल को कब बदलने की जरूरत पड़ती है तो देखिए किसी मसीन में भरे सनहक तेल को कब बदलने की जरूरत पड़ती है यह होता है कि एक निश्चित अवद तक मसीन चलने के बाद अत्वा मसीन में भरेत तेल की एक निश्चित अवद के बाद दोनों में से जो भी अवद पहले पूरी हो सब्सक्राइब कोशन पहले भी आ चुका है 80 नमर कोशन है किसी इंजन या मसीन के विभिन अवयोव में ग्रीस को धार के रूप में पहुंचाने के लिए किस यंद्र का उपयोग किया जाता है ग्रीस गन ग्रीन फिल्टर ग्रीस पुसर उपरयोग सभी तो किसी इंजन या मसीन के विभिन अवयोव में ग्रीज को धार के रूप में पहुंचाने के लिए हम लोग जो यंत्र यूज करते हैं वह रहता है ग्रीज गन यहां पर यांतर करेक्ट हो जाएगा ग्रीज गन पीमे तो तो यता है वह रहता है ग्रीज ग Kentucky और की कहसे है और कि प्रेड का ग्रीज मिलएंक पलेट होता है इससे क्या होता है कि इक टॉमधा को बताता है मैक्रों यृर्व मित्र दाथ समुन्द को पता है ति रीराशी को समय को स्नायन के समय म्यांते है रोलर अधायन करने के लिए जिस सनयक क्या वास्ट रहता है सेमी सॉलेड यानिकी अर्ध ठोस की जरूरत पड़ती है यानिकी ग्रेश इसके लिए हम लोग यूज करेंगे अधर ठोस के लिए ग्रेश का प्रियोग करेंगे तो ग्रेश यान पिर अर्डठोस का रिक्टांसर हो जाएगा 24 सबस्टार के लिए किसी इंजेन में लुब्रिकेशन से नमलेखित उद्यंश की पूर्ति नहीं होती है वह रहता है, कि पूर्जों को साफ सुतरा रखता है यही आपका correct answer होगा कि यहां पर पूछे हैं कि पूर्थी नहीं होती है न तो लुब्रिकेशन से निल्फित उद्देश की पूर्थी नहीं होती है तो यहां पर घर्थन कम करने के लिए भी होता है इंजन में सोर कम करने के लिए होता है पूर्जों को साफ सुतरा भी रखता है लुब्रिकेशन आइल जो होता है लेकिन क्या होता है कि डिजल का दहन अच्छी तरह से करने में नहीं होने देता है यहां पर यह answer correct हो जाएगा वह mistake हो गया था हम समझे तो यहां पर नहीं नहीं इसका प्रयोग हम लोग करते हैं कि गतिमान पूर्जों के बीच घर्थन को कम करना है कि Allah कौर को स्कूर्टर इंजन में सिलेंडर वित्ति किसके दौरा चिकना जाती है नास नहीं दोरा सनेयन तेल दोरा इधन के साथ मिले तेल दोरेंडर को चिकनाने के जरूरत नहीं होती तो इस्कूटर इंजन में सिलिंडर वित्ते जिसके दूरा चिकनाई जाती है और एक इंजन के साथ मिले तेल के दूरा चिकनाई जाती है क्यांकि टू-श्रोक इंजन में फ्यूल के साथ ही आयल डाला जाता है 87 नमबर कोश्टन है कि iacin geno में प्रेक्त लुब्रिकेटिंग ऐल बनाने में खनी शिल का परियोग किया जाता है जिसे बेस ऐल कहता है और रसायन कहलाता है क्या कहलाता है तो यह कहलाता है आपका इडेटीव से कहलाता है सेया यह कोश्चन भी पहले हो चुका है 88-9 कोश्यन है MA sweet crude oil को कहा जाता है जिसमें किया तो स्ट्रेइब कहलाएगux लाएगा को कि एक टिश्ट से चिनेत्याय का टनूकरन किस से होता हे है जोलं ही जोलन से बने पदार्थ के द्वारा होता है और след Records कि द्वारा होता ही है और अब्ब ननामर कोशुन है क accepts में अन्हां खित में से अरफ में सभी सत्य सथने तो देखिए लूबायाल के रूप वह हो गया ग्रीस हो गया ठोस के रूप में आपका ग्रिफाइट हो गया कि इक्यानवे नंबर कोशन है लूब आयल की सतय का पता लगाया जाता है कैसे पता लगाने जरूट नहीं डायल गेज के द्वारे डिपिस्टिक से इनमें से कोई नहीं तो यह कोशन भी आ अधिक स्यान होगा तो देख़े जो लूब आयल वही ज्यादा स्यान होगा जिसका यह है सब्सक्राइब हो यह से नंबर को किस का ज्यादा है आप का स्वालीस कर ज्यादा य offers इंज्यूनिर्स ऑर यह से जितना अधीछॉद उसकी स्यानता उतनीादीख हो गी और इसकाugाइब थामगोगा उसकी स्यानता यानि की कम मिस्रित होना जिससे कारबन की मात्रा बढ़ जाता है कि स्लेंडर और पिश्टन की दीवारों के बीच कुछ जगह छोड़ दी जाते हैं जिसमें कि क्या होता है जिससे आयल बाहर निकल सके गैस बाहर निकल सके उसमा की कारण पिश्टन अरुध ना हो जाए पिश्टन रिंग अरुध ना हो जाए तो स्लेंडर और पिश्टन की दीवारों के बीच कुछ जगह छोड़ दी जाते हैं जिससे क्या हो कि उस्मा के एकानल पिश्टन आउरुद ना हो जाए क्योंकि धात को गरम करने पर कुछ विस्तार होता है इसलिए उसमें जगा छोड़ दी जाती है कि उस्मा के एकानल पिश्टन आउरुद ना हो कुछन है कि इंजन रेडीक्षण में ताफ नियमलखहत के द्वार असधानानत्रित होते हैं इंजन रेडियेटर में जिसके द्वारें असथानानत्रित करते हैं हम लोगा असत्वान आत्रित करते 96 नमबर का question है कि radiator के नियमित वह यदा कदर रख रखाओं में क्या सामिल है यह आपका question पहली भी आ चुका है सै तो आप लोग इसका correct answer बता है तो radiator के नियमित वह यदा कदर रख रखाओं में सामिल है तो बाहर के भाकी air blowing वह पानी की धार से supply क्योंकि पुरानी नालियों और पंक्खों को नियमित बदला नहीं जा सकता है कि संतानी नमबर कोश्चन है यह इंजन में पानी का स्तर कम रखा जाए तो संभावित प्रड़ाम क्या सोगता है पिष्टन का तूटना इंजन में नाकिंग बेरिंग की खराबी उप्रोग सभी तो इंजन में अगर पानी का स्तर कम रखा जाता है तो इसका रिजल्ट यह हो सकता है कुछ पिश्टन का टूर सकना इंजन की नौकिंग हो सकना बेरिंग का खराब होना यह सब भी हो सकता है कि यहां पे डी आंसर करेक्ट होगा 99 नमबर कोश्चन है कि एर कूल्ड इंजन में स्लेंडर के बाहर बनी लहर यह धात की सनरचना कैसी होती है तो यह क्या कहलाती है तो एर कूल इंजन में स्लेंडर के बाहर जो बनी लहर यह धात की सनरचना होती है आपका फिंस कहलाता है आप लोग देखे होंगो कि जो इंजन रहता है मोट बाइक में वह इसमें कुछ इस तरह से धारी ध्यारी आपका बना होता है इसमें से क्या होता करना में तरस प्रफ्रशन सकते हैं। नाकिंग करना सब्सक्राइब करना स्ब्सक्राइब करने के कि और उसाव हो जाएगी यह इसके अगक संज में यह कि 600 नमबर कोश्चन है थर्म स्टेट वाल का परियोग कहां पर होता है लिव बायल को दाप को नियंत्रित करने के लिए रेडियेटर के जल के ताप को नियंत्रित करने के लिए रेडियेटर के दाप को नियंत्रित करने के लिए कोई नहीं तो जो थर्म स्टेट वाल हवा को खीषता है , तो रेडियेटर पंख lagi अख को खीषता है बस के लिए वन कहां से खीषता है आग इसे पीछ खीषता है , जब गारी चलती है तो हमां रेडियेटर से टकरा का ठंडी होकर इंजन को थंडा करती है ने कडिका रहता है me नम्र कोशन है कि गाड़ी के रीडियेटर मेजल का प्रियूग किस कारण से किया जाता है इसका निमने गनात के करण उच्छ विश्ट गनात के करण उच्छ कोथमां के करण आसानी से उपलब धेता तो गाड़ी के रीडियेटर मेजल का जो हम लोग प्रियूग करते हैं वह खनिश्टल सूस्किव, इस पाथ वर राट आयरन के लिए जो सबसे अच्छा सीतलक होता है वह रहता है पाने में गुलंद सील तेल, एलिमुनियम के लिए सबसे अच्छा सीतलक मिट्टी का तेल होता है तथा काश टायरन पर कुलेंड के रूप में एर का परियो करते हैं और पॉक्षिल और राट आर्रेны के लिए सबसे अच्छा सी तेल लगते पानी में गुलंसील टेल कplease थारों पांच नंबर को स्ष्चन है जितरमें पानी का प्रवाय कैसे होता है देखे जो रेडियो अबकम में मिपष्चन होता है वह ये उपर से तलिक y यूर होता है रेडियेटर के दो भाग होता है इसको उपरी बाग को अपरा टैंग तथा निचले बाग को लोगर टैंग कहते हैं और इन दोनों के बीच ट्यूब लगी होती है 606 नामबर कोशन है कि रेडियेटर प्रम्प का क्या है पानी को ठंडा करना पानी को उबालने से बचाना जल को परचालित करना इन में से कोई नहीं तो था इंजन में जल को परचालित करता है 607 कोशन है कि रिवर्स फालिसिंग का उन उपरियोग किस कार के लिए होता है वह चाहन कर साफ करने के लिए तो पाल्स का differently करते हैं वह करते है रिडियाटर को साफ़ के लिए तेटर्स नमबर कोशना है, ट्रेक्टर में लगाए गया वाटर पॉम्प किस पकार का होता है पे ज़ो उतना है की इंजर्न तेल की यह संख्या च्यां है वह होता है 30 से 40 होता है 610 नमर कोशन है सनेहक तेल यस एई 90 क्या है तो यस एई 90 जो होता है यह होता है कि यस एई 40 से गाढ़ा है इस वारी यहां पर यह 40 नहीं रहेगा यह होगा नांटी यहां पर होना चाहिए तो इस सबसे यह सही नांटी की स्यांता अधिक होगी सनेहन तेल का उप्योग इंजिन आयल के रूप में किया जाता है 611 नंबर कोश्चन है गैरेज को रिपोर्ट किये गए कर में इंजिन का ओवर हीटिंग के लिए साइज चकिंग सिक्वेंस क्या है इसके लिए साइज चकिंग सिक्वेंस होता है कि फैन बेल्ट फिर वाटर लीग आयल लीग फिर टायर प्रेशर फिर कलच स्लीपेज फिर ब्रेक्स 612 नंबर का कोश्चन है इंजिन के डडडडडड भाग का सनेहन दा भरण तंत्र द्वारा नहीं होता है इंजिन के डडडडड भाग का सनेहन दा भरण तंत्र द्वारा नहीं होता है तेरे नंबर कोश्चन है कि टायर रबर इच मच मोर डडडडडडड दैन इस्टील टायर रबर इस्टील के अधिकारिक कैसा होता है टायर रबर इस्टील से अधिकारा के प्रत्यास्त होता है चालडडडडा एच चालडडडडडडडडडडर के अधिकार रबर इस्टिल इस्टील लोक्त होता है वह रहता है इस प्लैस सिस्टम तो इस पडाली में क्या आता है साफ्ठ या उससे जुड़े कोई अंग तेल में डूबर रहता है जिससे गती के साथ नहान की धारा अंग के चारू तरफ लगातार उचलती रहती है और तेल च्टाकर इंजन के सभी अंगों को जाता है चैसा पंद्रे नंबर कोशन है दर एडिएटर कूलिंग पाइप से जी जुवली मेड़ आप समानते हैं विक्रण सीतलक पाइप किसके बने होते हैं एलमुनियम का कापर का गलवनाई डायरेन का इस्टनल से स्टील का तो विक्रण सीतलक पाइप जो होता है यह बनाया जाता है कापर कर यहां पर भी अंसर करेक्ट होजाएगा कापर का अब चैसा सोले नंबर कोशन है इन वाइकल सदा फालूइंग टाइप आप कूलिंग सिस्टम इज यूज वह आनों में किस पकार के सिजलन पुड़ाली का परियुक किया जाता है एर कूलिंग सिस्टम वाटर दोनों कथन सही है करते संपी डे अपने के लिए करते हैं थारी नंबर कोशन है कि इसकी स्यान तज्यान ज़्यादा है आपको बताना है तोग जिसका यह ज्यादा होगा वह ज्यादा स्यान होगा यहां पर यहीं सबसे ज्यादा स्यान होगा यहां पर डी आंसर करेक्ट होगा कि 619 कोशन है एक बिद्धुट डैनमो मापिक इस प्रकार के उपकरण में प्रचलान चुम्बकी छेत्र का अभिवाह घना तो प्रारूपिक तौर पर है लगभग कितना होता है देखी यह जो होता है यह लगभग होता है हमारा 0.1 वेवर पर मीटर स्क्वेर होता है तो एक बिद्धुट डैनमो मीटर जिस प्रकार के उपकरण में प्रचलान चुम्बकी छेत्र का अभिवाहन घना प्रारूपिक तौर पर है जो लगभग क्या होता है दस्मला एक वेवर पर मीटर स्क्वेर होता है कि 620 नंबर का कोशन है कि आटो मोबाइल में मैगनेटों मुख पर कि जनरेटर होता है जनरेटर इंजन ब्लाग के एक साड में लगा होता है एक उपंख्य की बेल्ट से चलता है इंजन की स्पीट की अनुसार ही जणरेटर की स्पीड का मधिक होती रहती है 161 कोस्ट है कि Partners है कि इस्ट्रीम इंजन सय यूजन द् Soul कि लंगाइं चया होती है यह बढ़ती है घरती है समारा प्रकर्जरोथ के लंबाइं कोई नहीं से कोई नहीं गरती है सूंने स सुर्जों धिश्सर्जरोथ का कंसे लंबाइं का इध' वो तो घड़ती है आपको भी पता है और जो डिजल इंजन का जो सीटर नंबर होता है इसका जो माप होता है वह रहता है विलंब अवधिका तो डिजल इंजन का जो सीटर नंबर होता है विलंब अवधिका माप होता है फ्यूल में सीटर नंबर से ततपर होता है कि फ्यूल क में काफी भारी होती है इसका मुख्र कारण क्या हो सकता है तो देखिए बैटरी अगर वजन में भारी है जिसका कारण हो सकता है कि उसकी जो पलेटे हैं वह से से तो देखें जो बैट्री बाक्स रहता है इसकर निचे ले सीरे पर ब्रेश के बीच में नीचे जो अस्ठान रहता है उसमें तल्छर perksu होते रहते हैं ग्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्या मत्रक्प्या संबंदी था आप सोगति ने कार्बूरेटर रहता है कार्बूरेटर क्राउजन कर्फ लोमने लगाए जाता है और आंत्रिक दान इंजन के अंतरगत पेट्रोल इंजन और डीजल इंजन आते हैं डीजल इंजन में कार्बूरेटर का परियोग नहीं किया जाता है 637 है कि ईधन निस्पादन की अल प्ली का ये कारण क्या है आपसे ने लपसंफेडन गलत 5 ये वन अनुपध अ आक्टें संख्याइं तो डीजियर के नियुक्त करने वाला तुसमारा की रहें लूप और पिट्रोल के लिए आक हटन नंबर ज़रूरी होता है is 269 कोशन में किसी इंज्य या मशीड्या होता है कि छैसे स्टार्टर का पिनियन गीयर किसे से मैच होता है आप वालव गीयर से क्रेंग गीयर से रिंग गीयर से तो जो से ला भूरा सफेद पीला तो यह निशन सर्कुट में प्रियुक्त विभिन तारों का जो रंग होता है वह होता है सफेद यहां पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा सफेद अब 32 नंबर का कोशन निम नमें सब्षाइब है रूप ट्राइब कलेयट ड्राइब गीर ट्राइब तो देखिए पाश्टीव ड्राइब भाएड होता है जिसमें फिसलन ना हो तो किसमें नहीं होगा तो शैसो बातिस यहां पर डी आंसर करेक्ट होगा 되지 233 नंबर koshyn है कि अगेट इंजन की सिद्धान पर कारी करता है आप सोन उर्जाका सान्य होता है उसका जो principle रहता है जेट इंजन का वह कारी करता है एतर रहेखीए समयाएक कारी जएट करता है यह दो एक चार श्क इंजन बारे yn करती से चल मोर быть अब सब्सक्राइक के लिए पांवर्स वी स्थार होता है कि चार बार एक गती या प्सागी गती में क्रांक साफ्टा के दो चक्कर लगाते हैं तो दो چकर में फ़े छोक हो गया तो दो चक्कर के बीस्पोट संख्या होगा एक होगा एंजन के एक चकर में किसा कि अधर्य हो जाएगी ऐन टीने हो जाएगी तो यहां पर बारेस और रिसाओ है, तो बारेसों के हो जाएगा यहां पर त्रैक्टर का sett गभी पेट्रोल इंजिन क्यों नहीं होता तो देखेश कजोंते रहे पेट्रोल इंजिन कभी नहीं कभी नहीं होता क्योंकि पेट्रोल इंजिन अपने कम वैजन कम वर्जन कम गेफर कर् lucis लिए अनावस्यक्ट-만 भी हो जाते हैं इंजन का तापी दच्चता में सुधार हो सकता है इंजन की तापी दच्चता में सुधार करती है तथा पामर को बढ़ाता है आतिस नमबर कोश्चन है कि क्रायो जेनेक इंजन का नुप्रियोग किस छेत्र में होता है आपसान राकेट पर्द्योग की में हाट्रोलिक चालानवे पंडुब्वी चालक ता संबंधिया नुसंद्धार में तो देखें जो क्रायो जेनेक इंजन होता है यह इंजन सिर्फ एक सकति सयंद्र में देखन के किसे चक्र का उपयोग होता है रैक जर्स साइकल और के लिए ए प्लांटों के लिए में करते हैं भाप का उच्चदाब निम्ने दाप उच्चदाब निम्ने दाप तथा तापमार रांकिन चेक्र तथा उसमें दच्छता पर प्रभाव डालता है चलते हैं नोच्टकें पर, 660 नमबर फिजन है अटो मोबाइल में उपयोग होनेवाले टर्बो चार्जर किससे संबंधत है आप्सन है मां फिर अटो मोबाइल का इंजन से फ्लाफ वील से बीरीटीर से बेटरियू से टो नोपर नों होने के बीच लगा होता है जिसमें सोगा टर्वाइन वील पर एकजास्ट गय से जाती है इसके द्वारे इंजिन का पामर बढ़ता है जो कि लगबक 30-40 परसंट अधिक पामर प्राप्त होता है तो आपको पता होगा जो गैस टर्वाइन होता है हमारा ब्रेटान साइकल पर अधा साइकल भी कहते है याँ कशलत की लंबाइ जाती है तुदा कि लंबदा everiden में दाप को कंडेंस करने के लिए उच्चे आप बभाधिस्तारित होता है तो एक बड़े इस्टोक लंबाई की जरूरत पर सकती है अप्सकिए इंजन्स सयोजन द्वरी इफुटो की लंबाई घटा दिजाती है एक और हमेरिक होता है तो यह बिदूत कार है यह कह निकटम तार है एक आंसरेज दुरूवीण है इन वेहें होता है गता है एक यह होता है यह तो थे वाग्यानिक उन्ही के नाम पर इसको नाम दिया गया है और हवल आंत्रिच में कृत्रिम उग्रया के रूप में विस्थापित किया गया था छाह्साइबर नंबर कोष्चन एक एलिट इंजयन में वाई और इधन का उनुपात कितना होता बहुत आसाण सा कॉश्चन है तो इसका उनुपाद जो होता है यह पंद्रे रेशियो एक के उनुपाद में होता है यह पैंतालिस कोशन हैै कि कि जब wise केाच समांतर में नहीं होते हैं हर वे आपस में एक कोन बनाते हैं तो उसके लिए हम लोग हैसे परियोग करते हैं तो दो साफ्टों कोई अच्छ समांत्र में नहीं है और वे आपस में एक कोण बनाते हैं तथा उन्हें गीजर से जोडना के लिए हम लोग हेलिकल गीजर का परियोग करेंगे यह लिए में नहीं है कि ऌनलटेंअ तो प्रत्य वर्थेगीर में पर्थम और अंतिम्म गीए चैसा होता है तो पत्या एक मड्थएगे मांटन Midaina होता है यह सम NachREY होते हैं लेकिन यह حसा पर होते हैं प्रत्य वर्त्य गिनों पर्थम और अंतिम गियर समनांतर होता है और वे अलग-अलग यहां पर देखिए है कि 647 गोस्टण है डिए ऊंकरोटर का रोटर काइस सधेंगता एधने एक किंदर में में इस वाल्व कि रोटर घूमता एक केंदर में इधन निस्पादान की याल पे छमता का एक करण क्या है तो इधन निस्पादान की याल पे छमता का जो कारण होता है वह होता है गलत पवन इधन उन पार 49 नमबर कोशन है कि सेडिमेंट चैंबर की वेवस्था करने का उद्धिस के आप समय तेल को चानना डीजल से भरी वस्थों को अलग करना डीजल एल के ओवर्फलो को रोकना डीजल इंजन की सुरच्छा करना तो सेडिमेंट चैंबर की वेवस्था का जो उद्धिस होता है व फ्रीड़ों के यंतर को मिलने वाले गयरों की बीच कंटराल में से कोई नहीं। इसले में हमां परकड़ करने कि क्या करते हैं। यह की दोनों कीईर के एंत्राल होता है उसी से तो क्या है? कि यह पिछ विरित पर दातों के बीच अस्थां तथा दाता मुटाई का अंतर होता है चैसे क्या नंबर कोश्चन है सिलेंडर में भरी हवा का अचानक पिष्टन से दबाया जाता है कुछ दिर बात क्या होगा दबाव समान होता है दबाव बढ़ जाता है सिलेंडर में भरी हवा को अचानक पिष्टन में दबाया जाता है तो कुछ दिर के बात क्या होता है कि दबाव घटने लगता है कि आधनिक कारों के संद्र में में यूरो सेकंड सब्द का परियोग किसे संबंधित कारों की सर्जन कारों की गति इधन संपिडिता उपलाव्द बला घुरून तो आधनिक कारों के संद्र में यूरो सेकंड सब्द का जो परियोग संबंधित है यह संबंध रखता है कारो तो इंजन की पावर बढ़ाने के लिए चेंबर में प्रेशर से घनत बढ़ाकर वाव भीजने के लिए टर्बो चार्जर का परियोग करते हैं अधिक घनत की वाव के साथ अधिक फूल जलने से अधिक पावर उत्पनना होता है चोवान नमबर कोशन है कि विभिन नाकार के लिए निमनमें से किस इस्पैनर को उपयोग किया जाता है आप तो इसक्रूर रेंच पच्पन नमबर कोश्चन है यह दि मशीन की दच्चता अधिक होती है तब क्या कम होना चाहिए हानिया इन्पूट पाउटपूट का इन्पूट से अनुपात इनमें से कोई नहीं तो यह मसीन की दच्छता अधिक होती है तब जो होना चाहिए उतकी हानिया उसमें कम होने चाहिए तो यदि मशिन की दच्चता अधिक करना है तो इंजिन की जो हानियों होती है उससे हमें कम करना होगा क्योंकि हान इससे इंजिन की दच्चता घड़ती है यदि तुट्टी कम होगी तो दच्चता बढ़ेगी च्पन नमबर कोशन की आट मोबाइल में मैंगनेटो मुक्रूब से होता है DC जनरेटर AC जनरेटर डैंठी के दाम मोगनेट्र जनरेटर इसी जेनरेटर होता है जो इगनिशन सिस्टम का मुख्याधार होता है अल्टरनेटर के द्वारा बैटरी चार्ज था इस पार्क पलक था अन इलेक्ट्रिक सिस्टम को चला जाता है संपवन नम्बर कोष्चन है कि इस्टम पिष्टन में कौंसी प्यकिंग प्रियूग करते हैं कास्ट टेरन मालड स्टिल इस्टerson निकेल इस्टील इस्टील इस्टम के जो हम लोग प्रियूग करते हैं वहह रहता है train कहां पर कास्ट टेरन करेक्टर आंसर हो जाएगा अंठावन नमबर कोश्चन है कि इंजन सिलेंडर के उपरी भाग पर रीजेज को हटाने के लिए कौन से विधी उप्योगत होती है को यह जाता है इंगे इंगे उप्री भाग पर रिजेज को अटाने के लिए जो हम लोग विधी परियोग करते हैं वह विधी रहता हमारा से स्लेंडर रीमिग और रीमर बहुत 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 बेंदू करते हैं यानि कि माल्टि पॉइंट कटिंग टूल होता है रीमर इसके द्वारा किसी सिलेंडर या होल सुद्ध साज में प्राप्त किया जा सकता है 659 नमबर कोशन है ये किसी सिलेंडर में धारियां पड़ गई है तो उन्हें दूर किया जाता है लैपिंग से होनिंग से फाइलिंग से रीमिंग से तो ये किसी सिलेंडर में धारियां पड़ गई है तो उन्हें हम लोग जो दूर करते हैं वह हम लोग दूर करते हैं लैपिं एक में हट्रोलिक मसीन में तो तरक add in नुड़र जो होता है यह काम आता है गाड़ियों के आटोमेटिक गीज़र्बाकस में काम आता है एक साथ नमबर कोश्चन है दो साप्टों के सीरे किसके सहारे से जोड़े जाते हैं काटर जो आइंट द्वारा कपल द्वारा नकल जोड़ द्वारा इनमें से कोई नहीं तो दो साप्टों के सीरे जो होते हैं इसे सहारा से जोडना के लिए हम लोग क्या करते हैं कि कपल के करते हैं तो दो सब्सक्राइब को जोडना के लिए हम लोग युगमन यानि की प्रियर का पर्यूग करते हैं तो प्रियूग करेंगे यहाँ पेरिंग करेक्ट आंसर होजागा युगमन खेड्यыми च्छाइव णिप आभे हैं चैसोफध नंबड कोशन 챙से कौन सब教 से लोग में फिसलन पाइव हो चैंद किसह में नहीं होगा तो जरांदि विश्यम हो जाएगा और में हो जाएगा यहां अधिक है तो यहां पे हमारा पूछता पाश्टी ड्राइव फारिव गियर ड्राइव हो जाएगा तिरसे चांबर कोषच्छन एक गूड़ी को सला इसके द्वारा मापा जाता है थे दिसम्दोर में द्वारें होता है इसे मापने कि 24 नमबर कोच्चन है कि जिन गाड़ीं Μें इंजिन के सक्ति को अगले बाप फिछले सभी पहियों में बांड दिया जाता है था यह जो होता है वैं कहलाता है दो लाता है तक है ज क्छास्ब कर सके ताद नमबर को स्टनए कि संभान्ता है चीक प्रियोग दो पुर्जों के बीच कि गती को रोकने के लिए किया जाता है अच्छी पश्चाग गूर्डन सेंटर्फ्यूगल तो कुंजी का जो हम लोग परियुग करते हैं दो पूर्जें के बीच में तो उससे जो गती अवरुद्ध होता है वह रहता हमारा गूर्डन तो गूर्डन गती को रोकने के लिए हम इनों कुंजी का परियुग दो पूर्जें के बीच में करते हैं तो 66 नंबर कोश्चन है कि हेलिकल गियर के संबंध में वित्ति ये पिच्च बराबर होती है जहां पर पी आपका है नार्मल सर्कुलर पीच अलफा है आपका है हेलिकल अंगिल आप दर टेद तो यहां पर का जो कर्यक्ट आंज होगा जह होगा पी आपकास अलफा की है से अम से मिन्म से कोई नहीं है तो सिलेंडर बोर कार्थ हम लोग मेजर करते हैं हम लोग करते हैं इंसाड मैक्रोमीटर द्वारा सिलंडर बोर कमापन करते हैं चिश्ठीच नमबर का कोश्चन है कर में परियोग होने वाला बैटरी की विसीषता क्या होती है आप से कम समय के लिए उच्ट भोल्टेज्च की चमता है इस सत्ता नमबर कोश्चन है अब इस फाइनल प्रोड़क्ट आफ ब्लेडिंग आफ वेजिटेबल आयल या इनिमल फैर्स विट नॉर्मल डीजल समय डीजल के साथ मनस्पति ते लिए पस चरवी के मिसर्ण के अंतिमुत्पाद को क्या कहता है अब से ने बायो डीजल पामर कातार नमबर कोश्चन है प्रिंस्पल आफ इलेक्टो मैगनेटीज्म इज इंपुलाइड इन बिद्धु चुम्ब की तत्व को किस में उप्योग किया जाता है आपसन है आइस इंजन की स्टार्टर में थर्म स्टेट में मफलर में उत प्रिरख परिवर्तक में तो बिद इंजन के अधर परकार करता है अग्याइड वाता नमबर कोशन है कि कंबस्चन अकर्स एड कांस्टेंट प्रेसर इन अपर वर्तनी दाव होने से दहान किसमें होता है आप सब्सक्राइब अटो साइकल एनिध थर्मोडाइनमिक साइकल ना आप देवग तो कंस्टेंट प् पर कंबस्चन किसमें होता है वह होता है डिजल साइकल डिजल साइकल में जो कंबस्चन होता है या कांस्टेंट प्रेसर पर होता है यानि कि स्थिर्दाप पर होता है डिजल साइकल पर डिजल इंजन को चला जाता है इस साइकल में केवल हवा को संपीडित किया जाता है ज नहीं है तो गीयर बाक्स के निम्ले गीरों पर बढ़ता है तथा विग्याई होता है कि कम होता है दोस्तों यहां पर हमारे 673 को खतम होता है आटो मोबाल इंजीनिरिंग से या डिर्यल मेंक्निक या मोटर मेंक्नेक वहिकल के या प्रेक्टर मेकैनिक के समझ लिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर दें अगर आप हमारी चनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जिन लोग ने वीडियो को सेर कर दें इस टो इसका और भी पाट देखने के लिए थैंक यू